Hello everyone, this is Amit Pandey. Welcome to our platform Doubtnut Learn and Fun. तो कैसे हैं आप लोग बच्चों? तो finally your wait is over now और फाइनली आज पहला लेक्चर है सोशल साइंस का, काफी टाइम बाद हुआ है। और आज हम क्या करेंगे, आज हम एक बहुत ही खूबसूरत सा और बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है जिसका नाम है nationalism in india. इसका जो हम वन शॉट करने वाले हैं और डिटेल में पढ़ेंगे। अच्छा, इस चैप्टर को पढ़ाने से पहले कुछ ज्ञान देना चाहूंगा मैं आपको, शायद आपको अच्छा लगे। हाँ, तो पहली चीज यह है कि इस चैप्टर को हम पूरा चार्ट्स के फॉर्मेट में पढ़ेंगे, क्योंकि चार्ट्स के फॉर्मेट में आपको एक तो इजी, इजी हो जाएगा कि आप थोड़ा सा नोट्स वगैरह बना सकते हो। इट्स, uh, इस चार्ट्स को, uh, आप, आप कॉपी भी कर सकते हो, क्योंकि ये एग्जाम टाइम पे आपकी काफी हेल्प करने वाले हैं। और दूसरा क्या है कि अगर हम चार्ट से पढ़ेंगे तो थोड़ा सा स्टोरी को कनेक्ट करेंगे। और अगर मैं हिस्ट्री की बात करूं, पूरी हिस्ट्री की बात कर रहा हूं, not, uh, about this, not only about this chapter, but मैं अगर पूरी हिस्ट्री की बात करूं तो पूरी हिस्ट्री में आप चीजों को ना थोड़ा सा कनेक्ट करते हुए पढ़ा करो, चीजों को थोड़ी कहानी की तरह स्टोरी के फॉर्मेट में पढ़ा करो। जैसे आप नेटफ्लिक्स पे, प्राइम पे जो मूवीज वगैरह देखते हो ना, और, और जो भी आपकी वेब सीरीज वगैरह है फेवरेट, उनकी स्टोरीज आपको याद होंगी अभी तक, डिटेल में याद होगी, है ना। या फिर आप एनिमे वगैरह देखते हो, एनिमे तो खैर मैं भी, मेरे को भी अच्छे लगता है एनिमे तो, बट हाँ एनिमे की हम बात करें तो उसमें भी स्टोरीज होती हैं, तो आप हर चीज को स्टोरी के फॉर्मेट में देखते हो। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, बस इस चैप्टर को भी ना एक स्टोरी के फॉर्मेट में देखना है आपको। और, अ, ट्राई करना कि अगर आपको स्पीड मेरी तेज लग रही है तो भाई, अ, ये तो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, तो इतनी ही <laughs> स्पीड रहेगी मेरी। और अगर, अ, ज्यादा धीरे लग रही है तो आप 1.5 की स्पीड पे भी देख सकते हो, तो ज्यादा अच्छी वॉइस लगती है मेरी, मतलब मेरे को ऐसा लगता है, फील होता है, बाकी सब आपकी मर्जी है। लेकिन हाँ, इस चैप्टर को शुरू करेंगे हम स्टार्टिंग से लेकर एंड तक इस चैप्टर को हम पढ़ेंगे और डिटेल में पढ़ेंगे और कम से कम, अ, वक्त में जो है इस चैप्टर को हम कंप्लीट करने की जो है कोशिश करेंगे। और एक रिक्वेस्ट है आपसे कि जो भी टॉपिक्स हैं इनको ना अलग-अलग टॉपिक्स की तरह मत देखना, जो भी आपके एनसीईआरटी के टॉपिक्स हैं या फिर आप अपनी बुक लेके बैठे हो, तो एज अ सबको ना जोड़ के चलना है, आपको कनेक्ट करते हुए चलना है। उसके बाद इस चैप्टर को पढ़ने का अलग ही मजा है, मतलब बहुत ही स्टोरी, मतलब एक, अ, अच्छी सी स्टोरी हम पढ़ेंगे कि हमारा भारत जो है, आज जो भारत दिखता है इसके पीछे की स्टोरी क्या है, क्योंकि हमारे जो बहुत बड़े-बड़े जो नेशनलिस्ट थे इन्होंने बहुत स्ट्रगल किया, लाखों लोगों ने अपनी जान दी, उसके बाद हमारा जो भारत है वो भारत बन पाया है, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें nationalism in india की, भारत में राष्ट्रवाद की हम बात करें, तो इसका जो है हम आज वन शॉट करने वाले हैं और स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। चलिए, अगर मैं nationalism की बात करूं तो इसमें, अ, जो nationalism एक राष्ट्रवाद शब्द है, इसका मतलब आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा है, चिंता मत करो, फर्स्ट चैप्टर भी मैं लाऊंगा, अ, बाकी मेरा फेवरेट चैप्टर था इसलिए मैं पहले उठा के लाया है, कोई बात नहीं। अच्छा, nationalism की मैं बात करूं तो अगर मैं बुकिश भाषा पे ना जाऊं तो सिंपल सा मतलब होता है कि जब आप, आप अपने देश से प्यार करते हो ना, आप हर किसी से प्यार करते हो अपनी लाइफ में, है ना, अपने पेरेंट्स से, फ्रेंड से, ब्ला ब्ला ब्ला, तो जो प्रेम जो होता है, जो प्यार जो होता है, जो देश के लिए होता है, अपने कंट्री के लिए होता है, उसको हम nationalism बोल देते हैं, है ना। जब हम एक होता है ना, एक कॉमन जो लैंग्वेजेस होती हैं, सेम कल्चर जो होता है, जब एक दूसरे से शेयर करते हैं, और nationalism जब आता है ना अंदर से, उसके पीछे भी बहुत सारे रीजंस होते हैं, कोई ना कोई तो होता होगा यार, आप कोई कॉमन लैंग्वेज शेयर कर रहे हो, कॉमन कल्चर शेयर कर रहे हो, कॉमन रेस शेयर कर रहे हो, तो इन सब के जो लोग हैं भाई, वो आपस में जब एक होता है ना कि अपनत्व की भावना जो होती है, अपनेपन की जो एक फीलिंग होती है, तो ये कहीं ना कहीं nationalism को, अ, nationalism को ब-, का बर्थ होता है ऐसी ही चीजों से। और nationalism जो है ना आपके, लाइक अंदर से आता है। ऐसा थोड़ा ना कि आपको कोई मारेगा कि भैया आपको अपने कंट्री से प्यार करने ही करना है, वो एक अंदर से आता है अपने आप। और इसके मैं आपको हजारों एग्जाम्पल दे सकता हूं, जैसे कि बहुत ही परफेक्ट एग्जाम्पल है, जैसे मैच होता है ना, क्रिकेट मैच, तो जब इंडिया जीतती है, कोई भी टीम हो, चाहे पाकिस्तान हो, इंग्लैंड हो, ऑस्ट्रेलिया हो, तो हमें खुशी क्यों मिलती है? हम बहुत खुश हो जाते हैं कि इंडिया जीत गई, इंडिया जीत गई, आपको पैसे मिल रहे हैं, लेकिन फिर भी हम खुश होते हैं ना, क्योंकि हम क्योंकि वो जो टीम इंडिया है ना, वो पूरे हमारी कंट्री को रिप्रेजेंट कर रही है। हम ये थोड़ा बोलते हैं कोहली जीत गया, हम ये थोड़ा बोलते हैं कि ये शुभमन गिल जीत गया, हम ये बोलते हैं ना कि इंडिया जीत गई, तो कहीं ना कहीं हमारे इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है ना। इंडिया जब भी गोल्ड जीतती है तो हम लोगों को खुशी मिलती है, क्योंकि वो पूरे इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। आप भी कहीं बाहर जाओगे तो आप यही बोलोगे ना कि हम इंडिया से हैं, we are we all from India. आप ये थोड़ा बोलोगे कि हम यूपी से हैं, बिहार से हैं, राजस्थान से हैं, समझ में आ गया ना? तो काइंड ऑफ वही है, ठीक है। और बाकी अगर आपको nationalism का मतलब डिटेल में समझना है तो मैं अगला लेक्चर लेके आ रहा हूं, और उसमें जो हम डिटेल में समझेंगे nationalism होता क्या है, है ना, ठीक है। तो इस चैप्टर को हम शुरू कर लेते हैं। उस चैप्टर को शुरू करने से पहले हम एक स्टोरी पढ़ते हैं, और वो जो स्टोरी है वो इस चैप्टर से रिलेटेड नहीं है, मैं अभी बोल देता हूं, लेकिन फिर भी आपको मजा आएगा। मैं गारंटी देता हूं कि आपको अच्छे से कनेक्ट करने में थोड़ी मतलब जो अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे आप पूरे चैप्टर को, ठीक है। चलिए, तो इस चैप्टर की मैं बात करूं तो कहानी है, जब हमारा भारत जो था, हमारा जो इंडिया था, वो एक सोने की चिड़िया, गोल्डन स्पैरो बोला जाता था। We used to called golden sparrow. बहुत बहुत अमीर थे हम, ठीक है। आ, मतलब इतने ज्यादा अमीर थे कि हमें लाइक जो दूसरे देश थे ना, पूरे पूरी दुनिया के जो देश हैं उनकी जो थर्टी फोर्टी परसेंट जो जीडीपी है वो हम कंट्रीब्यूट करते थे, हम और चाइना मिलके, है ना। ट्वेंटी फाइव टू थर्टी परसेंट हम, twenty five to thirty percent China. तो हम जो एशिया था उस टाइम पर, जैसे आज के टाइम पे यूरोप आप देखते हो ना इतना ज्यादा रिच है, उस टाइम पर जो इंडिया था, चाइना था, काफी प्रॉस्परस कंट्री बोले जाते थे। अच्छा, हुआ क्या, तो एक बहुत बड़ी डिस्कवरी हो जाती है 1498 में। वास्को दा गामा होते हैं भाई, पुर्तगाली होते हैं, चलते हैं अपना शिप लेके पुर्तगाल से, और यहां पर वो इंडिया को ढूंढ लेते हैं। अच्छा, डिस्कवरी ऑफ इंडिया का मतलब ये नहीं है कि इंडिया के बारे में पहले किसी को पता नहीं था। इंडिया की खोज का मतलब यह है कि इंडिया के एक नए रूट की खोज हो जाती है, एक नया जो रूट होता है, नया रास्ता जो होता है, उसकी डिस्कवरी होती है 1498 में। और यहां पर जो लाइक बोला जाता है कि फिफ्टीन सेंचुरी की सबसे बड़ी डिस्कवरी में से एक है। और इसने क्या किया, इसने जो यूरोप से इंडिया के जो ट्रेड थे ना, उसके एक नया रास्ता खोल दिया। क्योंकि जो नॉर्मल रास्ता था, जो मेडिटेरियन सी और रेड सी से होते हुए जाता था, वहां पर क्या हुआ, वहां पर जो ऑटोमन एम्पायर था उस टाइम पर, जो टर्क्स थे, उनका रूल था, तो वो ट्रेड करने नहीं देते थे। तो यहां पर यूरोप को एक जरूरत महसूस हुई कि हमें एक नया नए रूट की जो है यहां पर डिस्कवरी करनी चाहिए। और फाइनली जब इंडिया इन्हें मिल जाता है तो वास्को दा गामा आता है भाई, कैलिकट पर उतरता है और वो देखता है कि भैया इंडिया तो इंडिया है भाई, है तो भाई वहां पे वो अपने जो कार्गोज लेके जाता है ना, उसको सिक्सटी टाइम प्रॉफिट पे बेचता है। सोच के देखो जरा, सिक्सटी टाइम जब वापस जाता है वो। और फिर यहां पे पता चलता है उन लोगों को, यार इंडिया तो सच में एक सोने की चिड़िया है यार, हम यहां पर ट्रेड करके मोटा पैसा कमा सकते हैं। तो इनिशियली यहां पर सबसे पहले पुर्तगाली आए, उसके बाद आप देखोगे डचीज वगैरह आए, फिर ब्रिटिशर्स आए, डैनिश वगैरह आते हैं, फिर एंड में, बिल्कुल एंड में फ्रांसिस फ्रेंच लोग आते हैं। उसके बाद आप देखोगे कि यहाँ पर स्टार्टिंग में इनिशियली इनके जो इंटेंशन थी ना वो थी कि ट्रेड करने की, है ना, इनिशियली। लेकिन फिर जब ये आए इंडिया में तो इन्हें लगा कि यार इंडिया में तो सच में बहुत ही पागल लोग रहते हैं, इन्हें तो आपस में तुम लड़वा सकते हो आपस में आराम से। तो एक काम करते हैं ना, डिवाइड एंड रूल खेलते हैं इनके बीच में, इन्हें आपस में लड़वाते हैं और रूल रूल करते हैं अच्छे से। तो 1707 तक तो सब कुछ सही था। जब औरंगज़ेब मुगल्स थे और मुगल एम्परर का जो लास्ट एम्परर था, मुगल एम्परर में से जो भी थे, मतलब जो भी आए थे वो सारे स्ट्रॉन्ग रूलर थे। और जो एंड का रूलर था जिसे हम बोलते हैं औरंगज़ेब, औरंगज़ेब एंड नहीं था बाकी, मतलब सबसे स्ट्रॉन्ग रूलर था औरंगज़ेब की हम बात करें एंड में। उसके बाद तो जो भी मुगल रूलर्स आते हैं वो काफी वीक होते हैं, तो उन्हें हम कंसिडर नहीं करेंगे। तो जैसे ही यहाँ पे औरंगज़ेब की मृत्यु होती है उसके बाद मराठास पावर में आते हैं और जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था मराठास के बीच में, है ना, और ये अहमद शाह अब्दाली जो हुआ था इसके बीच में जो युद्ध होता है, यहाँ पर जब मराठा हार जाते हैं, पहले मुगल्स तो वैसे भी वीक थे और उस टाइम पे जब मुगल वीक थे तो मराठा की जो पावर थी वो काफी बढ़ गई थी। और जब मराठा यहाँ पे हार जाते हैं थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में, तो यहाँ पर शुरू हो जाती हैं दिक्कतें। अब यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स थे ये बस होता है ना कि एक मौका तके बैठे थे कि हाँ भाई मौका लगना चाहिए। अब क्या हुआ, उन्होंने देखा कि देखो एक तरफ मुगल वीक है, एक तरफ मराठा वीक है, और एक काम करते हैं भाई हम जो है अब खेल जाते हैं। तो भाई फाइनली जो फर्स्ट बैटल ऑफ वो बैटल ऑफ प्लासी जो हुआ था, है ना, 1757 में, और 1757 में जब प्लासी का बैटल होता है तो यहाँ पर जीत जाते हैं ब्रिटिशर्स। और फिर दूसरा बक्सर का बैटल हुआ था, बैटल ऑफ बक्सर, यहाँ पर तो इनका पूरा अलायंस होता है कि अवध के नवाब होते हैं यहाँ पर, मुगल एम्परर होते हैं यहाँ पर, है ना, बंगाल के नवाब होते हैं, तीनों जो मिलकर जो है फिर भी जो है ब्रिटिशर्स को नहीं हरा पाते। और फाइनली यहाँ पर जो है एक डोमिनेट हो जाता है, यहाँ पर रूल्स किसका स्टैब्लिश हो जाता है, यहाँ पर ब्रिटिशर्स का रूल जो है डोमिनेट हो जाता है बैटल ऑफ बक्सर के बाद। और यहाँ पर जब डोमिनेट हो जाता है, अब ये क्या करते हैं, ये इंडिया को एक्सप्लॉइट करना शुरू करते हैं। इससे पहले इंडिया का इतना बुरा एक्सप्लॉइटेशन कभी हुआ नहीं था। अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो गरीब जनता है इस पर मार पड़ती है बेसिकली, और इंडिया जो है लाइक एक बहुत ही ज्यादा गरीब देश बन जाता है। 1947 में जब हम आजाद हुए थे तो उस टाइम पर हम दुनिया के सबसे गरीब देशों में जो हमारी गिनती होती थी। अब तो बहुत ज्यादा सिचुएशन इंप्रूव हो चुकी है, पॉवर्टी भी काफी इंप्रूव हुई है, पॉवर्टी में काफी गिरावट भी देखने को मिली है। लेकिन हाँ, अब तक क्या था भाई, अब तक जो है जब 1947 में आजाद हुए तो यहाँ पर सब कुछ आप बोल सकते हो सब कुछ बेकार हो चुका था इंडिया में। मतलब बिल्कुल होता है ना एक दीमक जो होता है, दीमक है ना, वो अंदर से खोखला कर देता है, तो हमारा इंडिया वैसे बन चुका था। बीच बीच में मूवमेंट्स हुए बहुत सारे। 1857 जो बोला जाता है फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस से बोला जाता है, ये हुआ तो, लेकिन ये काइंड ऑफ सक्सेसफुल नहीं हो पाया, इसमें हमें सक्सेस नहीं मिली। फिर आप देखोगे कि थोड़ी सी चीजें शांत हो जाती हैं और बीच में जो है एक पार्टी आती है कांग्रेस पार्टी। 1885 में इस कांग्रेस पार्टी का स्टैब्लिशमेंट होता है और फाइनली एओ ह्यूमे के द्वारा। और फाइनली यहाँ पर क्या होता है, चीजें जो है थोड़ी सी सुधरते हुए दिखाई देने लगती हैं। मतलब थोड़ा सा यहाँ पर लोग जो होते हैं, और इंडिया में भी वही सीन था जो यूरोप में हुआ था, जब एक मिडिल क्लास जो सोसाइटी होती है उभरती है, जब ये लोग पढ़ लिख जाते हैं तो यहाँ पर इन्हें मतलब समझ में आता है कि नहीं यार ये जो अंग्रेज हमें बेवकूफ बना रहे हैं, ठीक है, और कहीं ना कहीं ये हमें बिल्कुल ही बिल्कुल ही मतलब निचोड़ के छोड़ेंगे ये लोग, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे फिर ट्वेंटी सेंचुरी से जो है यहाँ पर मूवमेंट होना शुरू हो जाते हैं और 1905 में स्वदेशी मूवमेंट होता है, आपने देखा होगा। खैर ये मूवमेंट शुरू हो गया था।
फिर यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर जो है चीजें बदलती हुई दिखाई देती हैं और यहाँ पर फिर फाइनली एंट्री होती है गांधी जी की। और गांधी जी की जैसे एंट्री होती है वहीं से जो है अपने चैप्टर शुरुआत होगी, वहीं से अपनी जो चैप्टर की स्टार्टिंग होगी और यहीं से जो हम चैप्टर को डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है ना। ये थोड़ी सी बैकग्राउंड की स्टोरी है कि हम अंग्रेज जो थे कैसे कैसे हमारे भारत में आए और कैसे कैसे, हाँ, और जो जैसे बहुत सारी एक, एक चीज और बताना चाहूँगा, बहुत सारी शक्तियाँ आई थी हमारे देश में, बहुत सारी पावर्स आई थी हमारे देश में, उसमें से सर्वाइव कौन कर पाया? तो ब्रिटिशर्स जो थे वो सर्वाइव कर पाए, है ना। जैसे होता है ना कि यूरोप की अलग अलग ताकतें थी जो हमारे देश में आई थी, लेकिन उसमें से सर्वाइव कौन कर पाया? इनके बीच में भी लड़ाइयाँ हुई कि इंडिया पे रूल कौन करेगा, तो इसमें जीता कौन? ब्रिटिशर्स। और ब्रिटिशर्स इंडिया में कब आए थे? तो 1607 के लगभग आए थे, लमसम आए थे। उस टाइम पे मुगल से शायद जहांगीर थे, शायद हमारे जहांगीर या फिर अकबर थे शायद, उनके टाइम पर जो है ब्रिटिशर्स आए थे। इनिशियली ये भी ट्रेड करने आए थे और धीरे धीरे जब इन्हें पता लगा, लगा कि इंडिया का जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो है बहुत ज्यादा वीक है, तो इन्होंने उसका फायदा उठाना शुरू कर दिया, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा यहां पर क्या हुआ। तो देखो यहां पर, यहां पर देखो आपने सबसे पहले पढ़ा फर्स्ट चैप्टर में, थोड़ा सा चीजों को कनेक्ट करते रहना बस, है ना, कनेक्ट कर और वो करवाने का काम मेरा है, लेकिन आपको ना थोड़ा सा हटना नहीं है, हर एक टॉपिक को जोड़ के देखना है। तो देखो पहली चीज क्या थी, फर्स्ट चैप्टर, पिछले चैप्टर से कनेक्ट करो थोड़ा सा। हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था nationalism इन यूरोप में, क्या पढ़ा हमने कि कैसे जो है यहां पर यूरोप में जो लोग हैं इनके अंदर जो nationalism की फीलिंग होती है वो आती है, है ना। तो यूरोप में रेनेसांस का जो पीरियड था वो शुरू हो गया था, आप, आपको पता होना चाहिए। और एक मिडिल क्लास जो वहां पे क्लास है वो इमर्ज होती है। और मिडिल क्लास में होता क्या है, मिडिल क्लास के जो लोग होते हैं वो थोड़ा सा पढ़ लिख जाते हैं। और होता है ना कि आप जब पढ़ लिख जाते हो तो आपके मन में अलग अलग क्वेश्चन आने लगते हैं, भाई ये चीज क्यों हो रही है, है ना। क्योंकि अनपढ़ आदमी जो होगा बेचारा वो तो काम करता रहेगा, वो तो like he is like a animal कि तुम जो डायरेक्शन दोगे गधे की तरह वो काम करता रहेगा। लेकिन अगर कोई इंसान पढ़ लिख जाता है तो उसका दिमाग जो है ना वो जिंदा हो जाता है, है ना। और यहां पर जब दिमाग उसका जिंदा हो जाता है तो यहां पर क्या होता है, वो सवाल पूछने शुरू कर देता है। तो यहां पर यूरोप में कुछ ऐसा हुआ। लेकिन अगर हम इंडिया की सीन की बात करें, और हाँ इसमें फ्रांस का बहुत बड़ा रोल, रोल था, क्योंकि आपने देखा होगा ना क्लास नाइन्थ में भी आपने चैप्टर पढ़ा था, है ना, फ्रेंच रिवोल्यूशन, फ्रांसीसी क्रांति। उसमें क्या हुआ था, तो बेसिकली आपने उसमें देखा था कि किस तरीके से फ्रांस में जो है वो जो एक जो बुर्बो जो डायनेस्टी होती है उसको कैसा, उसको कैसे एंड किया जाता है, और कैसे जो यहाँ पर एक जो मिडिल क्लास सोसाइटी होती है वो यहाँ पर काइंड ऑफ जो होता है ना कि एक nationalism की फीलिंग जो होती है, लिबरलिज्म की जो फीलिंग होती है, और एक जो फ्रीडम की जो, जो होता है ना कि जो उदारवादी लोग थे, लिबरल जो लोग थे क्या चाहते थे, फ्रीडम चाहते थे वो, इक्वालिटी चाहते थे वो। तो ये सारी जो चीजें देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये चिंगारी जो थी फ्रांस से उठी थी, है ना। उसके बाद अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया का थोड़ा केस अलग था यार, क्योंकि हम इस चैप्टर में इंडिया की बातें कर रहे हैं तो इंडिया का थोड़ा केस अलग था। इंडिया में बेसिकली हुआ क्या था, इंडिया एक कॉलोनी था, इंडिया एक गुलाम था। और जब गुलाम था इंडिया तो इंडिया में जो nationalism को लेकर चीजें जो थी ना वो थोड़ी सी डिफरेंट थी as if we compare, if, if we compare this to यूरोप, यूरोप से अगर हम कंपेयर करें तो थोड़ी सी इंडिया की सिचुएशन अलग थी, क्योंकि इंडिया में काइंड ऑफ क्या था, एक कॉलोनी बना लिया था, इंडिया को गुलाम बना लिया था, तो यहाँ पर लोग जो थे वो काफी तंग थे, वो अंग्रेजों के एक्सप्लॉइटेशन से बहुत तंग था, बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट किया था अंग्रेजों ने। तो इस वजह से जो यहाँ पर हमारे यहाँ पर हमारे अंदर जो है nationalism की जो फीलिंग थी वो आनी शुरू हुई थी, ठीक है ना। तो इन सारी चीजों को बात करेंगे हम। अच्छा, अब यहां पर थोड़ा सा हम पहुंच जाते हैं कब, तो हमने 1905 तक अभी स्टोरी पढ़ ली है कि आपने जस्ट मैंने बताया अभी कि 1905 में स्वदेशी आंदोलन हुआ था, स्वदेशी मूवमेंट हुआ था, और ये जो आपके कोर्स में नहीं है, जस्ट नॉलेज के लिए बता रहा हूं मैं, ताकि आप थोड़ा सा अच्छे से कनेक्ट कर पाओ। अब हम पढ़ लेते हैं कब, कब से कब तक की स्टोरी। तो हम, हम स्टार्ट करते हैं अपनी 1914 से, है ना। हमारी जो स्टोरी है वो मेन जो चैप्टर की स्टोरी है कहां से शुरू होगी, 1914 से, याद रखना। अच्छा, अब यहां पर हुआ क्या भाई, आप एक ही बहुत जरूरी इवेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट हो जाता है, बहुत एक बड़ी घटना हो जाती है जिसको हम बोलते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। कब से कब तक चला ये, तो 1914 से 1918 तक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चला। अच्छा, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की रीजन क्या थे, तो आपके कोर्स से रिलेटेड नहीं है ये, बाकी मैं आपको बता देता हूं, थोड़ा सा कनेक्ट करना है इसमें भी। पिछला चैप्टर जो था इसमें जो लास्ट टॉपिक है इंपीरियलिज्म का वाला, इंपीरियलिज्म वाला जो टॉपिक है, इसमें बाल्कन रीजन जो होते हैं उसमें काफी क्योस क्रिएट हो जाता है, और बाल्कन रीजन्स के लिए जो बड़ी-बड़ी जो पावर्स होती हैं आपस में लड़ जाती हैं, तो उसकी वजह से क्या हुआ था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था। उसमें लिखा भी है एंड में, जब आप पढ़ोगे तो एंड लास्ट टॉपिक दे रखा है, आप देखना, अगर आपने पढ़ा होगा चैप्टर तो आप समझ गए होगे। तो उसकी वजह से जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था। अच्छा, वर्ल्ड वॉर जो हुआ था दो टीम्स के बीच में हुआ था। जैसे होता है ना कोई भी आप जो कोई भी गेम होता है दो टीम्स के, के बीच में होता है, जैसे होता है ना स्कूल्स वगैरह में लड़ाइयां वगैरह हो जाती हैं, तो सेक्शन ए की सेक्शन बी से लड़ाई होगी, सेक्शन सी की सेक्शन, तो यहां पर क्या काइंड ऑफ दो टीम्स के बीच में हुआ था। और वर्ल्ड वॉर क्यों बोल दिया, क्योंकि इसमें दुनिया की बहुत सारी जो नेशंस हैं वो इन्वॉल्व थे, तो इसे हमने वर्ल्ड वॉर बोल दिया। होता है ना वर्ल्ड वॉर की डेफिनेशन क्या होती है कि जब पांच छह कंट्री जो इन्वॉल्व हो जाते हैं आपस में, बड़ी बड़ी जो, जो पावर्स होती हैं इन्वॉल्व हो जाती हैं, तो उसको हम वर्ल्ड वॉर बोल देते हैं। अच्छा, तो यहां पर दो कंट्रीज कौन सी थी, तो इनका नाम, दो जो पावर्स थी वो कौन थी, तो सेंट्रल पावर थी जिसे हम केंद्रीय शक्तियां बोलते हैं, और दूसरा था एलाइज पावर। एलाइज पावर मतलब जो मित्र राष्ट्र, क्योंकि मैं हिंदी मीडियम में भी पढ़ाता हूं, कुछ बच्चे अगर देख रहे होंगे तो वो आदत है मेरी, थोड़ा हिंदी में निकल जाती है चीजें, बाकी अगर आप समझ रहे हो तो वही काफी है उतना, ठीक है। और हाँ, अगर मेरी स्पीड आपको तेज लग रही है तो आई एम रियली सॉरी बेटा, it's a kind of you know manufacturing defect, तो धीरे तो नहीं बोल सकता, और अगर धीरे लग रही है तो आप 1.25 या 1.5 की स्पीड पे देख सकते हो, ठीक है। चलिए, तो देखो सेंट्रल पावर और एलाइज पावर, इन दोनों के बीच में जो है युद्ध हुआ था, और रीजन क्या है इतना जानना जरूरी नहीं है, आपके कोर्स में नहीं दे रखा, ठीक है। चलिए, तो सेंट्रल पावर की हम बात करें, इसमें कौन था, तो उसमें जर्मनी था। जर्मनी याद करो, जर्मनी है ना, यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी, सब पढ़ेंगे हम एक एक करके। ऑस्ट्रिया हंगरी एम्पायर, ये उस टाइम पर एम्पायर हुआ करता था, उस टाइम पर नेशन नहीं था। आज के टाइम पर हंगरी और ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया जो है अलग अलग नेशन है, और कंफ्यूज मत होना, ऑस्ट्रेलिया नहीं है ये, ऑस्ट्रिया है, it's a part of Europe, और ऑस्ट्रेलिया तो एक कॉन्टिनेंट है, ठीक है, कॉन्टिनेंट भी है कंट्री भी है। तो ऑस्ट्रियन हंगरी एम्पायर, उस टाइम पे एम्पायर था, ये था इसमें, और ये टर्की था। उस टाइम पे टर्की नहीं था, ये बेसिकली ऑटोमन एम्पायर था, तो लिख लेना, मैंने लिखा नहीं है शायद, तो आप हाँ ये नोट्स बनाते रहो, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेना, बहुत ही प्यारे प्यारे नोट्स लाया हूं पूरे चार्ट की फॉर्म में, पूरे चार्ट की फॉर्म में, आपको कुछ नहीं करना, एग्जाम से एक घंटे पहले अगर पढ़ भी लोगे तो आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो टर्की था, ऑस्ट्रिया हंगरी एम्पायर था और जर्मनी था। अच्छा, बात करें एलाइज के, एलाइज पावर, तो इसमें कौन था, तो उसमें ग्रेट ब्रिटेन था। ये वही ग्रेट ब्रिटेन है भाई जिसने क्या किया था, जिसने इंडिया को अपना कॉलोनी बनाया था, ठीक है। तो इंडिया इसी का गुलाम था, हम ग्रेट ब्रिटेन का। रशिया है ना, रशिया की हम बात करें, जापान की हम बात करें, फ्रांस की और यूएसए। यूएसए की एंट्री बाद में होती है और 1917 में। यूएसए तो भाई बहुत ज्यादा खेलने वाला इंसान है भाई, यूएसए की हम बात करें तो। अगर हम सेकंड वर्ल्ड वॉर की बात करें तो सेकंड वर्ल्ड वॉर में भी बाद में एंट्री होती है, जब जापान अटैक कर देता है पर्ल हार्बर पे। और वैसे यहाँ पे हम बात करें तो स्टार्टिंग में पार्टिसिपेट नहीं करता है ये, 1917 में जो है पार्टिसिपेट करता है। और यहाँ पर दोनों का सीन वही था कि स्टार्टिंग में क्या होता है, अगर हम वर्ल्ड वॉर वन की बात करें, टू की बात करें, स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि जर्मनी जीत रहा है, होता है ना मूवीज में आप देखते हो विलन पहले जीत रहा होता है, बाद में हीरो जीत जाता है। तो स्टार्टिंग में आपको लगेगा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, सेकंड वर्ल्ड वॉर में कि जर्मनी जीत रहा है, लेकिन बाद में होता क्या है, बाद में जैसे अमेरिका की एंट्री हो जाती है तो यहाँ पर जर्मनी को हारना पड़ता है। तो बेसिकली होता क्या है, ये इनमें क्या होता है, इनमें लड़ाई होती है, वर्ल्ड वॉर होता है, allies central power versus allies power, और उसमें जीतता कौन है भाई, तो इसमें जीतते हैं भाई एलाइज पावर, एलाइज नेशन जो है वो जीत जाते हैं। और हाँ, अब यहाँ पर आपका मेन क्वेश्चन आना चाहिए सर हम इसके बारे में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि अगर हम बात करें 1914 से 18 की तो इंडिया तो एक कोई नेशन था ही नहीं, इंडिया पे तो इंडिया एक कॉलोनी था उस टाइम पर, तो हम इसके बारे में पढ़ क्यों रहे हैं? तो यार ये तो देखो कॉलोनी था किसका, किसकी कॉलोनी थी हम, तो इस, भाई ग्रेट ब्रिटेन की कॉलोनी थे ना हम, और क्योंकि हम ग्रेट ब्रिटेन की कॉलोनी थे तो इन ग्रेट ब्रिटेन वालों ने हमें बैंक की तरह देखा कि भाई जितना हो सके उतना लूट लो, एक तिजोरी होती है ना, खुली तिजोरी की तरह देखा हमें कि भाई जितना हो सकता है उतना लूट लो इंडिया से। अब क्या हुआ भाई, क्योंकि अब जब ग्रेट ब्रिटेन जो है यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहा है तो यहाँ पर कुछ ना कुछ तो इंडिया पर असर पड़ेगा, क्योंकि हम किसकी कॉलोनी थे, ग्रेट ब्रिटेन की। और हाँ, यहाँ पर एक चीज और हुई थी कि हमारे बहुत सारे जो सोल्जर्स थे वो भी लड़ने गए थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, क्योंकि इन्होंने अंग्रेज ने ना वो एक लॉलीपॉप देते थे ये लोग, है ना, एक होता है ना लालच देना, और क्योंकि हम उस टाइम पे इतना पढ़े लिखे थे नहीं तो बेवकूफ बन भी जाते थे। तो यहाँ पर कुछ हमारे जो देश में पढ़े लिखे नेता थे, नेशनल जो लोग थे, उनसे जो है ना यहाँ पर क्या किया गया था, बेसिकली यहाँ पर प्रॉमिस किया गया था अंग्रेजों के द्वारा कि अगर तुम हम लोग क्या करो, अगर तुम लोग अगर अपने जो सोल्जर्स वगैरह भेज देते हो वर्ल्ड वॉर वन में लड़ने के लिए, तो हम काइंड ऑफ तुम्हें एक डोमिनियन स्टेटस दे देंगे। मतलब मैं इसको बताऊँगा मतलब क्या होता है डोमिनियन स्टेटस का, ये भी समझोगे, बट एक वो एक लालच दिया गया था, है ना, लेकिन बाद में जो है बेवकूफ बना दिया गया हमें, ठीक है। अच्छा, अब ये समझ लेते हैं कि हाँ इंडिया पे क्या असर पड़ा बेसिकली इसका। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो रहा था, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, ऑल्दो हमारे जो इंडियन सोल्जर्स थे वो लड़ने गए थे, लेकिन इंडिया पे डायरेक्टली इसका क्या असर पड़ा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, क्या बताया यार कि इंडिया जो था बेसिकली इंडिया डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं था, इनडायरेक्टली था, लेकिन अंग्रेजों ने हमें कैसे देखा, खुली तिजोरी की तरह देखा, जितना हो सकता है लूट लो। अब हुआ क्या भाई, इंडिया पे डायरेक्टली इसका असर देखने को पड़ा। पहला हम पॉइंट्स में सारे याद रखना, मैं थोड़ा सा हट जाता हूं, आप you can take the screenshot also, तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो देखो पहला जो असर पड़ा वो था कौन सा, huge increase in defence expenditure. किसके डिफेंस एक्सपेंडिचर, इंडिया की नहीं भाई, ब्रिटेन के डिफेंस, डिफेंस एक्सपेंडिचर। भाई इंडिया का तो कुछ लेना देना था ही नहीं भाई, हम तो गुलाम हैं। तो जब ये डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़े तो खर्चा किसका बढ़ा, इंडिया का, इंडिया की तिजोरी में से निकाला गया।
ठीक है, चलिए पहला ये हुआ। दूसरा क्या हुआ भाई? दूसरा ये हुआ इनकम टैक्स बढ़ा दिए गए। अब जैसे होता है कि जैसे जो लड़ाइयाँ होती है ना बेटा, लड़ाइयाँ लाठी डंडों से नहीं होती, लड़ाइयाँ जो होती हैं वो वेपन से होती हैं। किससे होती हैं? वेपन से, है ना। बंदूक बंदूकें हो गई, तोप वगैरह जो होती हैं, मिसाइल्स वगैरह होती हैं, उस टाइम पर तो टेक्नोलॉजी काफी डेवलप भी हो गई थी, तो नए नए वेपन्स आ गए थे और वो वेपन्स की जो कीमत थी बहुत ज्यादा लाखों करोड़ों में करोड़ों में हुआ करती थी उस टाइम पर। अब ये जो खर्चा है इन्होंने किससे निकाला? जो डिफेंस एक्सपेंडिचर है वो इंडिया से निकाला। इंडिया में डिफेंस डिफेंस एक्सपेंडिचर निकालने के लिए इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने जो है इनकम टैक्स बढ़ा दिया लोगों के, इनकम टैक्स बढ़ा दिया और कस्टम ड्यूटीज बढ़ा दी। अच्छा, कस्टम ड्यूटीज क्या होती हैं? इसे हम हिंदी में बोलते हैं सीमा शुल्क। जैसे आप कोई भी एक बॉर्डर क्रॉस करते हो तो आपको ये जो ड्यूटी है पे करनी पड़ती है। अब ये जो ड्यूटी है भाई, चाहे इंपोर्ट हो रहा है चाहे एक्सपोर्ट हो रहा है, तो मैं ड्यूटी पे करनी पड़ेगी। अब सोचो कितना घाटा हो रहा है, मतलब हमारे जो बिजनेसमैन हैं और जो भी चीजें, अगर क्योंकि किसी सामान पे कस्टम ड्यूटी लग जाती है तो ऑब्वियसली बात है जब वो एट द एंड वो कस्टमर के हाथ में जाएगी तो उसे महँगी पड़ेगी, क्योंकि टैक्स तो उसमें ऐड हो जाते हैं ना, जो भी जो भी कॉस्ट, जो भी वो कोई भी चीज है, कोई भी अगर वो वस्तु है उसकी कॉस्ट में ऐड हो जाते हैं, है ना। और उसकी कॉस्ट में जब ऐड हो जाते हैं तो फाइनली जो आपके एंड जो एंड प्राइस जो होते हैं, फाइनल प्राइस जो होते हैं, उसके जो रेट होते हैं बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, है ना। तो आप देखोगे यहां पर, तो यहां पर सारी चीजें कनेक्टेड हैं। अब सुनो ना, यहां पर जैसे डिफेंस एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ गए इनके, जब डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़े तो ऑब्वियसली बात है इनकम टैक्स बढ़ जाएगा, कस्टम ड्यूटीज बढ़ जाएंगी, चीजों पे जो टैक्स है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। अब जब चीजों पे टैक्स बढ़ जाएंगे तो चीजें महँगी हो जाएंगी। तो यहां पे देखा गया कि प्राइस जो थे वो इंक्रीज हो गए, डबल हो गए, यानी कि 1913 से 1913 से 1918 तक जो चीजों के प्राइस थे वो दुगने हो गए। ऑब्वियसली बात हो जाएंगे, मतलब ये पेन मेरे को अगर दस रुपए का मिल रहा है और यही पेन मेरे को बीस का मिलने लगे तो मेरे को कैसा, आपको कैसा लगेगा भाई? बहुत ह्यूज डिफरेंस होता है ना, ह्यूज डिफरेंस होता है। अरे एक दो रुपए बढ़ता है तो ठीक है, पार्ले जी जो आता है वो अभी भी पांच रुपए का है वो, ऑल्दो उसकी क्वांटिटी और क्वालिटी में फर्क आया है, लेकिन पांच से एक रुपया ज्यादा नहीं बढ़ाया उन्होंने, क्वांटिटी कम कर दी, क्वालिटी गिरा दी, लेकिन पांच का पांच का ही है वो, तो अभी भी वो हम उसे इमोशनली कनेक्ट कर पाते हैं, ठीक है ना। चलिए और क्या हुआ है, ये ये तीन चीजें हो गई। फिर क्या हुआ भाई, in 1980 1990 crop fail in India भाई, क्रॉप फेल हो जाती है। अब किसी कारणवश जो होता है क्रॉप फेल हो जाती है। अब यहाँ पे पहले क्या था, पहले आज के टाइम पे तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है तो क्रॉप फेल नहीं होती है ना, बहुत सारे तरीके हैं। पहले जो लोग थे 99% जो लोग हैं हमारे फार्मर्स जो हैं वो रेन पे डिपेंड होते थे कि बारिश हो जाएगी तो हो जाएगी फसल, नहीं होगी तो बर्बाद हो जाएगी। रेन नहीं हुई उस टाइम क्या हुआ, तो काइंड ऑफ एक फेमाइन जैसी सिचुएशन आ जाती है, भुखमरी जैसी सिचुएशन आ जाती है, क्योंकि क्रॉप जो होती है फेल हो जाती है, है ना। अब और क्या हुआ ऊपर से, है ना, गरीबी में आटा गीला, तो देखो इन्फ्लुएंजा पैंडेमिक, एक पैंडेमिक उस टाइम पर जैसे अभी कोविड फैला था ना, तो आज से सौ साल पहले एक इन्फ्लुएंजा नाम की पैंडेमिक जो था बेसिकली ये ये मतलब ये कोविड जैसे ही था, जस्ट लाइक कोविड। और यहां पर ऐसा बोला जाता है, इनकी जो इनकी जो रिपोर्ट आई थी बेसिकली, सेंसेक्स हुआ था उसमें होता है ना एक जो पूरा रिपोर्ट निकाली जाती है, उसमें देखा गया करीबन 10 से 15 मिलियन जो लोग होते हैं इनकी मौत होती है इंडिया में। सोच के देखो बहुत बड़ा नंबर है, उस टाइम तो इंडिया की पॉपुलेशन ज्यादा थी भी नहीं, 10 से 15 मिलियन जो लोग हैं इनकी मौत हो जाती है जब सेंसेक्स होता है तो, है ना। तो यहां पर जब जनगणना होती है तो इसमें देखा जाता है 10 से 15 मिलियन लोगों की जो है मौत मौत हो जाती है। और क्या हुआ भाई, फोर्स रिक्रूटमेंट। अब यहाँ पर क्या है देखो, फोर्स रिक्रूटमेंट का मतलब क्या हो गया, इंडिया से जो है जबरन भर्ती किया जा रहा था, मतलब तुम्हारा मन नहीं है, तुम क्यों लड़ोगे यार, इंडिया के, इंडिया वालों के अंदर कोई भाई ऐसा थोड़ा ना कि हम कमजोर थे, लेकिन हम क्यों लड़े यार, लड़ाई तो ब्रिटेन की है ना, हमें इंडिया वालों को बीच में क्यों ढकेला जा रहा है। तो यहाँ पर फोर्स रिक्रूटमेंट भी देखने को मिलती है, मतलब जबरन जो है लोगों को ले जाके भर्ती किया जा रहा था, जाओ तुम्हें लड़ना पड़ेगा। अब ऐसी सिचुएशन में आपको वही आएगा ना कि भाई साहब ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया है ना। अब यहाँ पर एक बात देखो कि इंडिया की जो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन है क्या चल रही है, मैं इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन दोनों की बात कर रहा हूं, है ना। तो यहाँ पर क्वेश्चन भी आ सकता है भाई कि भाई during world war one so what were the condition, what were the new economic and political situation in India. तो क्वेश्चन जो है डायरेक्टली आ सकता है लॉन्ग क्वेश्चन में। तो आपको ये सारे जो पॉइंट्स हैं वो लिख देने हैं। तो अभी तक आपने कहानी समझ ली, ठीक है, हमारा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा है और काफी ज्यादा क्योज है हमारी कंट्री में। और जब क्योज जो है हमारी कंट्री में वो क्यों है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ब्रिटिशर्स की वजह से, ब्रिटिशर्स हमें एक्सप्लॉइट कर रहे थे, सिंपल इज दैट, ठीक है ना। आई होप आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। और फाइनली होता है ना कि एक जैसे मूवी चल रही होती है और मूवी में जो हीरोइन होता है ना, हीरोइन, उसके पीछे गंडे पड़े होते हैं और फाइनली जो हीरो की एंट्री हो जाती है। तो भाई गांधी जी भी हमारे कुछ ऐसे ही थे, हीरो थे, हीरो की तरह काम किया। तो यहाँ पर जो इंडिया था वो एक हीरोइन की तरह थी और जो ब्रिटिशर्स थे वो विलन की तरह थे। और फाइनली गांधी जी आ जाते हैं बचाने के लिए। और गांधी जी की एंट्री होती है इंडिया में 1915 में। 1915 में अफ्रीका से गांधी जी आते हैं बाहर। और हाँ, अफ्रीका की हम बात करें तो इन्होंने इंडिया से पहले अफ्रीका में भी काइंड ऑफ कई सारे जो मूवमेंट थे वो छेड़े थे। तो जो अफ्रीका की हम बात करें तो जैसे जो ब्रिटिशर्स थे, जो जो पूरे यूरोप की जो पावर्स थी जैसे इंडिया में आई थी, वैसे सेम ये अफ्रीका में भी गए थे और अफ्रीका को भी इन्होंने अपनी कॉलोनी बनाया था। और गांधी जी क्या करते हैं, गांधी जी वहाँ पर जो लोग होते हैं, गरीब लोग होते हैं, जो लाइक वर्कर्स वगैरह होते हैं, उनके लिए उन्होंने एक मूवमेंट सत्याग्रह शुरू किया था। और वहाँ की जो एपार्थाइड गवर्नमेंट थी, जो काइंड ऑफ बोलते हैं रंगभेदी सरकार जो थी, जो कलर के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेट करती थी, उसके अगेंस्ट जो है इन्होंने सत्याग्रह जीता था। और वहाँ से सत्याग्रह करके गांधी जी इंडिया आ रहे थे नाइनटीन फिफ्टी नाइनटीन फिफ्टीन में। तो एक नॉलेज के लिए बता रहा हूँ मैं आपको, इस दिन को हम भारतीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाते हैं। गांधी जी आए थे अफ्रीका से यहाँ पर, प्रवासी बीइंग वेरी मतलब यहाँ पर होता है प्रवासी का मतलब क्या होता है, काइंड ऑफ माइग्रेंट जो होते हैं, है ना, प्रवासी मतलब माइग्रेंट जो बाहर से आ रहे हैं। तो यहाँ पे भारतीय प्रवासी दिवस मनाते हैं 1915 में। और शायद नाइन्थ ऑफ जनवरी, डेट एक बार चेक कर लेना, शायद नाइन्थ ऑफ जनवरी था, मतलब डेट में थोड़ा सा कंफ्यूजन है। बाकी हाँ, इस दिन को हम क्या मनाते हैं, जब, जब गांधी जी आए थे तो उसे प्रवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है। 1915 में गांधी जी आ गए थे। अच्छा, जब गांधी जी आए ना तो होता यह है कि गांधी जी बोलते हैं कि यार एक बात बताओ, गांधी जी बहुत खेलने वाले इंसान थे, मतलब गांधी जी को पता था कि यार देखो हाथ पैर मार के कुछ नहीं होगा। तो गांधी जी आए, गांधी जी बोले एक बात बताओ, तुमने हाथ पैर मार के देख लिया, 1857 में रिवॉल्ट हुआ, कुछ हुआ नहीं हुआ, 1905 में तुमने कर लिया, हाथ पैर मार लिया, हुआ कुछ नहीं हुआ, तुमने अंग्रेजों को मारना शुरू कर दिया, कोई नहीं वो तो फांसी दे देते हैं, कुछ हुआ नहीं हुआ। तो गांधी जी कहते हैं कि आई हैव एन आइडिया, है ना। तो फिर लोगों ने पूछा कौन सा आइडिया है, तो गांधी जी ने बोला आइडिया ऑफ सत्याग्रह।
तो लोगों ने बोला what an idea sir ji. नहीं नहीं, ऐसा नहीं बोला, ऐसा नहीं बोला। तो क्योंकि अभी तक देखो, अभी तक हाथ पैर मारे थे ना, तो हाथ पैर मार के कुछ हुआ तो था नहीं। तो यहाँ पर लोगों ने सोचा कि ठीक है यार, ये बोल रहे हैं तो एक बार बात मान लेते हैं इनकी, है ना। और फाइनली गांधी जी जो होते हैं यहाँ पर क्या आ जाते हैं भाई, गांधी बोलते हैं डोंट वरी गाइस, मैं हूँ ना, तो कोई बात नहीं, अपन शुरू करते हैं भाई सत्याग्रह। तो क्या था ये आइडिया ऑफ सत्याग्रह? सत्याग्रह का मतलब क्या था, है ना। तो सत्याग्रह अगर आप इसे दो पार्ट्स में भी डिवाइड कर लोगे तो इसको मतलब निकल रहा है सत्याग्रह मतलब सत्य की राह पर, है ना। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हम सच्चाई का साथ दे रहे हैं बेसिकली। सत्याग्रह की हम बात करें तो अगर हम डिटेल में बात करें तो यहाँ पर अगर आप ये सब इसका स्क्रीनशॉट ले लो, वरना मैं ऐसे बता देता हूं, ज्यादा हम बुकिश में नहीं आते। तो सत्याग्रह का मतलब क्या था, तो गांधी जी कहते थे कि अगर आपका जो रीजन है जिसके लिए आप लड़ रहे हो उसमें सच्चाई है और आप सच्चाई के लिए लड़ रहे हो, तो आपको क्या नहीं करना चाहिए, तो आपको जो है ना उस सच्चाई को साबित करने के लिए सामने वाला जो ऑपरेसर है, जो आप, आप जो आपको ऑपरेस कर रहा है, उस उससे मतलब प्रूफ कर, अपनी बात मनवाने के लिए, आपकी जो सच्ची बात है उसे मनवाने के लिए जो है ना आपको क्या नहीं करना चाहिए, आपको जो है फोर्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, आपको वायलेंट नहीं होना चाहिए, आपको किसी तरह का जो है यहाँ पे क्या नहीं, हिंसा नहीं करनी चाहिए, है ना। जैसे आ, मैं एक एग्जांपल देता हूं, आपको समझ में आ जाएगा सत्याग्रह का मतलब। जैसे होता है ना, आप शायद मेरे साथ तो बहुत बारी हुआ है, आपके साथ भी होता होगा कि होता है ना कि जैसे आप किसी को डांट देते हो, मतलब मैंने भी ऐसा, मेरे साथ बहुत बारी हुआ है, जैसे आप किसी को डांट देते हो और आपको पता है अंदर से कि आपकी गलती नहीं है, आपकी आपकी गलती है, आप सामने वाले की गलती नहीं है, फिर भी आपने उसे डांट दिया, तो आपकी अंदर से जो आपका कंसाइंस जो होती है, आपकी जो अंतरात्मा होती है, उसे खराब लगता है कि नहीं नहीं आपने कुछ गलत किया है, आपको रिग्रेट हो जाता है कि यार मैंने डांट दिया ऐसे, और जबकि उसकी गलती भी नहीं थी, गलती तो मेरी थी, उल्टा मैंने उसे डांट दिया। तो होता है ना कि आपके अंदर जो होता है आपको अंदर रिग्रेट फील हो जाता है। होता होगा कईयों के साथ होता होगा, मैं सबके साथ नहीं बोला, कई तो बहुत शैतान होते हैं, <laughs> किसी को नहीं होता, लेकिन हाँ मेरे साथ तो ये होता था कि मैं जैसे किसी को डांट दिया मैंने तो मुझे गंदा फील होता था क्योंकि मेरी गलती उस टाइम पे होती थी, सामने वाली गलती नहीं होती थी। ऐसा कई बार हुआ है बचपन में मेरे साथ। तो गांधी जी वही कहते थे कि अगर तुम्हारा जो रीजन है जिसके लिए तुम लड़ रहे हो वो सही है, तो तुम्हें जो क्या करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें जो है फोर्स इस्तेमाल करने की या फिर वायलेंट होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तुम जो है अपनी बात ऐसी बना सकते हो, सामने वाले की जो अंतरात्मा है, कंसाइंस जो है, उसको अगर आप तुम फील करा दोगे वो गलत है तो आपकी जीत हो जाएगी। तो यही जो आइडिया था वो सत्याग्रह का था, समझ में आ गया। तो और इसमें मेन जो इनका फीचर था सत्याग्रह में कि हमें जो है ना वायलेंट नहीं होना, हमें हमें जो है फोर्स का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना। विदाउट यूजिंग फोर्स हमें क्या करना है, हमें जो अपनी बात को मनवाना है। तो स्टार्टिंग में जब ये आइडिया आया था बेसिकली, तो गांधी जी जो थे ना बेचारे, गांधी जी मतलब लोगों ने काफी बेवकूफ समझा गांधी जी को, क्या यार ये क्या बात कर रहे हैं, हमने इतने हाथ पर मार लिया, हमने तो इन्हें मार मूर के भी देख लिया है ना, हमने विद्रोह करके भी देख लिया है ना, वायलेंट होके भी देख लिया, तब तो कुछ हुआ नहीं, तो सत्याग्रह से क्या ही हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर बस वही है, है ना। तो गांधी ने बोला आई बात समझ में, तो यहाँ पर काइंड ऑफ क्या था, ट्रुथ प्लस टू होल्ड, मतलब ट्रुथ, अपनी सच्चाई पे बने रहो, अपनी सच्चाई का रास्ता मत छोड़ो, और फोर्स का इस्तेमाल मत करो, आपको उसकी कंसाइंस को जो है पहले से रियलाइज करवाना पड़ेगा कि भाई वो गलत है, ठीक है। अगर उसको रियलाइज हो गया तो आपकी जीत हो जाएगी, ठीक है ना। तो, तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है, अगर आप पढ़ोगे तो it suggested that if cause was true, if the struggle was against the injustice, then physical force was not necessary to fight the oppressor. मतलब हमें जो है फिजिकल फोर्स की जरूरत नहीं है, अगर आपका जो रीजन है, आप जिसके लिए स्ट्रगल कर रहे हो सही है, ठीक है ना। This could be done by appealing to the conscience of the oppressor. Conscience मतलब उसकी जो अंतरात्मा है उससे अपील करके होगा, उसको रियलाइज हो गया तो आपकी जीत हो जाएगी, ठीक है ना। People including the oppressor had to be persuaded to see the truth instead of the being forced to the accept the truth through the use of violence. तो बेसिकली समझ में आया, यानी कि आप सही हो वो तो ठीक है, लेकिन आप सामने वाले को फोर्स कर रहे हो, आप सामने वाले को फिजिकली फोर्स का इस्तेमाल कर रहे हो कि आप सही हो, आप मतलब अपने आप को प्रूफ कर रहे हो ना फिजिकली फोर्स का इस्तेमाल करके कि आप सही हो, तो वो गलत है। यहाँ पे जो ऑपरेसर है उसको खुद ब खुद ही रियलाइज होना हो जाना चाहिए कि आप सही हो, ठीक है। तो ये था सत्याग्रह का आइडिया, ठीक है, समझ में आ गया? जल्दी से बताओ, हाँ या ना? मतलब आ गया होगा, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, मेरे को लगा लाइव क्लास चल रही है तो <laughs> चले कोई बात नहीं, ठीक है ना। चलिए अब बात कर लेते हैं किसकी भाई, अब यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं किसके बारे में। अब गांधी जी कब आ गए, तो यहाँ पर थोड़ा सा खत्म करते हैं और सत्याग्रह का आई होप आपको मतलब जो है क्लियर हो गया होगा सत्याग्रह होता क्या है। अच्छा अब यहाँ पे थोड़ा सा देखो कि गांधी जी की जो एंट्री होती है कब होती है, तो वो होती है 1915 में, और 1915 से 16 तक जो है गांधी जी पूरे देश का भ्रमण करते हैं, पूरे देश घूमते हैं कि भाई घूम लेते हैं, चल क्या रहा है देश में। होता है ना, आप कोई भी कुछ भी प्लान करने जा रहे होते हो तो पहले जायजा लेते हो ना चीजों का, क्या चीजें है कैसी। तो गांधी जी पहले 1915 से 1960 तक पूरे इंडिया में घूमते हैं, टहलते हैं, फिरते हैं, और गांधी जी को सपोर्ट करने वाले भी काफी लोग थे, क्योंकि होता, होता है एक मतलब एक, एक ऑरा होता है हर एक इंसान का, मतलब याद रखना मतलब लाइफ में हमेशा कि आपको लग जाता है स्टार्टिंग में 15 से 20 मिनट किसी इंसान से बात कर लो तो उसका जो ऑरा है, जो उसकी वाइब है, वो पता चल जाती है, ठीक है। तो ऐसे गांधी जी में वो बात थी भाई, लीडर थे बहुत बड़े, और गांधी से लोग जो है काफी प्रभावित थे। मतलब होता है ना कि आप कुछ बोल देते हो और सामने वाले बंदा उससे इन्फ्लुएंस हो जाता है, ये बहुत बड़ी बात होती है, ये हर ये क्वालिटी जो है हर किसी में नहीं होती, तो वो क्वालिटी गांधी जी में थी। और गांधी जी ने फाइनली क्या किया, गांधी जी ने जो है यहां पर सत्याग्रह करने शुरू किए। सत्याग्रह मतलब ये जो आइडिया के साथ आए थे, तो गांधी जी ने बोला कि पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। तो भाई यहां पर क्या हुआ, यहां पर जो है गांधी जी ने एक एक करके जो है सत्याग्रह लाना शुरू किए, है ना। और ये जो है आपको जानना बहुत जरूरी है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो पहला सत्याग्रह था पीजेंट मूवमेंट इन चंपारण 1917। ये जो मूवमेंट था 1917 में हुआ था चंपारण। चंपारण एक डिस्ट्रिक्ट है, कहां पर है, तो ये बिहार में है, है ना। बिहार और नेपाल का बॉर्डर जो है, मतलब पड़ता तो ने, नेपाल बिहार में ही है, लेकिन नेपाल के बॉर्डर के पास में ये डिस्ट्रिक्ट है चंपारण, ये है, है ना। और यहां पर एक बहुत बड़े पीजेंट्स है, एक बार जब आप बोल सकते हो किसान थे, राजकुमार शुक्ला नाम था उनका, और उन्होंने गांधी जी के बारे में सुना था, तो ये गांधी जी के पास जाते हैं और इनके साथ वो जो हमारे देश के पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, वो भी थे उस टाइम पर साथ में, वो भी हमारे स्ट्रगल में शामिल थे और वो इसमें भी शामिल हुए थे। तो जब गांधी से बात करते हैं तो गांधी जी समय निकाल के कहाँ आते हैं, चंपारण आते हैं, और गांधी जी कहते हैं चलो ठीक है हमारा ट्रायल शुरू हो गया है। तो पहला जो एक्सपेरिमेंट है सत्याग्रह का कहाँ करते हैं, चंपारण में करते हैं। मतलब गांधी का जो इंडिया में पहला एक्सपेरिमेंट कहाँ था, तो ये चंपारण में था। तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि गांधी का जो पहला मूवमेंट था वो कहाँ था? तो चंपारण में हुआ था। अच्छा, चंपारण में किसानों की दिक्कत क्या थी? तो होता क्या था, आपने नील का नाम सुना होगा, इंडिगो जिसे हम बोलते हैं इंग्लिश में, इंडिगो। तो बेसिकली पहले कपड़े, आजकल क्या होता है, कपड़ों को डाई करने के लिए ना सिंथेटिक जो केमिकल से बनी हुई नील होती है वो आती है, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले नील की खेती हुआ करती थी, एक फ्लावर होता है उससे नील निकलती है, उससे जो है डाई करते थे हम कपड़ों को, है ना, जो सूती जो कपड़े होते थे उन्हें। अब दिक्कत क्या थी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत ये थी कि पहली दिक्कत एक नहीं थी, दिक्कत बहुत सारी थी। पहली दिक्कत ये थी कि किस यहाँ पर जो अंग्रेज थे ना, जो ब्रिटिशर्स थे, इन्होंने तीन कठिया सिस्टम को जो है लागू किया था कि सर ये तीन कठिया सिस्टम क्या होता है कि आपकी जो भी खेती है, टोटल जो आपकी बेसिकली जो लैंड है आपका, उसका जो आप बोल सकते हो थ्री ट्वेंटी पार्ट जो है उस पर जो आपको क्या करना पड़ेगा, उस पर जो आपको नील की खेती करनी पड़ेगी, इंडिगो। मतलब क्या हुआ इसका, तीन कठिया मतलब क्या होता है, सुनो, तीन कठिया मतलब होता है फिफ्टीन परसेंट। मतलब आपका अगर लैंड हंड्रेड हंड्रेड एकड़ है आपका लैंड, मान के चलो एक एग्जांपल दे रहा हूं, आपका लैंड हंड्रेड एकड़ है तो हंड्रेड में से आपको फिफ्टीन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट मतलब थ्री, थ्री बाई ट्वेंटी, मतलब आपको टोटल लैंड का मतलब हंड्रेड एकड़ है आपका, तो उसका थ्री ट्वेंटी पार्ट पे आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो है नील की खेती करनी पड़ेगी। मतलब अगर सौ बीघा जमीन है आप पर, सौ एकड़ जमीन है, तो पंद्रह एकड़ जमीन पर आपको क्या करना पड़ेगा, नील की जो है खेती करनी पड़ेगी, इंडिगो की खेती करनी पड़ेगी आपको। अब ये कैसे बात हुई, आपके मान, मान के चलो आपके पास सौ बीघा खेती है या फिर सौ एकड़ जमीन है आपके पास, और मैं आपको बोल रहा हूं कि आपको ना पंद्रह बीघा जमीन पे तो आपको तंबाकू या फिर टोबैको जो होती है उसकी खेती या फिर नील की खेती करनी ही करनी पड़ेगी। आप करोगे? अरे भैया खेत आपका है, आपकी मर्जी है यार, आप चाहे पंद्रह बीघा करो ना करो। अब यहाँ पे दिक्कत क्या, दिक्कत ये थी कि नील की जो खेती होती थी ना, जहां पे वो खेती हो रही है तो सॉइल की जो प्रोडक्टिविटी थी वो बहुत डिग्रेड हो जाती थी। मतलब अगर आप तीन से चार बार आपने खेती कर ली उस पर, तो सॉइल जो था ना दो से तीन साल के अंदर बिल्कुल लाइक वो बैरन हो जाया करता था, मतलब बंजर, मतलब वो जो जमीन थी वो किसी काम की नहीं रहती थी। पहली दिक्कत ये थी। दूसरी दिक्कत ये थी कि अगर किसानों ने उस पर खेती नहीं की, अगर मतलब पंद्रह परसेंट जो है मतलब थ्री ट्वेंटी पार्ट पे या फिर फिफ्टीन परसेंट पे खेती नहीं की तो क्या होगा, तो यहां पर जो उसे एक्स्ट्रा टैक्स, बहुत ज्यादा टैक्स पे करना पड़ेगा। और तीसरी दिक्कत क्या थी, चलो ठीक है खेती कर भी ली, एक बार को मान लिया चलो हमने खेती कर ली इंडिगो की, इंडिगो के जो दाम थे ना, जो मार्केट प्राइस था वो बहुत हाई था, लेकिन यहां पे किसानों को एक बिचौलिया हुआ करता था, मीडिएटर हुआ करता था, वो क्या करता था भाई, वो जो है किसानों से बहुत ही कम दाम पे इंडिगो खरीदता था और उसे महंगे दाम पर जो है बाजार में बेचता था। तो यहां पर एक दिक्कत, सारी दिक्कतें दिक्कतें थी ना, इन्हें प्राइस भी तो ढंग के नहीं मिल रहे थे। अरे भाई पैसा मिलता तो अच्छी बात थी, चलो पैसा तो आ रहा है कम से कम, इन्हें दाम भी बहुत कम मिला करते थे। तो इस वजह से जो यहां पर किसान जो थे काफी परेशान थे। किससे परेशान थे भाई, तो किसान जो थे यहां पर अंग्रेजों से बहुत ज्यादा परेशान थे, ठीक है ना। अच्छा, तो ये सारी जो चीजें थी, इन सारी दिक्कतों को देखा और फाइनली जो है गांधी जी आते हैं यहाँ पर, और गांधी जी एक पूरा सत्याग्रह मूवमेंट चलाते हैं। और फाइनली अगर मैं बात करूं ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि इतना ही दे रखा है आपकी बुक में। और फाइनली ये जो सत्याग्रह होता है ये काफी ज्यादा सक्सेसफुल रहता है। गांधी जी बहुत अच्छे से जो है सत्याग्रह कराते हैं। और यहाँ पर जो है, यहाँ पर क्या किया जाता है, यहाँ पर जो कोर्ट, जब कोर्ट जाता है केस, है ना, गांधी जी को ले लिया जाता है हिरासत में, जब कोर्ट में जाते हैं तो यहाँ पे जो कोर्ट में डिसीजन जो आता है बेसिकली पूरी कमेटी वगैरह बनाई जाती है, उसके बाद डिसीजन ये आता है कि मैंडेटरी नहीं होगा, आपकी मर्जी आप खेती करो ना मर्जी मत करो, मतलब ये मैंडेटरी नहीं होगा इंडिगो की खेती करना, ठीक है। तो पहला ये जो 1917 में सत्याग्रह हुआ ये कैसा रहता है, सक्सेसफुल रहता है। और जब ये सत्याग्रह सक्सेसफुल हुआ ना तो मतलब गांधी जी की पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। होता है ना कि आप जो, जो ये चीज है, है ना, बिना लड़े आपने, बिना डंडा उठाए, बिना बंदूक उठाए आपने एक जो है लड़ाई जीत ली, तो बहुत बड़ी बात होती है। तो सत्याग्रह का जो पहला एक्सपेरिमेंट था वो कामयाब हुआ, है ना, पहली लड़ाई। अच्छा, अब बात कर लेते हैं दूसरी लड़ाई के बारे में। दूसरी लड़ाई क्या हुई, क्योंकि गांधी जी की जो पॉपुलैरिटी थी, पॉपुलैरिटी जो है बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। तो पॉपुलैरिटी जब ज्यादा बढ़ गई थी तो अलग-अलग जगह से जो है रिक्वेस्ट आने लगी कि आप हमारे यहाँ पे आओ, आप हमारे यहाँ पे आओ। तो ऐसे ही जो है यहाँ पर हम बात कर लेते हैं खेड़ा की। अच्छा, खेड़ा क्या है, खेड़ा भी एक डिस्ट्रिक्ट है। ये कहां पर है, तो ये गुजरात में है, है ना, गुजरात में खेड़ा नाम की डिस्ट्रिक्ट थी। और यहाँ पे 1918 में क्या हुआ था, खेड़ा आंदोलन हुआ था। अच्छा, खेड़ा जो मूवमेंट था, पीजेंट का मूवमेंट था, किसानों का भी था, ये भी किसान का था और ये भी किसान का था, किसानों का मूवमेंट था। और यहां पर हुआ क्या था, तो याद करो थोड़ा सा, मैंने क्या बताया था, उस टाइम पर वर्ल्ड वॉर चल रहा था, वर्ल्ड वॉर वन। और वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पर क्या था, यहां पर चीजों के प्राइसेस तो बढ़ गए थे ऑलरेडी, और एक इन्फ्लुएंजा नाम की बीमारी फैल गई थी, और एक बीमारी और फैली थी इधर साइड के एरिया में। तो यहाँ पर प्लेग जो होता है ना, प्लेग बीमारी होती है, फैल जाती है। प्लेग बीमारी जो है वो फैल गई थी, चूहे से होती है शायद, चूहे वगैरह जो होते हैं उनसे होती है। प्लेग बीमारी जो होती है ये भी काइंड ऑफ एक एपिडेमिक की तरह होता है, और ये फैल गई थी। और जब प्लेग फैला तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर जो लोग थे ना वो काफी डर गए थे, क्योंकि उस टाइम पर इसका कोई इलाज नहीं था, और जब इलाज नहीं था लोग मर रहे थे, तो यहां पर बहुत सारी दिक्कतें थी। ऊपर से क्या हुआ, ऊपर से इन्होंने क्या किया, इन्होंने अंग्रेजों ने टैक्स बढ़ा दिया। वही है ना, गरीबी में आटा गीला, तो भाई तो वही है कि भाई यहां पर क्या हुआ, यहां पर जो है प्राइसेस बढ़ गए, प्राइसेस बढ़े हुए थे ऑलरेडी, ऊपर से तुम्हें टैक्स भी बढ़ा दिया। अब किसान जो है बेचारे उनके पास, और हाँ ऊपर से मैंने बताया था आपको क्रॉप फेलियर हुआ था, फसल जो है बर्बाद हुई थी, पूरे देश में सूखा पड़ा था, फेमाइन की सिचुएशन थी, खाने को था नहीं, और ऐसे में जो है तुमसे कोई पैसे मांगे टैक्स के, तुम दे दोगे, तुम्हें तो गुस्सा आएगा ना, ऑब्वियसली बात है। तो यहां पर ऊपर से 23% जो है टैक्स बढ़ा दिए, तो लोग बहुत नाराज थे। तो इसी का जो विरोध करने के लिए क्या आए थे, इसी का विरोध करने जो है यहाँ पर गांधी जी आए। और गांधी जी जब आए तो यहाँ पर क्या होता है बेसिकली ये जो मूवमेंट होता है ये भी काफी सक्सेसफुल रहता है, ठीक है, ये भी सक्सेसफुल हो जाता है, है ना। यहाँ पर इन्हें जो सरदार वल्लभ भाई पटेल है वो मिले थे, सरदार की उपाधि भी गांधी ने दी थी उन्हें, और बारदोली सत्याग्रह जो हुआ था उसमें भी जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ही उसका नेतृत्व किया था, ठीक है ना, वो भी इसी से रिलेटेड था, टैक्स से रिलेटेड, तो वो खैर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये भी क्या हुआ, ये भी जो है यहाँ पर बेसिकली आप बोल सकते हो कि यहाँ पर ये जो सत्याग्रह होता है वो सक्सेसफुल रहता है, ठीक है। चलिए अब तीसरे की बात कर लेते हैं। तीसरा था यार वर्कर्स की स्ट्राइक। अब यहां पर ना कोई ब्रिटिशर्स का रोल नहीं था, इधर और इधर यहां पर ब्रिटिशर्स थे, लेकिन यहां की हम बात करें जो अहमदाबाद मिल स्ट्राइक हुई थी 1918 में, अब यहां पर ब्रिटिशर्स नहीं थे, यहां पर बेसिकली जो हमारे इंडियन बिजनेसमैन हैं, है ना, जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, ये थे, ठीक है। अब यहां पर दिक्कत क्या थी, अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो गुजरात जो था वहां पर खेड़ा आंदोलन हुआ था, और खेड़ा आंदोलन जब हुआ था तो यहाँ पर क्या हुआ था बेसिकली, यहाँ पर मैंने बताया आपको क्रॉप फेलियर हुआ था, प्लस यहाँ पर प्लेग बीमारी फैल गई थी। और जब प्लेग बीमारी स्प्रेड हो रही थी उस टाइम पर, तो यहाँ पर जो लोग थे ना वो भाग गए थे डर की वजह से, मतलब कोई काम नहीं करना चाहता था। जैसे जो भी वर्कर्स वगैरह जो थे वो अपने घर को चले गए थे कि भाई जान प्यारी है ना, जान नहीं रहेगी तो काम कैसे करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हुआ क्या, यहाँ पर ना लालच दिया गया। लालच मतलब कि अगर तुम रुक के यहाँ पे काम करोगे तो आपको प्लेग बोनस दिया जाएगा, मतलब आप अपनी जान को रिस्क में डाल रहे हो, है ना, तो आपको एक्स्ट्रा पैसे तो दिए जाएँगे, ऑब्वियस सी बात है। तो इसे एक नाम दे दिया गया प्लेग बोनस। तो यहाँ पर प्लेग बोनस जो, जो लोग, जो वर्कर जो थे बहुत ज्यादा गरीब थे, जिन्हें पैसे की बहुत ज्यादा जरूरत थी, तो उन्हें ना प्लेग बोनस दिया जाता था। प्लेग बोनस है ना, जो प्लेग बोनस दिया जाता था वो कौन देते थे, इंडस्ट्रियलिस्ट देते थे। अब हुआ क्या, अब 1918 के बाद क्या हुआ, 1918 में जो है ये बीमारी जो है खत्म हो जाती है, नॉर्मल हो जाती है सारी चीजें। जब नॉर्मल हो जाती है तो यहाँ पर क्या होता है, प्लेग बोनस हटा दिया जाता है। अब एक बात बताओ, यहाँ पर हटाने का लॉजिक क्या था, महँगाई इतनी बढ़ चुकी है और आपने जो प्लेग बोनस दिया था वो हटा दिया आपने, तो सैलरी तो आधी हो गई उनकी, क्योंकि प्लेग बोनस बहुत अच्छा खासा दुगना दे रहे थे, अच्छा खासा दे रहे थे, फोर्टी फिफ्टी परसेंट इंक्रीज था इनकी सैलरी में। अब इनकी डिमांड ये थी कि इनकी डिमांड क्या थी, जो वर्कर्स थे इनकी डिमांड थी कि फिफ्टी परसेंट कम से कम जो है फिफ्टी परसेंट जो है इंक्रीज किया जाए। क्या इंक्रीज कर दिया जाए, इनकी सैलरी में, क्योंकि आपने प्लेग बोनस तो हटा दिया, तो यहाँ पर हमारे जो सैलरी है उसको फिफ्टी परसेंट इंक्रीज इंक्रीज कर दिया जाए। तो इसी वजह से जो स्ट्राइक हुई थी। और यहाँ पर याद रखना, गांधी ने पहली भूख हड़ताल भी की थी, है ना, जो हंगर स्ट्राइक जो होती है सबसे पहले गांधी ने यहीं पे की थी। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे पहले जो हंगर, हंगर स्ट्राइक जो थी वो गांधी ने कहां की थी, तो इसी मूवमेंट में की थी, इसी स्ट्राइक में की थी। अच्छा, जब गांधी जी आते हैं तो गांधी जी जो है यहाँ पर क्या करते हैं, नेगोशिएट करते हैं, बेसिकली कोर्ट में भी केस जाता है और यहाँ पर पूरी जो है दलीलें दी जाती हैं। और फाइनली जो है गांधी कहते हैं ना तेरा ना मेरा, क्योंकि जो आ, मिल मालिक था वो कह रहा था हम बीस परसेंट इंक्रीज करेंगे, तो यहाँ तेरा ना मेरा थर्टी परसेंट पे जो है थर्टी थर्टी फाइव परसेंट पे जो है यहाँ पर आप बोल सकते हो, यहाँ पर थोड़ा सा क्या करते हैं वो मध्यस्थता करवाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, यहाँ पर जो है ये मैटर भी सॉर्टेड हो जाता है। और एक बात आपको जान के बहुत हैरानी हैरान करेगी कि यहाँ पर जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, इनकी जो बहन थी अनसुईया, बहन नाम था इनका अनसुईया, है ना, तो इन्होंने भी जो है गांधी का सपोर्ट किया था, इन्होंने भी गांधी जी का सपोर्ट किया था, इन्होंने भी वर्कर्स का सपोर्ट किया था। उनकी सगी बहन थी, सोच के देखो, मतलब बहुत बड़ी बात हो जाती है, है ना। तो कहीं ना कहीं जो है गांधी को लोग सपोर्ट करते थे। अब क्या हुआ, आपने तीनों में देखा कि तीनों में जो है गांधी की एकदम शानदार जीत हुई है और यहाँ पर गांधी जी ने जो है एक डंडा भी नहीं उठाया, है ना, पूरा जो है हिंसा का इस्तेमाल बिल्कुल भी देखने को नहीं मिला यहाँ पर, अहिंसा, है ना, अहिंसा परो धर्म, है ना, अहिंसा परो, तो यहाँ पर यहाँ पर गांधी ने अहिंसा की धर्म पर, अहिंसा की दम, दम पर जो है यहाँ पर तीनों की तीनों जो सत्याग्रह थे वो सक्सेसफुल रहते हैं। अब जब हुआ क्या, अब यहाँ पर गांधी के मतलब गांधी हीरो बन चुके थे। होता है ना कि तुम्हारे ग्रुप में कोई ऐसी चीज हुई नहीं है जो किसी ने की नहीं है और कोई बंदा कर देता है तो आप हीरो बना देते हो उसे। वो होता है ना, आप देखते हो, मैंने पहले स्कूल में बहुत हुआ करता था कि टेंथ में कोई बहुत ही खतरनाक टीचर होता है, उससे कोई आर्ग्यूमेंट नहीं करता और कोई एक ऐसा दिलेर बच्चा आता है वो उनसे आर्ग्यूमेंट कर, आर्ग्यूमेंट कर देता है, है ना, तो बाकी बच्चों की नजर में वो हीरो बन जाता है, है ना। तो काइंड ऑफ ऐसे कुछ हुआ था। तो यहाँ पर जो गांधी जी जो थे ना, ये हीरो बन चुके थे अब तक, है ना। अब जब हीरो बन गए तो अंग्रेज अंग्रेज लोग ये तक तक वहाँ बैठे हुए थे, मतलब देखे हुए थे। थोड़ा इमेजिन करो, अंग्रेज जो है ये सब देख रहे थे, वो एक पहले सीरियल्स वगैरह आते थे ना, वो एक चुड़ैल होती थी, वो पूरा देखती रहती थी कहाँ जा रहे हैं उसके दुश्मन। तो गांधी जो है वो सब कुछ कर रहे थे, गांधी हीरो बन गए थे और ये सब जो है तकतकी बांधे जो अंग्रेज बैठ के देख रहे थे। और उस टाइम पर एक बात और थी, उस टाइम पर नेशनलिस्ट मूवमेंट बहुत ज्यादा पीक पे थे, क्योंकि उस टाइम पर वर्ल्ड वॉर वन था, चल रहा था और इंडिया में हालत बहुत खराब थी, खस्ता हालत थी, तो इंडिया के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था, है ना। तो यहाँ पर नेशनलिस्ट मूवमेंट बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। और उसी बीच में क्या था, उसी बीच गांधी जी आ गए थे, तो यहाँ पर अंग्रेज सरकार जो होती है ना थोड़ी सी डर जाती है, थोड़ा सा आप बोल सकते हो, थोड़ा सा होता है ना कि इनसिक्योर फील करती है, है ना। और जब इनसिक्योर फील करती है तो यहाँ पर एक एक्ट पास कर देती है, इसका नाम होता है रॉलेट एक्ट, है ना, रॉलेट एक्ट। अच्छा, रॉलेट एक्ट की बात करूं, 1919 में पास हुआ ये एक्ट था। अब बेसिकली इस एक्ट में था क्या, अब सोच के देखना, अगर आप पे शक, शक के बेसिस पे, मतलब आप पे शक है, बस शक के बेसिस पे अगर आप किसी भी नेशनलिस्ट मूवमेंट में या किसी नेशनलिस्ट एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो तो आपको उठा के जो है जेल में डाल दिया जाएगा, और एक लाइक अनसर्टेन टाइम पीरियड के लिए, वैसे दो साल बोला गया था, वैसे अनसर्टेन टाइम पीरियड के लिए जो है यहाँ पर आपको जेल में डाल दिया जाएगा। तो जब ये रॉलेट एक्ट पास हुआ तो देखा गया यहाँ पर करीबन एक से एक लाख से ऊपर जो लोग हैं वो जेल में चले जाते हैं, है ना, सिर्फ शक के बेसिस पे। अब यहाँ पर अंग्रेज जो थे वो जानवरों की तरह ट्रीट कर रहे थे। अब शक के बेसिस पे मतलब इसकी डेफिनेशन क्या हुई, कोई डेफिनेशन हुई कि अगर मानी चलो मैं जा रहा हूं रास्ते में और कोई भी मूवमेंट हो रहा है, मैंने देख भी लिया और किसी ने मेरे को देख लिया, मेरे को उठा के धर लिया जाएगा। तो यहाँ पर देखा गया गांधी जी ने जो इसका ना बहुत विरोध किया। गांधी ने बोला कि ये क्या बात हुई, है ना, ये क्या बात है, इसमें कोई सेंस भी है, does it make any sense कि तुम किसी को, किसी को भी शक के बेसिस पे जो है गिरफ्तार करके उसे एक अनिश्चित समय के लिए, एक अनसर्टेन टाइम पीरियड के लिए जो आप जेल में डाल दोगे। तो यहाँ पर गांधी ने इसे काला, काला एक्ट, काला कानून बोला, ब्लैक एक्ट बोला इसे, है ना। तो इसी के लिए क्या हुआ भाई, तो हाँ यह याद रखना कि किसने पास किया था, तो ये इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो भाई जहाँ पर काइंड ऑफ जो लॉ मेकर्स थे ना, उन्हें हम बोले जाता है लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर किसको बोलते हैं, जो कानून बनाते हैं, जो लॉ बनाते हैं। तो जो इंपीरियल मतलब जो हमारी इंडिया की नहीं थी, बाहर की, मतलब ब्रिटिशर्स, तो इनकी जो लेजिस्लेचर थी इसने कानून बना दिया कि कानून क्या बनाया कि यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हम किसी को भी जो है गिरफ्तार कर लेंगे अगर हमें ऐसा शक होता है कि ये किसी भी नेशनलिस्ट एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, ठीक है ना। अब जो है गांधी जी जो है बहुत नाराज हो गए। अब गांधी जी नाराज हो गए, अब हुआ क्या यहाँ पर, तो यहाँ पर ये ना government was given immense power to suppress political activity. तो यहाँ पर आप बोल सकते हो कि यहाँ पर गवर्नमेंट जो थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी, उसने एक अनलिमिटेड पावर दे दी थी, है ना, पॉलिटिकल एक्टिविटीज को सप्रेस करने की, ठीक है। तो यहाँ पर पहली चीज ये हुई। अब जब गांधी को पता चला तो गांधी ने क्या लॉन्च कर दिया, तो गांधी जी ने यहाँ पर रॉलेट सत्याग्रह जो है लॉन्च कर दिया। 6 अप्रैल 1919 को यहाँ पर नेशन वाइड मूवमेंट की जो यहाँ पर डिक्लेरेशन कर दी और यहाँ पर काइंड ऑफ ऐसे बोला जाता है रॉलेट सत्याग्रह। ये शुरू किसने किया, गांधी जी ने, 6 अप्रैल 1990। अब यहाँ पर थोड़ा सा कहानी जोड़ के रखना, ठीक है। ये सब चल रहा था और एक तरफ एक चीज और चल रही थी, है ना, एक, एक क्या चल रहा था भाई, हाँ ये जो सत्याग्रह की बात करूँ मैं, तो इस सत्याग्रह में क्या हुआ, तो people came out in support of it, है ना, शॉप्स क्लोज हो गई, फैक्ट्री वर्कर्स ने स्ट्राइक कर दी, तो बहुत सारी चीजें हो गई।
ये सब चल ही रहा था रॉलेट सत्याग्रह में। एक चीज हो जाती है जलियांवाला बाग, है ना। जलियांवाला बाग कब हुआ था भाई ये? तो ये, ये भी 1919 में हुआ था, है ना, 1919। इसकी डेट याद रखना थर्टींथ ऑफ अप्रैल। अच्छा, बात करूं मैं जलियांवाला बाग है कहां पर, तो ये अमृतसर में है। अमृतसर कहां पर है? पंजाब में। तो पंजाब के अमृतसर, अ, जो डिस्ट्रिक्ट है यहां पर जलियांवाला बाग एक जगह का नाम है। 13 अप्रैल था उस दिन, अ, बैसाखी का दिन था, और लोग जो है शांतिपूर्ण तरीके से जो है प्रोटेस्ट कर रहे थे। और प्रोटेस्ट किस चीज का कर रहे थे? क्योंकि इससे पहले 10 अप्रैल को या फिर 11 अप्रैल को, शायद डेट याद कर लेना, डेट मैं थोड़ा भूल जाता हूं, 10 या 11 अप्रैल को बहुत बड़ा प्रोटेस्ट हुआ था, जिसमें दो बहुत बड़े बड़े जो लीडर्स थे, सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल सिंह, इनको जो है गिरफ्तार कर लिया गया था। और इस वजह से जो है प्रोटेस्ट हो रहा था, और यहां पर साथ ही साथ रॉलेट एक्ट के लिए भी जो है प्रोटेस्ट हो रहा था। अब क्योंकि, अ, सिचुएशन क्या थी, क्योंकि जब वो जो, जब गिरफ्तारी हुई थी इन दोनों की, तो वहां पर मार्शल लॉ लगा दिया गया था। और मार्शल लॉ जानते हो ना क्या होता है? मार्शल लॉ में बेसिकली क्या होता है कि आप साथ घूम नहीं सकते, आप साथ मीटिंग्स नहीं कर सकते, है ना। वहां पर पूरा का पूरा जो, अ, अ, वहां पे जो लॉ है वो किसके हाथ में आ जाता है? लॉ एंड ऑर्डर, अ, वहां पे मिलिट्री के हाथ में आ जाता है लॉ एंड ऑर्डर। और यहां पर जो लॉ एंड ऑर्डर का जो लीडर था, इंचार्ज था, उसे वो था जनरल डायर। और जनरल डायर को जो ऑर्डर दिए जाते हैं कि इन पर जो है गोली चला दो, मतलब ओपन फायर। अब भाई यहां पर जो है बहुत हजारों के लो-, अ, तादाद में जो लोग थे जो प्रोटेस्ट कर रहे थे शांतिपूर्ण तरीके से, कोई भी मतलब ऐसा नहीं था हु अल्लाह नहीं कर रहे थे लोग। यहां पर होता क्या है, यहां पर होता यह है कि इतना बड़ा बाग होता है ये, और दिक्कत क्या थी, इसका जो एंट्री था और जो एग्जिट था एक ही था, मतलब ऐसा नहीं था एंट्री अलग है एग्जिट अलग है, एक ही एंट्री थी, एंट्री भी एक ही जगह से होती थी और एग्जिट भी एक ही जगह से होता था। और जहां से एंट्री होती थी, है ना, इसके अंदर क्या आ जाता है, इसके अंदर ब्रिट-, ब्रिटिशर्स घुस आते हैं, इनके जो सोल्जर्स होते हैं, और यहाँ पे जो है ब्लॉक कर दिया जाता है, रास्ता बंद कर दिया जाता है, और खुले में जितने भी ओपन फायर कर दिया जाता है, जिसमें बड़े बूढ़े बच्चे, है ना, सब लोग थे। और उसमें जो है करीबन ऐसा बोला जाता है, वैसे एनसीईआरटी में 300-400 लोगों की मौत हुई है ऐसा लिखा हुआ है, लेकिन गलत है ये, 1500 से ज्यादा लोग, 1500 से 2000 के बीच में जो लोग हैं मारे गए थे इसमें। सोच के देखो, ओपन फायर, मतलब ये तो बहुत गंद, बहुत ज्यादा बुरा हुआ था बेसिकली, है ना। तो जब ये हो जाता है तो इससे पूरा देश जो है ना काफी ज्यादा मतलब हैरान हो जाता है इस चीज से, होता है ना एक, एक धक्का लग जाता है एक, है ना, एक आप शॉक में आ जाते हो, पूरा जो नेशन था वो शॉक में था कि ये क्या हो गया भाई, ये क्या कर दिया इन लोगों ने। अब यहां पर क्या हुआ भाई, अब यहां पर गांधी भी काफी नाराज थे, है ना। तो यहां पर बहुत सारे जो लोग थे अपने टाइटल्स को वापस करने लगे, है ना। नाइटहुड का अवार्ड जैसे मिला था, नाइटहुड का टाइटल जो था रविन्द्रनाथ टैगोर को उन्होंने रिटर्न कर दिया, है ना। तो यहां पर बेसिकली अलग-अलग लोग जो थे वो अलग-अलग एक्टिविटी करने लगे। अब गांधी ने बोला कि अब ना हमें किसकी जरूरत है, एक नेशन वाइड मूवमेंट की जरूरत है, नेशन वाइड मूवमेंट की जरूरत है। क्योंकि रॉलेट एक्ट की हम बात करें, रॉलेट सत्याग्रह जो था वो सिर्फ जो है शहरों तक ही सीमित था, उसकी जो लिमिटेशन थी सिर्फ सिटीज तक थी। गांधी जी ने कहा कि यार अगर हमें पूरे देश को आजादी दिलवानी है तो हमें जो है पूरा नेशन वाइड जो एक सत्याग्रह है वो लॉन्च करना पड़ेगा, ऐसे काम नहीं चलेगा यार। और इसमें सबसे बड़ी बात क्या है, इसमें हमें हर तबके का इंसान, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुस्लिम हो, स्पेशली हिंदू और मुस्लिम, इनकी यूनिटी होना बहुत जरूरी है। और क्योंकि उस टाइम पर जो 90% पॉपुलेशन थी वो कंट्री साइड में थी, मतलब जो गांव वाले एरिया है वहां पर थी। तो जब तक मूवमेंट जो है यहां तक नहीं पहुंचेगा ना, तब तक ये हम अंग्रेजों से छुटकारा नहीं पा सकते। तो हमें एक ऐसा मूवमेंट लॉन्च कर, लॉन्च करना है जो नेशन वाइड हो, देशव्यापी हो, पूरे देश में जो है कोने कोने तक जो है लोग इस मूवमेंट में शामिल हो या फिर इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट करें, ठीक है ना। तो यहाँ तक आई होप आपको कहानी जो है समझ में आई होगी। हमारी कहानी कहाँ तक पहुँची है, तो हमारी कहानी 1919 तक पहुँची है, जहाँ पर हम वर्ल्ड वॉर वन भी हो चुका है, जहाँ पर आप बोल सकते हो ये जो तीनों जो सत्याग्रह है वो हो चुके हैं, और यहाँ तक जो है हमारा जो जलियांवाला बाग कांड है ये भी हो चुका है, और यहाँ पर रॉलेट एक्ट भी पास हो चुका है। थोड़ा सा चीजों को कनेक्ट करते रहना, अलग अलग नहीं देखना है। अब क्या हुआ सुनो, कहानी ऐसी आगे घूमेगी हमारी और जो हम कहानी को कनेक्ट करते ही चलेंगे, ठीक है। अब यहां पर हुआ क्या सुनो, यहां पर हुआ क्या, एक पैरेलली चीज और चल रही थी। क्या चल रही थी, क्या चल रही थी भाई पैरेलली? होता है ना कि जैसे आप कोई भी मूवी देखते हो तो पैरेलली दो तीन स्टोरी चलती रहती है, ठीक है। आपने वेब सीरीज वगैरह देखी होंगी या मूवीज वगैरह देखी होंगी, तो स्टोरीज पैरेलली चलती रहती है। तो पैरेलली एक चीज और हो रही थी, खिलाफत मूवमेंट। खिलाफत मूवमेंट क्या था, तो देखो जैसे मैंने बोला कि 1914 से 1918 तक क्या चला, थोड़ा सा याद करो, वर्ल्ड वॉर चला, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में होता क्या है कि जीतता कौन है, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में सेंट्रल पावर हार जाती है और एलाइज पावर जीत जाती है। और सेंट्रल पावर का ही एक देश था, मैंने बताया था टर्की, जिसे हम ऑटोमन एम्पायर भी बोलते थे। इनमें क्या था, इनमें खलीफा था, और जो टर्की का जो खलीफा था उसके पास दो पोजीशंस थी, एक तो वो राजा भी था टर्की का और दूसरा वो खलीफा भी था। कि भैया ये खलीफा क्या होता है, खलीफा का मतलब होता है, देखो हर एक रिलीजन में क्या होते हैं, इनके धर्मगुरु होते हैं, रिलीजियस जो जिन्हें रिलीजियस नॉलेज बहुत ज्यादा होती है। जैसे हम बात करें बुद्धिज्म में, बुद्धिज्म में क्या होता है, दलाई लामा होते हैं, है ना। क्रिश्चियनिटी की हम बात करें, इसमें कौन होता है, पोप होते हैं, पोप इनके जो रिलीजियस लीडर होते हैं जो रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब पूरे दुनिया में जितने भी क्रिश्चियंस हैं उनको रिप्रेजेंट कौन करेगा, उनका जो धर्मगुरु है पोप। तो वैसे अगर हम मुसलमानों की बात करें, मुस्लिम्स की हम बात करें, तो मुस्लिम्स में इन्हें कौन रिप्रेजेंट करता है, तो खलीफा, इन्हें खलीफा बोलते हैं बेसिकली, है ना। तो इनके सबसे बड़े धर्मगुरु जो होते हैं उन्हें खलीफा बोला जाता है। अब क्योंकि यहां पर क्या हुआ, यहां पर जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ और यहां पर टर्की हार जाता है, और ऐसा सुनने में आया, ऐसा रूमर्स उड़ रहे थे कि भाई यहां पर क्या हुआ है, यहां पर हुआ यह है कि ये जो खलीफा है इनके, इन्हें इनकी पोजीशन से हटा दिया गया है और इन पे जो है बहुत ही हार्श ट्रीटी जो है लगाई गई है, बहुत ही हार्श संधि, जो संधि होती है, संधि ट्रीटी होती है, जैसे आप युद्ध हार जाते हो, जीत जाते हो, तो एक ट्रीटी होती है, एग्रीमेंट होता है। तो यहां पर जो एक बहुत ही हार्श ट्रीटी जो है वो इन पे लगाई गई है। तो जब यह पता चला पूरी दुनिया में, तो अलग अलग दुनिया के हिस्सों में जो प्रोटेस्ट हो रहे थे, जहां जहां मुस्लिम्स हैं, तो कंप्लीटली रिलीजियस था पूरा ये जो मैटर था। अब क्योंकि इंडिया में भी उस टाइम पे मुस्लिम्स बहुत थे, तो इंडिया में जो मुस्लिम्स थे इनके सेंटिमेंट्स भी हर्ट हुए थे, और इन्होंने सोचा कि हमें भी कोई ऐसा मूवमेंट जो है वो स्टार्ट करना चाहिए, है ना। तो यहां पे साथ के साथ एक चीज और हुई कि यहां पर खिलाफत मूवमेंट जो है वो शुरू हुआ, है ना। और आप देखोगे कि फाइनली क्या होता है, ये जो खिलाफत वाली पोजीशन होती है इसे ही हटा दिया जाता है, ठीक है ना। वो अलग कहानी है, बट इतना समझो कि अभी तक जो हमारी कहानी जो है यहां तक पहुंच चुकी है, ठीक है ना। चलिए, है ना। तो यहां पर एक बात याद रखो कि देखो खिलाफत कमेटी जो थी ये बुलाई गई थी, खिलाफत कमेटी कहां बुलाई गई थी, ये बॉम्बे में, है ना। और एक क्वेश्चन और आ सकता है कि किसने शुरू किया था, मतलब होता है ना कि हर हर एक जो मूवमेंट होता है तो उसे कोई ना कोई शुरू करता है, उसकी किसी, उसके हाथ में मतलब किसी ना किसी के हाथ में उसकी लीडरशिप होती है। तो इसकी लीडरशिप किसने की थी? तो यहाँ पर जो अली ब्रदर्स जो थे, जिसका नाम था मोहम्मद अली और शौकत अली, तो इनका नाम जो है याद रखना, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर क्या हुआ भाई, ये पॉइंट मैंने ऑलरेडी क्लियर कर दिया, आप पढ़ सकते हो। वैसा हट जाता हूँ मैं, आपको अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो, ठीक है ना। इसका भी ले लो, इसका भी ले लो, इसका भी ले सकते हो आप अगर लेना है तो। वैसे ठीक है, मतलब आपको ही फायदा होगा इससे तो, ठीक है ना, ठीक है। चलिए तो भाई आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। चलिए तो भाई यहाँ पर खिलाफत, ये हिंदी में लिख दिया, कोई बात नहीं, इंग्लिश में लिख देना, वो एक्चुअली मैं यूज टू हो गया हूँ हिंदी का, है ना, काफी टाइम से इंग्लिश में पढ़ाया नहीं है मैंने, कोई बात नहीं, है ना। तो यहाँ पर खिलाफत आंदोलन जब हुआ, खिलाफत मूवमेंट जो हुआ, लिख लेना इंग्लिश में, कोई बात नहीं, आप इतनी तो हिंदी आती होगी यार आपको, ठीक है, इंडिया में ही रह रहे हो। चलिए तो यहाँ पर ये हो गया, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पर क्या हुआ भाई, अब गांधी ने ना दिमाग लगाया, गांधी ने क्या दिमाग लगाया कि एक काम करते हैं ना, क्योंकि इस मूवमेंट को हमें नेशन वाइड फैलाना है, नेशन वाइड कब तक नहीं फैल सकते जब तक मुस्लिमों का साथ नहीं है। तो एक काम करते हैं ना, क्यों ना हम खिलाफत मूवमेंट और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट इन दोनों को जो है साथ में जोड़ लें। अब आप कहोगे सर ये नॉन कोऑपरेशन एकदम से बीच में कहां से आ गया, तो बेटा उसी की तो हम बात करने वाले थे। अब थोड़ा सा ना पकड़ के रखना स्टोरी को। अब तक क्या है हमारी स्टोरी में जो है खिलाफत मूवमेंट चल रहा है, पैरेलली चल रहा है, ठीक है। अब जो है यहां पर क्या आने वाला है, अब यहां पर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आने वाला है। अब सुनो, यहां पर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कब आया था, तो ये 1920 तक आया था। तो फाइनली हम 1920 तक पहुंच चुके हैं। 1915 से हमने अपनी जर्नी, इस चैप्टर की जर्नी शुरू की थी और 1920 तक पहुंच चुके हैं। अब थोड़ा सा पकड़ के रखना है खिलाफत मूवमेंट को, ठीक है। ये वाली जो है ना तीसरा पॉइंट, ये अभी मैं आपको बताऊंगा, मैं अभी आपको बताऊंगा ये पॉइंट का मतलब, ठीक है। अभी होल्ड करके रखो इस पॉइंट को, ठीक है। चलिए तो देखो खिलाफत नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की हम बात करूं तो देखो जब गांधी ने 1909 में 1909 में एक बुक लिखी थी, इसका नाम था हिंद स्वराज। और हिंद स्वराज में इन्होंने बेसिकली पूरा लिखा था किसके बारे में कि ये जो हम अंग्रेज जो है ना, ये बेसिकली जो हमारा कॉलोनाइजेशन है ना, इसके बारे में गांधी ने इस हिंद स्वराज में लिखा था। और गांधी ने उसमें बहुत ही परफेक्ट बात बोली थी कि हम अंग्रेजों के गुलाम क्यों हैं, क्योंकि हम अंग्रेजों को ना कोऑपरेट कर रहे हैं, हम कोऑपरेशन प्रोवाइड कर रहे हैं उन्हें। और जहां पर हमने उन्हें नॉन कोऑपरेट करना शुरू कर दिया, उन्हें कोऑपरेट नहीं किया, तो ये सरकार खत्म है बिल्कुल। ये जो अंग्रेजी सरकार जो है ना, ये ब्रिटिशर्स जो है, ये भाग जाएंगे, फिर ये काम नहीं करेंगे। अब तक क्यों काम कर रहे हैं? क्योंकि हम ही लोग जो है क्या कर रहे हैं, इनका कोऑपरेशन कर रहे हैं, इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये बात जो है गांधी ने किसमें बोली थी, ये बात गांधी ने हिंद स्वराज में बोली। तो कहीं ना कहीं उन्होंने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का भी जिक्र किया है इसमें। तो गांधी ने क्या बोला कि आप सही समय आ गया है, सही टाइम है, it is the right time to start non cooperation movement. Non cooperation नाम से लग रहा है ना कि यहां पर हमें क्या नहीं करना, यहां पे अंग्रेजों का जो है कोऑपरेशन नहीं करना, हमें बिल्कुल भी जो है अंग्रेजों का कोऑपरेशन नहीं करना। तो ये जो स्टार्ट कब हुआ था, 1920 में हुआ था, ठीक है। अब यहां पे क्या हुआ सुनो, अब यहां पर आ जाओ। देखो अब गांधी ने सोचा कि देखो एक तरफ खिलाफत मूवमेंट चल रहा है तो हमें हमें मुस्लिमों का सपोर्ट चाहिए, और उसके लिए क्या हुआ, उसके लिए जो है यहां पर एक सेशन होता है कैलकाटा सेशन। ये कांग्रेस का सेशन हुआ करते थे, कैलकाटा सेशन। अच्छा ये क्या है भाई, तो कांग्रेस मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले, मैंने बताया था कांग्रेस के बारे में, 1985 में स्टैब्लिश हुई थी और कहीं ना कहीं इंडिया के लोगों को ही रिप्रेजेंट करती थी।
और बेसिकली अगर मैं बात करूं कांग्रेस की, इसके बनाने का रीजन ही यही था कि कहीं ना कहीं देश के लोगों को रिप्रेजेंट करेगी और उनके उनकी बातें जो है वो अंग्रेजों तक पहुंचाएगी। इसका मेन इनिशियली जो है ये मेन मकसद यही था। फिर बाद में पूरी बहुत बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रूप में, इंडिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के रूप में होकर उभरती है, आज के टाइम पर भी है, है ना। बाकी इसका लीडर तो <laughs> चलो कोई बात नहीं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो हम इसकी अगर बात करें तो कलकत्ता सेशन होता है कांग्रेस का, और कलकत्ता सेशन में यहां पर क्या होता है, यहां पर प्रपोजल दिया जाता है। किस चीज का प्रपोजल दिया जाता है कि यहां पर गांधी जी भी आते हैं सेशन में और यहां पर प्रपोजल देते हैं नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का, और प्लस ये बोलते हैं कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट शुरू करेंगे और हम इसे जो है खिलाफत मूवमेंट में जो है मर्ज कर देंगे। मतलब हम नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और खिलाफत मूवमेंट को जो है मर्ज करके जो है एक बहुत ही बड़ा जो है मूवमेंट निकालेंगे। यहां पर याद रखना, यहां पर कंफ्यूज मत होना, कलकत्ता सेशन में सिर्फ क्या किया गया, यहां पर प्रपोजल दिया गया है, एक्सेप्ट नहीं हुआ। समझ में आया? वो एक्सेप्ट कब होगा? तो नागपुर सेशन में जो है एक्सेप्ट होगा। तो याद रखना, कंफ्यूज हो जाते हो कि यहां पर ये जो कलकत्ता सेशन में क्या हुआ था, बेसिकली यहां पर प्रपोजल दिया था गांधी जी ने, है ना, गांधी ने कन्विंस किया था। और यहां पर नागपुर सेशन जो होता है 1920 में, तो उसमें जो है यहां पर पूरा का पूरा एक्सेप्ट कर लिया जाता है और स्टार्ट कर दिया जाता है। तो याद रखना, इसमें कंफ्यूज मत होना, ठीक है ना। तो यहां पर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और खिलाफत को जोड़ने की बात हुई। अब आ जाओ यहां पर फिर से, ठीक है। तो the British rules was established in India because the people of the India cooperate with the with them, ठीक है। हाँ, अब यहां पे थोड़ा सा ये डेट याद रखना, ठीक है, दिसंबर 1920। दिसंबर 1920 में क्या होता है, नागपुर सेशन होता है और फाइनली यहां पर जो है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को जो है एडॉप्ट कर लिया जाता है, जिसमें खिलाफत को भी जो है यहां पर ऐड कर लिया जाता है। अब यहां पर हिंदू और मुस्लिम दोनों एक ही स्टेज पर थे, है ना, एक ही पेज पर थे, they both were on same page. किसकी बात करूं मैं, हिंदू और मुस्लिम की, ठीक है ना। चलिए अब बात कर लेते हैं किसके बारे में। आ, अच्छा हाँ, हम्म, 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 हाँ, अब थोड़ा सा यहाँ पर बात करें, थोड़ा हिंदी में लग गया, I am really sorry यार, वो मेरे को याद नहीं रहा। थोड़ा सा वही है ना कि काफी टाइम से हिंदी में पढ़ा रहा हूं मैं, तो यहाँ पर मैं हिंदी में लिख के ले, ले आया हूँ, कोई बात नहीं। असहयोग आंदोलन के प्रमुख प्रस्ताव, ठीक है। तो जो मेन जो यहाँ पर प्रपोजल थे, तो बेसिकली आप लिख सकते हो हटा के the main proposals of non cooperation movement लिख लेना इंग्लिश में, है ना। इतना मतलब ज्यादा कुछ वो भी नहीं है, प्रस्ताव का मतलब क्या होता है, प्रपोजल होता है। तो यहाँ पर जैसे होता है ना कि हम नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में करने क्या वाले हैं, तो उसकी बात हो रही है। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में हम क्या क्या कदम उठाएंगे, तो उस, उन प्रपोजल्स की बात हो रही है। तो यहां पर पहले बोला गया, गांधी ने बोला कि विड्रॉल ऑल द टाइटल्स, जितने भी टाइटल्स हैं, मतलब जैसे मैंने बताया था ना, केसर हिंद दिया गया था गांधी जी को, रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड का अवार्ड दिया गया था। तो बेसिकली ये सारे अवार्ड जो, जो टाइटल्स जो है बेसिकली ये वापस कर दो, है ना, रिटर्न कर दो, ये अंग्रेजों ने दिए हैं और हमें, हमें किसी, हमारे किसी काम के नहीं है टाइटल। पहली चीज ये हुई। दूसरा क्या हुआ कि जितने भी जितने भी सिविल सर्वेंट्स हैं, सर्विस सर्विसेज वगैरह जो है, जिसमें जो इंडियंस जो है जॉब कर रहे हैं, आर्मी वाले जो हैं, पुलिस वाले जो है, लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो इलेक्शंस हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल के पहले इलेक्शन भी होते थे, मैं बताऊंगा इसके बारे में हम बताएंगे, है ना। इन सबको जो है बॉयकॉट करो, स्कूल में बच्चे पढ़ाना छोड़, पढ़ना छोड़ दो और जो टीचर पढ़ा रहे हैं वो पढ़ाना छोड़ दो। ये भी बोला कि इंडियन जो स्कूल्स हैं इसमें दाखिला करवाओ, बाकी जितने भी स्कूल जो अंग्रेजी को द्वारा खोले गए हैं इन सब में जाना बंद कर दो। तो ये सब जो है बॉयकॉट किया गया पूरा। मतलब क्या बोला मैंने, मैंने बोला नॉन कोऑपरेशन, नॉन कोऑपरेट करो इन्हें।
किसी भी चीज में सहयोग मत करो, ठीक है ना। If government does not desist from the from its repressive policies, then start a complete disobedient movement. अच्छा, अब यहां पे आपको मेन क्वेश्चन आएगा कि सर यहां पे आगे जब आप पढ़ोगे अभी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बारे में, तो डिफरेंस क्या है नॉन कॉपरेशन में और सिविल डिसोबीडियंस में के क्या डिफरेंस है? तो बेटा देखो, सिविल डिसोबीडियंस में क्या होता है कि यहां पर लॉस का भी, लॉस को भी डिसोबे किया जाता है। अब तक क्या था, अब तक ये नॉन कॉपरेट कर रहे हैं, तो गांधी ने बोला कि इसके बाद भी जो गवर्नमेंट है वो इन सब चीजों बाज नहीं आती है ना, तो हम एक पूरा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है शुरू करेंगे। मतलब हम यहां पर जो है फिर लॉस को भी ब्रेक करेंगे, जो गलत लॉज है, मतलब अच्छे लॉज नहीं, जो गलत लॉज बना रखे हैं। तो ये डिफरेंस हो जाता है दोनों में, ठीक है। तो ये हुआ। और तीसरा और चौथा क्या हुआ, चौथा ये होता है भाई बॉयकॉट ऑफ फॉरेन गुड्स, ठीक है ना। ये जितने फॉरेन गुड्स हैं उनको बॉयकॉट करो। और तो यहां पर फायदा भी दिखा इसका, आप देखोगे कि आने वाले एक दो सालों में जो फॉरेन इंपोर्ट जो था, इंपोर्ट जो होता था वो फिफ्टी परसेंट गिर जाता है। मतलब जो भी पहले क्या था, पहले जो अंग्रेज जो थे बेसिकली वो हमसे जो कच्चा माल जो है, रॉ मटेरियल जो है वो लेके जाते थे, बाकी जो है उसी कच्चे माल को, उस रॉ मटेरियल को जो फिनिश्ड गुड्स में कन्वर्ट करके हमको ही देते थे। तो सोच के देखो हमारा माल हमको ही बेचा जा रहा था, तो अंग्रेज, अंग्रेजों को तो बहुत ज्यादा फायदा हो रहा था। तो यहां पर बोला गांधी ने कि हमें खादी वाले जो वस्त्र हैं, खादी वस्त्र जो है वो इस्तेमाल करने हैं, और बाकी बिल्कुल जो हमें फॉरेन गुड्स का जो है बॉयकॉट करना है। बॉयकॉट मतलब बिल्कुल हमें इस्तेमाल ही नहीं करना, बिल्कुल, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> यहां पर क्या हुआ भाई, differing, differing stand with the movement. अच्छा, अब यहां पर यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेसिकली। अब यहां पे क्या बेसिकली बात हो रही है कि अलग-अलग लोगों के जो है अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू थे। हर, हर किसी ने जो है स्वराज को, हर किसी ने जो है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को ना अपनी अलग-अलग डेफिनेशन से देखा। हर किसी के अपने अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यूज थे इस मूवमेंट को लेके। मतलब जैसे शहरों में जो लोग लोग रह रहे हैं उनके अलग पॉइंट ऑफ व्यूज हैं, उनके अलग तरीका है जो पूरा मूवमेंट है इसको चलाने का। गांव में जो लोग हैं, कंट्री साइड में जो लोग हैं, उनको उनका अलग तरीका है इस मूवमेंट को लेने का, है ना। जो ट्राइबल कम्युनिटीज है उनका अलग तरीका है। तो सबका अपना अपना अलग स्टैंड थे, ठीक है, उसकी बात हो रही है। तो हम सबके बारे में बात करेंगे। जैसे मूवमेंट इन टाउन्स, टाउन्स की बेसिकली यहाँ पर शहरों की बात हो रही है। शहरों में जो मिडिल क्लास लोग रहते थे उनकी बात हो रही है। रिबेलियन इन कंट्री साइड। अच्छा, कंट्री साइड की हम बात करें तो कंट्री साइड का मतलब क्या होता है कि भाई जो मेन एरिया जो है, शहर का मेन इलाका है, उसके साइड का जो एरिया है, मतलब साइड मतलब जो गांव वगैरह जो है, गांव के क्षेत्रों को जो बहुत ही आ, आ, बिल्कुल होता है ना आउटस्कर्ट एरिया जो होते हैं, उनको हमने क्या बोल दिया है, कंट्री साइड बोल दिया है, ठीक है ना। तो उसमें कंट्री साइड में भी दो लोग थे, अवध फार्मर्स, मतलब फार्मर्स की हम बात करेंगे यहाँ पर, और स्पेशली हम अवध की बात करेंगे, अवध जो आज के टाइम पर यूपी में आता है, ठीक है। ट्राइबल ग्रुप्स की बात करेंगे, अलग अलग जो आदिवासियों का ग्रुप जो था उनकी बात करेंगे। प्लस यहां पर स्वराज इन, यहां पर थोड़ा सा डेवलप लिख दिया, कोई नहीं, इसे क्रॉस कर लो। Swaraj in the plantations, Swaraj in the plantations, इसकी हम बात करेंगे। मतलब प्लांटेशंस मतलब यहां पर जो टी के जो प्लांट्स थे, टी का जो प्लांटेशन था, कॉफी का प्लांटेशन था, यहां पे जो वर्कर्स काम क्या करते थे, इनकी बहुत बुरी हालत थी। तो इन्होंने इस मूवमेंट को कैसे लिया, तो सबने अपने अपने तरीके से लिया, उन सबकी हम जो है बात करने वाले हैं। तो I hope आपने ये जो चीजें हैं वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी। अब बात कर लेते हैं शहरों में आंदोलन। ओके, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ये हिंदी में लिख गया होगा, कोई दिक्कत नहीं। तो हाँ, पहला पॉइंट लिख लेते हैं हम, पहला पॉइंट है ना, the movement in the towns. Movement in the towns की हम बात कर लेते हैं। तो यहां पर आप शहरों में आंदोलन काट के क्या लिख देना, मूवमेंट इन टाउन्स। यहां पर मैं लिख देता हूं मूवमेंट्स, मूवमेंट्स इन टाउन, ठीक है, मूवमेंट्स इन टाउन की हम बात कर लेते हैं। Movement in town, movements in town, तो बेसिकली आप शहरों की बात हो रही है, तो शहरों में लोगों ने किस किस तरीके से इस मूवमेंट को आगे बढ़ाया, तो उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लें। चलिए, तो देखो शहरों में क्या हुआ, तो यहाँ पर अच्छे खासे जो पार्टिसिपेंट थे इन्होंने इस मूवमेंट में जो है पार्टिसिपेट किया। अच्छी मतलब मिडिल क्लास जो एक सोसाइटी डेवलप हो गई थी, जो लोग पढ़ लिख गए थे, इन्होंने इस मूवमेंट में भाग लिया, है ना, ठीक है। अब क्या बोलते, हाँ यहाँ पे क्या हुआ, जो अब क्या हुआ यहाँ पर जो हजारों स्टूडेंट्स थे इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो गवर्नमेंट स्कूल्स थे, जो बेसिकली जो ब्रिटिशर्स के स्कूल जो थे, इनको जो है बॉयकॉट किया, और कॉलेजेस को भी, और टीचर्स ने भी रिजाइन दे दिया कि हम भी नहीं पढ़ाएँगे, और यहाँ पर बच्चों ने भी बोल दिया हम भी नहीं पढ़ेंगे। मतलब सोचिए देखो कितनी मौज आ गई होगी, है ना, कि बच्चे स्कूल ही नहीं आ रहे हैं और टीचर ही पढ़ा नहीं रहा है, ठीक है। तो देखो ये हो गया। तीसरा क्या हुआ, हाँ, बॉयकॉट ऑफ काउंसिल इलेक्शंस। अच्छा ये काउंसिल इलेक्शंस क्या थे, अब थोड़ा सा मतलब ज्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि कोई सेंस नहीं बनता, फिर आप बोलोगे सर आप आउटसाइड सिलेबस पढ़ा रहे हो। तो देखो हुआ ये था, नाइनटीन नाइनटीन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पास हुआ था, और इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में हर दस साल बाद पास होते थे बेसिकली। और ये जो एक्ट से बेसिकली क्या बताते थे, बेसिकली ये एक्ट जो है नई नई जो रिफॉर्म्स होते हैं और जो नए नए रूल्स रेगुलेशंस होते हैं उन्हें डाला जाता था, इंडिया के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को चेंज किया जाता था। तो इसमें बेसिकली काउंसिल के इलेक्शन को भी डाला गया था, जैसे जो भी चुनाव होंगे, अब जैसे लेजिस्लेचर जानते हो ना, लेजिस्लेचर क्या होता है, लेजिस्लेचर का काम होता है रूल्स बनाना, लॉ मेकर। अब ये जो लॉ मेकर होंगे ये चुन के जाएँगे और हर एक प्रोविंस से अलग अलग लॉ मेकर चुन के जाएगा, और ये जो लॉ मेकर होंगे क्या बनाएँगे, लॉ बनाएँगे, है ना। और याद रखना एग्जीक्यूटिव नहीं थे, लॉ मेकर थे, लॉ मेकर, लॉ मेकर नहीं थे बेसिकली, ये काइंड ऑफ हाँ लेजिस्लेचर का पार्ट। लेजिस्लेचर का काम क्या होता है, लॉस को बनाना, और एग्जीक्यूटिव का काम क्या होता है, लॉस को एग्जीक्यूट करवाना। तो एग्जीक्यूटिव नहीं थे ये, ये लेजिस्लेचर का पार्ट थे, लॉ मेकर थे बेसिकली, है ना। तो इनके इलेक्शन होने थे और इनके इलेक्शन को जो है बॉयकॉट किया सबने, सबने बॉयकॉट किया, याद रखना सिर्फ एक पार्टी को छोड़ के। तो ये क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में आपके। तो इस पार्टी का नाम था जस्टिस पार्टी, है ना। जस्टिस पार्टी कहां की पार्टी थी, मद्रास की पार्टी थी। इसने जो है इन इलेक्शंस को बॉयकॉट नहीं किया। क्यों नहीं किया, उसका कारण था क्योंकि इनका मानना यह था कि जो अदर पार्टी जो है ना, ये ब्राह्मण्स की पार्टी है, ये जो अपर कास्ट के लोग हैं इनकी पार्टी है, और क्योंकि ये जो मद्रास में जो ये जस्टिस पार्टी थी नॉन ब्राह्मण्स की पार्टी थी, तो उन्हें ऐसा लगा कि सारे जब प्लेयर्स बैठ ही गए हैं तो एक ही खिलाड़ी बचा है, तो ऑब्वियस सी बात है जब किसी खेल में एक ही प्लेयर है तो वही जीतेगा। तो इन्हें इन्हें लगा कि अगर हम इसमें पार्टिसिपेट करते हैं ना तो कहीं ना कहीं हम सोसाइटी में आगे बढ़ जाएँगे और हमारा जो एक समाज में एक ओहदा है वो एक ऊपर चला जाएगा। तो इस वजह से क्या हुआ, इस वजह से जो है मद्रास पार्टी, जो, जो मद्रास की जो जस्टिस पार्टी थी, इसने इन इलेक्शंस का बॉयकॉट नहीं किया क्योंकि ये नॉन ब्राह्मण्स की पार्टी थी और ये अपने आप को आगे बढ़ते हुए देखना चाहते थे। तो याद रखना, ये भी पूछ लिया जाएगा क्वेश्चन। तो boycott of election, council election, council election को बॉयकॉट किया गया। अच्छा, एक जो चीज मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि फॉरेन गुड्स थे उनका बॉयकॉट किया गया, और आपने देखा 1921 से 1922 तक यहां पर देखा गया 50% जो होते हैं फॉरेन क्रॉस का जो इंपोर्ट होता है वो डिक्रीज हो जाता है, मतलब गिर जाता है, डिक्लाइन कर जाता है, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं किसकी भाई, अब बात कर लेते हैं पहला वाला हमने क्लियर कर लिया है ना, पहला वाला मूवमेंट इन टाउन। दूसरा वाला देख लेते हैं रिबेलियन इन कंट्री साइड। इसको भी हमने दो पार्ट्स में बांट दिया है, तो एक है अवध फार्मर्स और दूसरा है ट्राइबल ग्रुप्स। अवध फार्मर्स और ट्राइबल ग्रुप्स। तो अवध फार्मर्स की हम पहले बात कर लेते हैं। अच्छा, अवध की हम बात करें तो उस टाइम पर जो आज का यूपी है बेसिकली, तो उस टाइम पर वो जो एरिया था अवध का बोला जाता था, और अवध में फार्मर्स का जो नंबर्स थे बहुत ज्यादा थे, बहुत अच्छे खासे थे, है ना। अब यहां पर जो मूवमेंट था, अब यहां पर किसानों की जो लड़ाई थी ना, वो देखो होता ही है कि जैसे जैसे मैं भी परेशान हूं, आप भी परेशान हो, तीसरा बंदा भी परेशान है, और उसकी जड़ क्या है, एक ही जड़ है, तो सबके अपने अपने अलग रीजंस होते हैं, लेकिन जड़ अगर एक ही होती है तो वो लोग एक हो जाते हैं। समझ में आ गया? तो यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर इंडिया में बिजनेसमैन जो थे वो अलग परेशान थे, किसान जो थे वो अलग परेशान थे, वर्कर्स जो थे अलग परेशान थे, मिडिल क्लास जो सोसाइटी है वो अलग परेशान थी। और परेशानी की जड़ क्या थी? सिर्फ एक ही थी, अंग्रेज, ब्रिटिशर्स, है ना। तो हम गाँव की बात करें तो गाँव में लोगों ने इस आंदोलन को कैसे देखा, गाँव में लोगों की परेशानी क्या थी, सबसे पहले ये जान लेते हैं। तो गाँव में लोगों की परेशानी ये थी कि यहाँ पर जो गाँव में जो लोग थे ना बेचारे, जिनके पास लैंड नहीं हुआ करता था, वो दूसरे के लैंड में काम किया करते थे और उसके बदले उन्हें रेवेन्यू भी पे करना पड़ता था, लैंड रेवेन्यू, और उनसे रेवेन्यू बहुत ज्यादा हाई चार्ज किया जाता था, ठीक है। तो more land revenue was being demanded by the talukdars and landlords. Talukdars पहले बेसिकली क्या हुआ करते थे, तालुकास हुआ करते थे हर एक एरिया में, है ना। उनका जो होल्डर हुआ करता था उसे तालुकदार बोला करते थे, है ना। ये जो थे लैंडलॉर्ड जो थे, ये काफी ज्यादा हाई रेवेन्यू डिमांड करते थे, क्योंकि इन्हें भी आगे अंग्रेजों को देना पड़ता था, ठीक है ना। ये पूरा सिस्टम डेवलप कर लिया था अंग्रेज। मतलब आपको थोड़ी जान के हैरानी नहीं होती, मतलब मैं तो कभी सोचता हूं, मेरे को ऐसा लगता है कि यार बहुत ज्यादा दिमाग रहा हुआ है इनमें, या तो हम बहुत बड़े बेवकूफ थे या फिर ये बहुत बड़े इंटेलिजेंट थे। सोच के देखो कि मुट्ठी भर थे ये लोग, मतलब बहुत कम इनके नंबर्स थे, और इन्होंने पूरे इंडिया पे कब्जा किया, और ना सिर्फ इंडिया पे, ऑलमोस्ट पूरे कॉन्टिनेंट पे इन्होंने रूल किया है। मतलब मैं आज के टाइम पर बोलूं, जैसे आज के टाइम पर थोड़ा सा मैं देखूँ, इसे कंपेयर करूँ, तो आज के टाइम पर हमारी इंडिया की जो रिलायंस कंपनी है वो यूएस में चली जाए और यूएस को अपनी कॉलोनी बना ले। It was something like that यार, it was something like that. क्योंकि यहाँ पर समझने की कोशिश करो, यहाँ पर यहाँ पर हुआ क्या था, यहाँ पर कुछ वो नंबर्स में थे और बेसिकली प्राइवेट कंपनी थी, गवर्नमेंट ने बिल्कुल इसे ऑटोनॉमी दे रखी थी कि तुम जैसे चाहो अपने ऑपरेशन चला सकते हो। तो एक मतलब एटीन फिफ्टी सेवन तक तो ये प्राइवेट कंपनी ही थी और प्राइवेट कंपनी इंडिया को चला रही थी। सोच के देखो, मतलब तो बहुत बड़ी बात है, मतलब सोच के एक बार देखोगे, फील करोगे तो बहुत अजीब सा लगता है। हाँ चलिए छोड़ो यार, दुख करने का कोई फायदा नहीं है, कोई नहीं। अब तो खैर हमारा जो इंडियन जो इंडियन ओरिजिन का जो प्राइम मिनिस्टर है वो वहाँ का जो इंडियन ओरिजिन का जो है, मतलब हमारे इंडियन ही है, और उनके जो पूरे जो उनके पिताजी थे, उनके ग्रैंड पा थे, वो भी इंडियन ही थे, वो प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं वहाँ के। तो चलो ठीक है, वो होता है ना कर्मा, कर्मा आपको फेस करना ही पड़ता है, तो आज के टाइम पर वही हो रहा है। और आज के टाइम पर चीजें जो है वो सुधर रही हैं। इंडिया जो है मतलब एक अलग लेवल पे चल रहा है अभी हमारा जो है, अभी हमारा गोल्डन पीरियड चल रहा है, है ना। <laughs> चलिए कोई बात नहीं। देखो, peasants had to be beggar and work at landlords farms without any payment. अच्छा, बेगार सिस्टम क्या होता है? तो बेगार सिस्टम का मतलब यही होता है कि आप किसी के यहाँ पे काम कर रहे हो, आपको कोई फोर्सफुली काम करवा रहा है विदाउट एनी पेमेंट, है ना, आपको आ, कुछ भी नहीं दिया जा रहा, आप ऐसे ही पे कर रहे हो। और आज भी गाँव में जो है कई जगह आप जाओगे देखने को मिलता है। तो ये सारा सीन था। अच्छा, अब किसान, किसानों की दिक्कत क्या है? अब किसानों की डायरेक्टली कोई अंग्रेजों से दुश्मनी नहीं है, किसानों की दुश्मनी किससे है? तो इन लैंडलॉर्ड से, इन तालुका से। तभी तो मैंने बोला कि हर एक हर एक इंसान का अलग अलग स्टैंड है इस मोमेंट में, सबको कुछ ना कुछ चाहिए, लेकिन परेशानी का जड़ क्या है? अंग्रेज, ठीक है ना। तो ये सारे हो गया, है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर यहाँ पर जो फार्मर्स थे क्या डिमांड कर रहे थे? फार्मर्स की मेन डिमांड थी कि जो लैंड रेवेन्यू है ना, है ना, ये कम कर दिया जाए, है ना, इसे बहुत कम कर दिया जाए। एंड यहाँ पर जो ये जो बेगार लेबर है, बेगार, इसे एबोलिश कर दिया जाए। ये मांग थी यहाँ पर किसानों की। अच्छा अब इन्हें किसानों को सपोर्ट किसने किया? अब होता है ना, हर किसी का कोई ना कोई लीडर होता है। तो यहाँ पर भी इनका जो सपोर्ट था वो किया बाबा रामचंद्र जी ने। और बाबा रामचंद्र जी की भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है यार, है ना? तो बाबा रामचंद्र जी की हम बात करें तो ये भी एक तरह पे कभी काइंड ऑफ़ एक बॉन्डेड लेबर हुआ करते थे। बॉन्डेड लेबर अच्छा बॉन्डेड लेबर क्या होता है? तो हुआ पहले ये करता था कि पहले इंडिया से, इंडिया में क्योंकि वर्कर्स थे बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा गरीब लोग थे, तो ये जो है ना इन्हें बाहर एज ए बॉन्डेड लेबर भेजा जाता था। इनसे बॉन्ड साइन करवाया जाता था और इन्हें बेवकूफ बनाया जाता था। एक होता है ना लॉलीपॉप देना, इनसे बोला जाता था कि आपको तीन से चार साल पांच साल के लिए बाहर भेजा जा रहा है और बाहर लाइक इनकी जो फीजी है ना, फीजी हो गया, मॉरिशस हो गया, कैरेबियन आइलैंड्स हो गए, तो यहाँ पर इन्हें भेजा जाता था और इन्हें बोला जाता था कि यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से पेमेंट मिलेगी वहां पर, है ना, आप, आपको काफी अच्छा खासा ट्रीट किया जाएगा और इन्हें जो है वहां पे ले जाया जाता था और वहां पर इन्हें एज अ लेबर की तरह बहुत गंदी तरीके से काम करवाया जाता था। तो जो ये जो बाबा रामचंद्र जी थे, इन्होंने भी फीजी में एज अ बॉन्डेड लेबर की तरह काम किया था। और जब ये फाइनली इंडिया में आए जैसे तैसे, वैसे तो काफी सारे लोग जो है नहीं आ पाए, बहुत कम लोग आ पाए, ठीक है। तो जैसे ही इंडिया में आते हैं तो इन्हें लगा कि यार किसानों को मेरी सपोर्ट की जरूरत है, और ये काइंड ऑफ एक संत भी थे, है ना, स्पिरिचुअलिटी इन्होंने धारण कर ली थी जब इंडिया में आए थे, इस स्पिरिचुअलिटी को अपना लिया था, तो इन्होंने फार्मर्स का जो है बहुत ज्यादा सपोर्ट किया। तो याद रखना एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है, कि अवध में फार्मर्स का सपोर्ट किसने किया। अच्छा, अब बाद में क्या हुआ, क्योंकि मूवमेंट चल रहा था तो ये जो अवध किसान मूवमेंट जो हो रहा है इसको जो है किसमें मर्ज कर लिया गया, नॉन कॉपरेशन में। तो इसे नॉन कॉपरेशन का ही एक पार्ट बोला जाता है, है ना। तो बाद में जो जवाहरलाल नेहरू थे उस टाइम पे काफी यंग थे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये गांव में जाके जो है जाना शुरू कर दिया, विजिट करना शुरू कर दिया, किसानों से बात करनी शुरू कर दी, है ना। दिक्कत क्या हुई भाई, दिक्कत ये हुई कि भाई देखो यहां पर एक दिक्कत कुछ भी नहीं हुई, अवध किसान सभा का यहां पर एक जो है फॉर्म की जाती है अवध किसान सभा, और यहां पर जवाहरलाल नेहरू और यहां पर बाबा रामचंद्र जी, ये दोनों मिलकर क्या क्या करते हैं, अवध किसान सभा, उद किसान भी बोल देते हैं, ओ यू डी एच, ये लिख लो कोई बात नहीं, है ना, उद किसान सभा भी बोल देते हैं। इसका फॉर्मेशन होता है अक्टूबर में। अब क्या होता है भाई, यहां पर जवाहरलाल नेहरू, बाबा रामचंद्र जी दो है, दोनों जो है क्या करते हैं, किसानों के इंटरेस्ट के लिए लड़ाई लड़ते हैं। लेकिन यहां पे बदकिस्मती की बात यह है कि ये जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट है खत्म भी हो जाता है, लेकिन यहां पर कोई भी रेवेन्यू कम नहीं होता, कोई भी रेंट कम नहीं होता, ना ये जो बेगार सिस्टम है ये एबोलिश होता है। मतलब यहाँ पे 300 से ज्यादा जो है यहाँ पर अलग अलग यहाँ पर सेंटर्स खोले जाते हैं अवध किसान सभा के, और लेकिन कुछ निकलता नहीं है, इसका जो कंक्लूजन जो होता है ना वो नहीं निकलता बदकिस्मती से, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ पर, लेकिन एक मोमेंट तो छिड़ चुका था ना, तो यहाँ पर अवध की आपने स्टोरी सुन ली, I hope आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो हमने क्लियर कर लिया, हमने movement in towns, Awadh farmers. अब बात कर लेते हैं ट्राइबल ग्रुप्स के लिए। ट्राइबल ग्रुप्स, यहाँ पे आदिवासियों की बात हो रही है, क्योंकि उस टाइम पर हमारे कंट्री जो था वो उस टाइम पर आप बोल सकते हो कि आज भी जो है कई सारी ट्राइबल कम्युनिटीज रहती हैं। अगर आप जाओगे नॉर्थ ईस्ट में जाओगे, है ना, अगर आप थोड़ा एमपी में जाओगे, सेंट्रल इंडिया में जाओगे, तो कुछ आपको जो है बिल्कुल आउटस्कर्ट्स के एरिया में, जंगलों में जो है यहाँ पर अभी भी आपको बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप्स मिल जाएंगे। तो उस टाइम पर भी बहुत ज्यादा थे, है ना। अब दिक्कत क्या थी, अब इन ट्राइबल ग्रुप्स की प्रॉब्लम क्या थी, इन ट्राइबल ग्रुप्स जो थे इनकी प्रॉब्लम क्या थी, तो मैंने जैसे कि बोला आपको कि सबके अपने अपने दुखड़े हैं। प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम एक ही है, प्रॉब्लम तो अंग्रेज है, है ना। इनका तो क्या था, क्योंकि देखो अब ये जो ट्राइबल कम्युनिटीज जो है ये जंगलों में रह रही है और ये अभी से नहीं हजारों सालों से जंगलों में रह रही हैं, और कल को कोई आए इनसे और बोले इनके घर को, इनके घर में जाके इन, इनको ही बाहर निकाल दे तो कैसा लगेगा। अब जब अंग्रेज आए तो अंग्रेजों ने देखा कि इंडिया में यार जंगल तो बहुत ज्यादा है, क्यों ना हम इसकी, इनकी लकड़ियों को इस्तेमाल करके, मतलब होता है ना कि इनकी जो रिसोर्सेज हैं उसको इस्तेमाल करके क्या करेंगे, अपना जो खाना खाना खर्चा है वो निकालेंगे। यहाँ पे इन्होंने क्या किया, इन्होंने अलग अलग रूल्स रेगुलेशंस जो है, अलग अलग एक्ट्स वगैरह जो है लगा दिए जंगलों पे। फॉरेस्ट से रिलेटेड बहुत सारे जो एक्ट्स रूल्स रेगुलेशंस हैं वो पास कर देते हैं। और इससे होता क्या है, इससे दिक्कत किसको होती है, सिर्फ एक एक ग्रुप को होती है, ट्राइबल ग्रुप को, है ना। यहाँ पर इन्हें जितने भी रिसोर्सेज थे उन्हें यूज करने से मना किया गया। तो यहाँ पर एक काइंड ऑफ एक टसल होता है बेसिकली, एक लड़ाई हो जाती है इन दोनों के बीच में। अब यहाँ पर इनका मेन मुद्दा क्या है, इनका मुद्दा यह है कि अंग्रेज जो हमारे बीच में इंटरफेयर कर रहे हैं वो ना करें, ठीक है। चलिए तो इनकी बात करते हैं, ट्वेंटीज में जो है यहाँ पर इन्होंने लड़ाई कैसे की, तो भाई इन्होंने काइंड ऑफ आप बोल सकते हो अहिंसा का इस्तेमाल नहीं किया, यहाँ पे इन्होंने वायलेंस का इस्तेमाल किया, है ना, ठीक है। तो इन्होंने फिजिकली फोर्स का इस्तेमाल किया और इनकी एक टेक्निक थी गुरिल्ला मूवमेंट, है ना। गुरिल्ला मूवमेंट, गुरिल्ला का मतलब क्या होता है कि काइंड ऑफ छुप के वार करना। जंगलों में बहुत सारे जंगल पहाड़ वगैरह होते हैं, तो यहाँ पर जो है छुप के वार करके ही आप जो है जीत सकते हो, क्योंकि अंग्रेजों के पास एडवांस वेपन हुआ वेपन्स हुआ करते थे, तो बेचारे ये तो तीर कमान से लड़ते थे, ठीक है, तो ये कैसे स्टैंड करते उनके आगे, तो वही दिक्कत थी, तो ये गुरिल्ला वॉरफेयर करते थे। अच्छा, अब इनका लीडर कौन था, तो जैसे अवध में रामचंद्र जी थे, इनका लीडर कौन था, तो इनका लीडर था अल्लूरी सीताराम, है ना। और इनके बारे में थोड़ा सा आप अगर पढ़ोगे ना बेटा, तो ऐसा बोला जाता है कि इनके पास अलग अलग पावर्स थी, इनके इनके पास अलग अलग सुपर पावर्स थी, तो इन्हें लोग जो है भगवान का एक अवतार मानते थे, अवतार, और ऐसा बोला जाता था कि इन्हें जो बुलेट है वो भी टच नहीं कर सकती, इन्हें कोई मार ही नहीं सकता, और ये किसी के ऊपर हाथ भी लगा दें तो काइंड ऑफ लोगों की बिलीफ्स थे, है ना, बिलीफ्स होते हैं ना, आप क्या क्या कर सकते हो तुम, तो लोग जो है इन्हें भगवान माना करते थे, लोगों के बिलीफ्स थे कि किसी पे अगर हाथ भी रख देते हैं ना तो उसकी उसका जो फीवर है वो ठीक हो जाता है, है ना, और अलग अलग सुपर पावर्स है इनके पास, तो ऐसा माना जाता था। तो ये जो मूवमेंट था इसको लीड किसने किया, तो अल्लूरी सीताराम राजू ने जो है लीड किया, बट इन्होंने एक गलती कर दी, इन्होंने जो है इसको वायलेंट कर दिया और इन्होंने गुरिल्ला जो वॉर था वो लड़ा अंग्रेजों से, और एट the end इन्हें पकड़ लिया जाता है और 1924 में 1924 में जो है इन्हें एग्जीक्यूट कर दिया जाता है, ठीक है। तो I hope आपको इतनी जो चीजें वो क्लियर हो गई होंगी। तो देखो हमने क्या पढ़ लिया अभी, अभी हमने पढ़ा है किसके बारे में, ट्राइबल ग्रुप्स के बारे में, ठीक है, ये हमने जो है कंप्लीट कर लिया। अच्छा, अब बात कर लेते हैं आखिरी जो हमारा जो टॉपिक है इस सब टॉपिक जो है बेसिकली इस मेन टॉपिक से रिलेटेड, स्वराज एंड प्लांटेशन। अच्छा, प्लांटेशन वर्कर्स ने क्या किया, प्लांटेशन वर्कर्स की हम बात करूं तो बेटा इनका सीन ये था कि ये बहुत बड़े प्लांटेशन हुआ करते थे, बड़े बड़े बगान हुआ करते थे चाय के, कॉफी के, बहुत ही सुंदर लगते हैं। अगर मैं कभी जाता हूँ ना, मैं नॉर्थ ईस्ट एक बार गया था तो बहुत सुंदर लगते हैं। अब होता है ना कि भाई सुंदर लगना अलग चीज है, अब अगर जाओगे वहां पर तो एक दो दिन बाद, तीन दिन बाद आप भी बोर हो जाओगे। अब यहाँ पर दिक्कत ये थी कि इन्हें ना बाहर निकलने की परमिशन नहीं थी। एक एक्ट पास किया गया था जिसको बोलते थे इंडियन एमिग्रेशन एक्ट 1859, और इस एक्ट में क्या था, इस एक्ट में लिखा हुआ था साफ साफ कि विदाउट एनी परमिशन आप जो है बगान को छोड़ के नहीं जा सकते, प्लांटेशन जो है पूरा प्लांट जो पूरा गार्डन है, टी गार्डन जो है उसको छोड़ के नहीं जा सकते आप, आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ऐसे बहुत सारे जो वर्कर्स थे जो पांच पांच छह छह साल से अपने घर गए नहीं थे, उन्हें जाने ही नहीं दिया जाता था। तो इनके लिए नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, इनके लिए स्वराज का मतलब क्या था कि हमें जो आजादी मिल जाए यार, हमें सिर्फ अपने घर जाना है। तो जैसे ही इन्हें पता चलता है कि यार यहाँ पर एक नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन छेड़ दिया गया है, तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग भागने लगते हैं, है ना, ये लोग जो है अपने घर की तरफ भागने लगते हैं। वो अलग बात है कि इन्हें पकड़ लिया जाता है और बाद में जो है ना बहुत मार पीट के फिर से जो है वहां पर लाया जाता है। लेकिन इनका भी एक अलग मूवमेंट था, इन्होंने भी एक अलग मूवमेंट छेड़ दिया था और।
कोशिश की इन्होंने भागने की, लेकिन सफल नहीं हो पाते, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक खत्म हो गया। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा क्या हुआ। अब यहाँ पर आपके मन में एक प्रश्न आना चाहिए, क्वेश्चन आना चाहिए कि सर ठीक है मूवमेंट चल रहा है, ठीक है चल रहा है अभी, अब हुआ क्या, मतलब इसका कंक्लूजन क्या निकला। अब बेटा इसका कंक्लूजन तो बहुत ही बेकार निकला, मतलब कंक्लूजन तो आप बोल सकते हो कि मेरे हिसाब से जो है ये मूवमेंट ने एक चिंगारी तो लगा दी थी, लेकिन ये जो मूवमेंट है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया भाई? तो जैसे कि मैंने बताया कि गांधी को जो है अहिंसा का रास्ता पसंद था, है ना, और यहाँ पर क्या हो गया, ये हिंसा में बदल गया, काफी ज्यादा वायलेंट हो जाता है ये मूवमेंट, है ना। और एक ऐसी खबर आती है कहां से, चौरी चौरा। चौरी चौरा एक जगह का नाम है, कहां पर है, गोरखपुर में, यूपी में। और यहाँ पर एक मतलब ये बहुत बड़ी घटना हुई थी। वैसे तो कई जगह जो है यहाँ पर मूवमेंट काफी वायलेंट हो रहा था, लेकिन सबसे बड़ी जो एक इवेंट हुआ, एक इंसिडेंट होता है, वो होता है गोरखपुर में। चौरी चौरा नाम की जगह होती है, वहां पर पुलिस स्टेशन में आग लगा दी जाती है, तो 20 से 22 पुलिसकर्मी जो होते हैं उनकी मौत हो जाती है। तो गांधी को जब ये पता चलता है ना, गांधी डर जाते हैं कि यहाँ पर अंग्रेज जो थे ना, अब तक क्या था, अब तक तो हम शांति से काम कर रहे हैं, अंग्रेजों को बहाना चाहिए था कि यार जैसे ही हथियार उठाएंगे, जैसे ही वेपन उठाएंगे, फिर तो हमें बहाना मिल जाएगा ना, फिर तो हम इनकी हड्डियां तोड़ देंगे। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर गांधी जी बड़े ही चालाकी से क्या करते हैं भाई, इस कॉपरेशन मूवमेंट को बंद कर देते हैं, वापस ले लेते हैं, ठीक है, विड्रू कर लेते हैं इसे। अब यहाँ पर आप बोलोगे कि गलत किया, लेकिन बिल्कुल सही किया बेटा, क्योंकि अंग्रेज जो थे ये बहुत बदमाश थे, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक टॉपिक है कि reason for the slowness in movement. अब यहाँ पर क्या क्या रीजन था, है ना, तो इसका एक रीजन नहीं था, इमीडिएट रीजन ये था गोरखपुर वाला, लेकिन एक रीजन नहीं था, कई सारे रीजन थे। पहला उनमें था कि देखो खादी जो थी ना वो बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव थी, क्योंकि गांधी ने एम्फेसाइज किया था खादी जो हमारे देश में बने हुए कपड़े हैं वो पहनो। बट दिक्कत ये थी कि हमारे देश में अभी कोई इंडस्ट्री थी नहीं, लोग हाथों से कपड़ा बनाते थे और जो मशीन से प्रोडक्ट बनते थे वो काफी ज्यादा सस्ते थे as compare to the khadi. तो यहाँ पे खादी जो है ना हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता था, तो एक टाइम पर आके जो है लोगों ने खरीदना बंद कर दिया, ठीक है ना। अच्छा अच्छा, अब यहाँ पे दिक्कत क्या थी, दिक्कत जैसी जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि सिटीज में जो है लोगों ने कॉलेजेस को बॉयकॉट किया, लेकिन दिक्कत ये थी हमा, हमारे पास कोई ऑल्टरनेट तो होना चाहिए था ना। अब बच्चे जब स्कूल नहीं जाएंगे तो उसका कोई ऑल्टरनेट तो होना चाहिए। हमारे इंडियन स्कूल या फिर इतने एडवांस हो उस टाइम पर, इंडियन स्कूल इतने एडवांस थे नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, एक टाइम तक जो है यहाँ पर लोगों ने क्या किया, बॉयकॉट किया, लेकिन फिर से उन्होंने इंस्टीट्यूशन को, इंस्टीट्यूट्स को ज्वाइन कर लिया। और दिक्कत ये थी ना कि बेटा एक बात बताओ कि मतलब सबने अपना काम धंधा छोड़ के घर पे बैठे हुए थे। अब भाई पापी पेट का सवाल है ना, अब जैसे मान के चलो आपने स्ट्राइक करी भी है, आप एक महीना घर पे बैठोगे, दो महीने घर पे बैठोगे, तीन महीना घर पे बैठोगे, फिर खाने को जब कुछ होगा ही नहीं, सैलरी आएगी नहीं, तो आपको मजबूरन जो है आप अपनी फैमिली के लिए तो एटलीस्ट काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर वही सीन हुआ था, ठीक है ना। चलिए अच्छा हाँ, यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर कुछ कांग्रेस लीडर्स जो थे है ना, ये काफी टायर्ड थे इस मास मूवमेंट से, और ये क्या करना चाहते थे, इस कुछ जो लीडर्स थे वो जो काउंसिल के इलेक्शंस है ना इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते थे। इनका मानना ये था कि हम सिस्टम में जाके सिस्टम को बदलेंगे, ठीक है। अच्छा थोड़ा सा नॉलेज के लिए बता रहा हूं मैं, ये आपके चैप्टर से रिलेटेड तो नहीं है। तो अगर मैं कांग्रेस की बात करूं ना, कांग्रेस, तो कांग्रेस बेसिकली एक ऐसी पार्टी थी जो आप बोल सकते हो कि ये दो पार्ट्स में डिवाइड, दो पार्ट्स में, एक तो थे एक्सट्रीमिस्ट और एक थे मॉडरेट। मॉडरेट जो थे वो कहते थे कि यार हमें ना ये जो मास मूवमेंट वगैरह हैं, है ना, ये जो एगिटेशन है, रेडिकल जो अप्रोच थी वो नहीं थी इनकी। ये कहते थे कि हमें क्या करें, पिटीशन डालेंगे, हम अपनी बातों को मनवाने के लिए बात करेंगे, है ना, इलेक्शन में भाग लेंगे, इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे, सिस्टम में जाके सिस्टम को बदलेंगे। तो ये मानना था किसका, एक्सट्रीमिस्ट जो मॉडरेट थे उनका। तो कुछ जो मॉडरेट लीडर थे ना वो इससे टायर्ड हो गए थे कि यार खत्म करो ये, एक काम करते हैं इलेक्शन में भाग लेते हैं। ठीक है, मैं सारे की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ जो एक आइडियोलॉजिस्ट की है उनकी बात कर रहा हूं। तो जो मॉडरेट आइडियोलॉजिस्ट के लोग थे वो इसके खिलाफ थे, वो मतलब खिलाफ नहीं थे, मतलब वो सपोर्ट नहीं, अब अब वो टायर्ड थे बेसिकली। और एक तरफ थे एक्सट्रीमिस्ट, एक्सट्रीमिस्ट मतलब गरम दल, मतलब ऐसे हिंदी में गरम दल बोलते हैं। तो ये क्या थे भाई, ये बोलते थे कि यार नहीं यार हम तो लड़ाई करेंगे और हमें जो है डोमिनेंट स्टेटस नहीं चाहिए। अभी डोमिनेंट स्टेटस के बारे में बात करेंगे हम, हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, मतलब हम स्वयं जो है कंट्रोल करेंगे, हमें पूरा पूरा जो है हमें अपना खुद का जो है राज चाहिए। ये बोलते थे एक्सट्रीमिस्ट लोग, जिसमें जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस जैसे कई जो यंग लीडर्स हैं वो आते थे। ठीक है, चलिए <clears throat> हाँ, और लास्ट वाला तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि जो मूवमेंट था वो काफी वायलेंट हो गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं टुवर्ड्स सिविल डिसोबीडियंस। अच्छा, आप थोड़ा सा कहानी को कनेक्ट करना, ठीक है, और इस बीच में बहुत कुछ हुआ है। अब तक हम कहां पहुंचे हैं, देखो अभी तक जो है हम 1920 से हमारा जो मूवमेंट है शुरू हो गया था और 1922 में जो है ये मूवमेंट आते आते खत्म हो गया था, है ना, है ना। और ये जो सिविल डिसोबीडियंस की बात करूं तो ये 1930 में शुरू हुआ, है ना। अब आप कहोगे सर बीच में क्या हुआ है, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, तो मूवमेंट हो गया, मूवमेंट खत्म भी हो गया। अब यहां पे क्या हुआ, चीजें थोड़ा सा बदल रही हैं और यहां पर थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, जोड़ के देखना चीजों को, आप हो क्या रहा है, सुनो। <clears throat> अब यहां पर end of the twenty, nineteen twenty one the movement start turning violent, तो ये तो मैंने बता दिया आपको। और गांधी ने क्या किया, इस decided to withdraw the movement, तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब क्या हुआ, यहां पे कांग्रेस की बात कर ली हमने, यहां पर जो uh, कुछ कांग्रेस के लीडर थे, दे वर टायर्ड टायर्ड थे, they were tired of the mass movement. तो इन्होंने बोला कि हम क्या करेंगे, हम जो है काउंसिल के जो स्टेट्स में इलेक्शन जो होंगे उनमें जो पार्टिसिपेट करेंगे, हम लॉ मेकर बनेंगे, ठीक है। अच्छा, अब यहां पे क्या हुआ सुनो, यहां पर जो इन्हीं इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने के लिए, इन्हीं इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने के लिए दो बहुत बड़े बड़े लीडर थे। एक तो थे मोतीलाल नेहरू, जो कि जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे, और दूसरे थे सी आर दास, चित्तरंजन दास। इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक पार्टी फॉर्म की, इसका नाम था स्वराज पार्टी, है ना, कांग्रेस में। और इन्होंने क्या बोला कि हम क्या करेंगे, हम जो है काउंसिल में जो इलेक्शंस होंगे इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, है ना। दूसरी तरफ क्या था, दूसरी तरफ जो थे इनके जो बेटे थे, है ना, जिसका नाम, जिनका नाम था जवाहरलाल नेहरू और लाइक सुभाष चंद्र बोस तो उनके बेटे नहीं थे, बट हाँ ये दोनों काफी अच्छे दोस्त हुआ करते थे पहले। बट हाँ ये जो लीडर्स थे ये क्या करते थे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो मास मूवमेंट है, है ना, एक काइंड ऑफ इन्होंने रेडिकल अप्रोच अपनाया। इन्होंने बोला कि भाई हमें मास मूवमेंट करना है, ऐसे ये इलेक्शन इलेक्शन में पार्टिसिपेट करके कुछ नहीं मिलेगा, ये अंग्रेज बेवकूफ बनाते रहेंगे, हमें जो है मास मूवमेंट की बहुत जरूरत है, है ना। तो ये हुआ, ठीक है ना। चलिए अब यहां पर क्या हुआ भाई, एक चीज और हुई भाई, एक चीज और हुई, उस टाइम पे बहुत सारी चीजें जो है पैरेलली चल रही थी, है ना। जैसे मैंने बताया कि 1922 तक आते आते ये खत्म हो गया था मूवमेंट, है ना। और फिर 1924 में आप देखोगे, 1924 में कि ये जो पार्टी है स्वराज पार्टी, ये बन जाती है कांग्रेस से अलग, है ना। अब क्या हुआ, अब यहां पर यह बहुत ज्यादा बड़ा जो मूवमेंट हो गया था, तो इसी को ध्यान में रखते हुए जो है यहां पर क्या हुआ, यहां पर साइमन कमीशन बुलाया जाता है, साइमन कमीशन।
साइमन कमीशन बुलाया जाता है। अब सुनो यहाँ पर साइमन कमीशन था क्या था, था क्या, है ना। साइमन कमीशन जो है 1928 में बुलाया था और इस कमीशन की जो अध्यक्षता है यहाँ पे चेयरमैनशिप है किसने की थी, सर जॉन साइमन ने। इन्हीं के नाम के ऊपर जो है ये साइमन कमीशन रखा गया था। और साइमन कमीशन जब आता है भारत में तो इसका जो मेन मोटिव था वो क्या था कि जो 1990, 1990 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पास जो हुआ है ना, जो मैंने बताया था जस्ट थोड़ी देर पहले कि हर 10 साल बाद कुछ ना कुछ चेंज हुआ करते थे, इसको रिव्यू करने आया था और अपनी कुछ एडवाइजेस देने आया था। और दिक्कत यह थी कि यार, और हाँ ये इंडियंस को खुश करने के लिए आया था, जैसे इतना मूवमेंट हो गया था ना, होता है ना एक लॉलीपॉप देना, तो इतना मतलब होता है ना कि कुछ रिव्यू करके चेंजेस लाने हो इसमें ताकि इंडियंस खुश हो जाएं। तो इंडिया में तो भाई उल्टा क्या हुआ, गो साइमन बैक के नारे लगे। क्यों? क्योंकि इसमें जितने भी मेंबर्स थे, सारे जो मेंबर्स थे वो कैसे थे, व्हाइट थे, व्हाइट मेंबर्स, सारे ब्रिटिशर्स थे। अब एक बात बताओ यार, तुम इंडिया के बारे में तुम सजेशन दे रहे हो, इंडिया में लॉ बनाओगे आप आके, लॉ में कुछ चेंजेस लाने वो, वो आप सजेशन दोगे आप, और इंडियंस को आपने शामिल नहीं किया। सारे जो लोग थे ब्रिटिशर्स के थे, 7 मेंबर्स थे शायद, वो सारे ब्रिटिशर्स थे, है ना। तो यहां पर जब ये साइमन कमीशन आता है तो इसका जो है काफी फुल जो है बॉयकॉट किया जाता है, ठीक है। अच्छा, इसी बीच क्या होता है, हाँ तो यहां पे आपको पता होगा this commission was created to evaluate the functioning of the constitutional system in India and suggest, suggest necessary changes. तो ठीक है, ये क्यों आया था बेसिकली, यहां पर कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस लाने के लिए, कुछ सजेशन देने के लिए जो है इस मूवमेंट को, इस कमीशन को बुलाया गया था। अच्छा, स्क्रीनशॉट ले लो, एक काम करो, ये वाला स्क्रीनशॉट ले लो अगर आपको लेना है तो, ये वाला ले लो, ये वाला ले लो स्क्रीनशॉट, ठीक है, ये ले लो अगर लिया नहीं है तो, और ये ले लो, ठीक है, ये सारे तो चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब क्या हुआ भाई, इसी बीच क्या हुआ, जब ज्यादा, जब गो साइमन बैक के नारे लगे भाई, है ना, बॉयकॉट किया गया, कंप्लीटली बॉयकॉट किया गया, तो जो लॉर्ड इरविन थे, इरविन कौन थे भाई, इरविन तो उस टाइम पे वाइसरॉय थे, वाइसरॉय, वाइसरॉय। बेटा मेरा राइटिंग बहुत गंदा है तो शब्दों पे जाना, राइटिंग पे मत जाना। तो उस टाइम पर जो लॉर्ड वाइसरॉय जो थे लॉर्ड इरविन, इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है अक्टूबर 1929 में, 1928 में एक कमीशन आया और 1929 में जो है यहां पर एक मतलब ऐसा होता है ना ऊपर ही ऊपर बोल देना कि यहां पर डोमिनेंट स्टेटस की बात बोली। अच्छा, ये डोमिनेंट स्टेटस क्या होगा, ये डोमिनेंट स्टेटस होता क्या है, तो डोमिनेंट स्टेटस का साफ साफ मतलब होता है, क्या होता है कि आपके जो इंटरनल मैटर्स हैं उसमें आप पार्ट ले सकते हो, आप जो है उसमें जो चाहो वो डिसीजन ले सकते हो, लेकिन जो भी आपके फॉरेन मैटर्स वगैरह हैं, जो भी बाहर की चीजें हैं, वो सब कौन संभालेगा, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ही संभालेगी। मतलब एट द एंड आप किसके अंडर में आओगे, एट द एंड आप जो है ब्रिटिश क्राउन के ही अंडर में आओगे, तो उसको हम बोलते हैं डोमिनेंट स्टेटस, ठीक है। तो ये जो है यहां पर इशारा करते हैं, है ना, और यहां पर एक इशारा और करते हैं कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, है ना, मतलब ऐसा पता एक स्पेसिफिक डेट नहीं देते, तभी तो लिखा हुआ है ना अनस्पेसिफाइड फ्यूचर। और यहां पर एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ये सारी चीजों को डिस्कस करने के लिए राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को जो है बुलाने का न्योता भी देते हैं कि हम आगे भविष्य में जो है यहां पर राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को बुलाएंगे।
ये ऐसा लॉर्ड इरविन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आई होप आपको क्लियर हो गया होगा ये सारी जो चीजें हैं वो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर टुवर्ड्स सिविल डिसोबीडियंस। अब यहाँ पे बहुत सारी चीजें चल रही हैं। तो जैसे मैंने देखो आप, मैंने ना एक चीज नहीं बताई थी आपको, ये effect of great depression. Great depression आया था। अच्छा, ये जो ग्रेट डिप्रेशन आया था 1929 में आया था और 1929 से ये 34 तक चला था, 33, 34 तक। और ये जो ग्रेट डिप्रेशन था कहाँ आया था, अमेरिका में आया था। अमेरिका में बेसिकली हुआ क्या था, अगर मोटा मोटा बता देता हूं मैं कि वहां पर जो लाइक, अ, स-, अ, सप्लाई जो थी ना बहुत ज्यादा हो गई थी, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की सप्लाई जो थी बहुत ज्यादा हो गई थी, डिमांड थी नहीं। इससे क्या होता है, इससे जो है यहाँ पर, अ, प्राइसेस बहुत गिर जाते हैं क्योंकि डिमांड ही नहीं है बिल्कुल भी। तो यहाँ पर भारत में भी इसका असर देखने को मिलता है। जब ग्रेट डिप्रेशन कहाँ पे आता है, जब अमेरिका में आता है, तो अमेरिका में क्या होता है, अमेरिका में बेसिकली बहुत सारी बैंक्स जो होती हैं बैंकरप्ट हो जाती हैं। और जब बैंक्स बैंकरप्ट हो जाती हैं तो अमेरिका ने बहुत सारे देशों को, जब वर्ल्ड वॉर वन हुआ था तो उस टाइम पर लोन दिया था रिकवरी के लिए उनकी इकोनॉमी के, तो वो अमेरिका जो होता है लोन मांगना शुरू कर देता है। और जब लोन मांगना शुरू करता है दूसरे देशों से तो वहां पर भी क्या आ जाता है, सेम ये चीज आ जाती है। और इंडिया की हम बात करें, क्योंकि उस टाइम पर एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स की जो डिमांड थी बिल्कुल कम हो गई थी, तो इंडिया में जो किसान थे बेचारे, है ना, तो इनकी जो, अ, प्राइसेस थे ना बिल्कुल डिक्लाइन हो गए, बिल्कुल डिक्लाइन, मतलब बिल्कुल धाराशायी हो गए, ठीक है। और यहां पर क्या हुआ, किसान जो थे इन्हें रेवेन्यू भी पे करना है, टैक्स भी पे करना है, और बहुत सारे किसानों ने पैसा भी ले रखा था। अब ये पैसा कैसे देते, तो यहां पर किसान बहुत ज्यादा नाराज थे, ठीक है। और दूसरी तरफ क्या था भाई, दूसरी तरफ यहाँ पे इन्होंने एक नई पार्टी बना ली है। और यहां पर आप देखोगे 1929 में एक चीज और होगी, याद रखना 1929 चीजों को कनेक्ट करो बस। 1929 में एक चीज और हुई, यहां पर कांग्रेस का सेशन होता है, कांग्रेस का सेशन होता है 1929 में। इसकी अध्यक्षता कौन करता है, चेयरमैन कौन करता है, चेयरमैनशिप कौन करता है इसकी, तो जवाहरलाल नेहरू। और जवाहरलाल नेहरू यहां पर पूर्ण स्वराज की मांग करते हैं और उन्होंने बोला कि भाई छब्बीस जनवरी, 26 जनवरी को हम, है ना, 26 जनवरी को हम अपना क्या मनाएंगे, अपना गणतंत्र दिवस मनाएंगे बेसिकली, है ना, अपना रिपब्लिक डे मनाएंगे 26 जनवरी नाइन, हाँ, अब 1947 तो बाद में आया वो, बट हाँ ये डेट डिसाइड कर ली जाती है। तभी यही कारण था कि हमने 26 जनवरी को अपना रिपब्लिक डे मनाते हैं, ठीक है। तो ये सारी जो चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो यहां पर एक तरफ बहुत सारी चीजें हो रही हैं, क्यों है देश में, है ना, देश के लोग जो है बहुत परेशान है, और गांधी जी टुकुर टुकुर देख रहे हैं सब कुछ, गांधी सब कुछ देख रहे हैं। अभी गांधी जी आए नहीं है, अभी फिर से गांधी जी आएंगे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब यहां पर ये मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको कि 1929 में क्या होता है, लाहौर सेशन होता है, और जिसमें जो है चेयरमैनशिप, इसकी चेयरमैनशिप कौन करता है, जवाहरलाल नेहरू। और यहां पर ये मैंने पूरा बता दिया है ना। और यहां पर 26 जनवरी 1930 को क्या डिक्लेयर कर दिया जाता है, यहां पे इंडिपेंडेंस डे जो है डिक्लेयर कर दिया जाता है, ठीक है ना। आई होप आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं salt march and the civil disobedience movement. अब इसकी कहानी क्या थी भाई, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की कहानी क्या थी, कैसे शुरू हुआ? तो मैंने बताया कि देश में बहुत कुछ चल रहा है अभी, है ना, क्योंकि जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट बंद हुआ उसके बाद काफी सारी चीजें हुई, और यहां पर गांधी सब कुछ देख रहे थे, है ना। और गांधी जी सब कुछ देख रहे थे, तो जब जवाहरलाल नेहरू ने बोला कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, तो गांधी ने बोला रुको यार, तुम थोड़ा साइड में हटो, हम आते हैं। इतनी सारी जब चीजें चल रही थी ना, तो गांधी ने क्या किया, गांधी ने जो है एक चिट्ठी लिखी, एक लेटर लिखा, चिट्ठी, चिट्ठी आई है, आई है, तो यहाँ पे एक लेटर लिखा वाइसरॉय इरविन को। उस टाइम वाइसरॉय कौन था, इरविन थे। वाइसरॉय इरविन को जो है यहाँ पर एक चिट्ठी लिखी और इन्होंने अपनी 11 डिमांड्स लिखी, 11 डिमांड्स।
ग्यारह डिमांड, क्योंकि गांधी जी को एक बस एक बहाना चाहिए था एक। ग्यारह डिमांड में से ग्यारह डिमांड क्या थी वो जानना ज़रूरी नहीं है। हाँ एक बात याद रखना, ग्यारह डिमांडों में से सारी डिमांड ऐसी थी जो हमारे कंट्री के हर एक जो अलग अलग जो ग्रुप्स हैं, हर एक ग्रुप का जो इंटरेस्ट है उसको उसको देख रही थी। बेसिकली गांधी जी ने ग्यारह डिमांड में से गरीब, किसान और जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, इन सबके जो इंटरेस्ट है उसको ध्यान में रखते हुए ग्यारह डिमांड दी थी। और इन ग्यारह डिमांड में एक सबसे अलग डिमांड थी जिसको गांधी जी एक बेस बनाना चाहते थे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का, वो था salt, tax on salt, remove the tax on salt, removal of tax on salt. अब जैसे हम बात करूँ नमक, नमक की, तो नमक एक ऐसा एक ऐसा बोल मिनरल है या फिर एक ऐसी चीज़ है जिसको सब यूज़ करते हैं, है ना? समझ में आया? नमक नमक जो अमीर भी यूज़ कर रहा है, गरीब भी यूज़ कर रहा है। आप नमक पर टैक्स नहीं लगा सकते। और दूसरी बात यह है कि नमक जो है कभी खत्म नहीं हो सकता बेटा। समुद्र में जो पानी है वो खारा रहेगा और उससे ही जो है नमक आप बनाते हो, तो वो कभी खत्म नहीं हो सकता। और जब कोई चीज़ खत्म ही नहीं हो सकती तो उस पर टैक्स कैसे लगाओगे यार तुम? और हर एक जो तबके का इंसान है नमक खाता है, गरीब से गरीब, अमीर से अमीर, बिना नमक के तो कुछ भी नहीं है। तो गांधी ने बोला कि गांधी जी ने बोला कि यार नमक पर टैक्स लगाओ ना, कोई सेंस है इस चीज़ का। तो ऐसे करके जो है ना इन्होंने ग्यारह डिमांड लिखी, उसमें से एक जो सबसे जो सबसे इंपॉर्टेंट डिमांड थी वो थी कि नमक पर टैक्स हटा लो, है ना। तो ये इकतीस जनवरी 1930 की डेट जो है याद रखना। अब इरविन ने जो लेटर पढ़ा और इरविन ने ऐसे करके इग्नोर कर दिया कि हटो यार, क्या है यार ये, ये इंसान मतलब परेशान कर जाता है। अभी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, उससे पहले चंपारण, खेड़ा वगैरह, अब ये देखो ये फालतू के ड्रामे शुरू कर दिया। हाँ, और गांधी ने जो है अल्टीमेटम भी दिया। अल्टीमेटम क्या दिया गांधी ने कि भैया अगर ये शुरू, अगर ये जो डिमांड्स पूरी नहीं हुई तो ये क्या करेंगे, ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो शुरू करेंगे। डिसोबीडियंस मतलब डिसोबे करेंगे। अब नॉन कोऑपरेशन में क्या था, कोऑपरेट ही नहीं कर रहे थे। सिविल डिसोबीडियंस में क्या होगा, हम रूल्स को भी ब्रेक करेंगे। और पहला रूल ब्रेक करने की कहां से सोची इन्होंने, पहला रूल ब्रेक करेंगे हम नमक का। मतलब जो ठीक ठाक रूल्स हैं वो तो ब्रेक नहीं करेंगे, जो ऐसे रूल्स हैं जो हमें परेशान कर रहे हैं, जो गलत हैं, उनको हम ब्रेक करेंगे। तो पहला रूल कौन सा ब्रेक किया, तो यहां पर दांडी मार्च से इन्होंने जो सॉल्ट लॉ था उसको ब्रेक किया, है ना। और आप बोल सकते हो ये दांडी मार्च से ही स्टार्ट क्या हो जाता है, दांडी मार्च से ही जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हो जाता है। तो ये यहाँ पर जब अल्टीमेटम पूरा हो गया तो गांधी ने अपने अल्टीमेटम दे दिया था, है ना। और जब अल्टीमेटम के अनुसार इनकी डिमांड्स पूरी नहीं हुई तो याद रखना 12 मार्च 1930, है ना, तो यहाँ पर क्या हो जाता है, एक मूवमेंट शुरू होता है, ऐसा बोला जाता है दांडी मार्च, है ना। दांडी एक जगह का नाम है जो गुजरात में है, गुजरात का जो कोस्टल एरिया है वहां पर दांडी नाम की जगह है। तो इन्होंने जो है अपना जो मार्च है वो शुरू किया 12 मार्च 1930, और ये डेट याद रखना, साबरमती आश्रम शायद अहमदाबाद में, हाँ साबरमती आश्रम से जो अपनी जर्नी है शुरू की थी। स्टार्टिंग में 78 फॉलोअर्स थे इनके, 78 डिसाइपल थे इनके। अब जब जब देखोगे जब ये दांडी पहुँचते हैं तो लाखों लोग इनके साथ हो जाते हैं, है ना। और हाँ, स्टार्टिंग में जो अंग्रेज़ थे ना, स्टार्टिंग में जो लोग थे काफी हंसे थे कि यार नमक को ये बेस बना रहे हैं, नमक के बेसिस पे पूरा देश जो है ये कैसे हो सकता है। अंग्रेज़ हंस रहे थे कि यार गांधी जी भी ऐसी बात करते हैं, मतलब नमक के बेसिस पे, सॉल्ट के बेसिस पे पूरे देश, पूरा देश एक कैसे होगा।
तो गांधी ने बोला तुम्हारी ऐसी कम तैसी हम करते हैं ना देश को एक, तो यहाँ पर वही हुआ है ना। तो फाइनली 24 दिन की यात्रा पूरी की जिसमें 240 माइल 240 माइल्स का जो यहाँ पर उन्होंने ट्रैवल किया और फाइनली दांडी में पहुँचते हैं ये, है ना, 6 अप्रैल 1930। तो ये भी डेट याद रखना, दांडी में कब पहुँचे थे, 6 अप्रैल 1930 में गांधी पहुँचते हैं। और यहाँ पर सिंबॉलिकली क्या करते हैं ये वाटर को बॉयल करते हैं बेसिकली, और यहाँ पर वो नमक बनाते हैं, बॉयल करके होता है कोई प्रोसेस होता है नमक बनाने का, उस प्रोसेस के थ्रू जो है उस लॉ को ब्रेक करते हैं, सॉल्ट लॉ को, है ना, क्योंकि इनकी डिमांड ही क्या थी कि सॉल्ट पर जो भी टैक्स लगाया वो हटाया जाए। अब यहाँ पर जब गांधी ने किया ना तो देश के हर एक हिस्से में यहाँ पर ये जो लॉज हैं ब्रेक होने लगे, क्योंकि ये क्या था बेसिकली, ये क्या था, तो ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था भाई, है ना। अभी देखोगे अब आपको लगेगा कि भाई अब तो इंडिया आजाद हो ही जाएगा, अभी भी आजाद नहीं होगा इंडिया, अभी भी देखना वही झोल आएँगे, दिक्कत आएगी, ठीक है ना। तो देखो अब यहाँ पर क्या हुआ भाई, यहाँ पर दिक्कत ये हुई कि देखो अब अलग अलग जगह पर जो है प्रोटेस्ट होने लगे, अलग अलग जगह पर प्रोटेस्ट होने लगे भाई, अलग अलग जगह पे जो है लोग जो है हिंसक हो गए। अब यही दिक्कत आ जाती है। देखो आप देखोगे हिस्ट्री में कभी भी गांधी जी के बारे में, जैसे ही कोई भी मूवमेंट हो रहा है, अगर वो हिंसक हो जाता है, वायलेंट हो जाता है, तो गांधी जी उसे वापस ले लेते हैं। आपने देखा कि बहुत सारे जो लीडर्स थे वो मूवमेंट में शामिल हुए, हर, हर एक तबके का जो इंसान है वो उस मूवमेंट में शामिल हुआ। इनिशियली बहुत ज्यादा जोश था इसमें, और फिर आप वही देखोगे वही सीन होगा कि बहुत जगह जो है वायलेंट हो जाएगा और अलग अलग जगह पर जो है लोग जो है इस लॉ को तोड़ेंगे। जैसे एक इंसान का नाम आपकी बुक में यूज हुआ है, खान गफ्फार खान का नाम है, गफ्फार खान का नाम, ये गांधी जी के बहुत बड़े डिसाइपल थे और ये काइंड ऑफ अपने यहाँ के गांधी जी बोले जाते हैं, है ना, ये पेशावर के थे, है ना। यहाँ पर इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और करीबन एक लाख से ज्यादा लोगों को जो है गिरफ्तार कर लिया जाता है। और हाँ, बूढ़ों को, बच्चों को पीटा जाता है काफी, महिलाओं को पीटा जाता है काफी। तो यहाँ पर अंग्रेज जो होते हैं ना, काफी ज्यादा जो है यहाँ पर इनका जो इंस्टांस होता है ना, वो काफी ज्यादा अब उसको वायलेंट होता है, है ना। ये काफी ज्यादा क्या करते हैं, यहाँ पर लोगों को परेशान करते हैं, है ना। एक लाख से ज्यादा लोगों को बंदी बना लिया जाता है और विमेन की हम बात करें, चिल्ड्रन की हम बात करें, इन्हें जो है पीटा जाता है। तो यहाँ पर गांधी जी क्या करते हैं, इन सबको देख के जो है क्या करते हैं, हाँ, गांधी को एक महीने बाद गांधी को भी जो कस्टडी में ले लिया जाता है, गांधी को भी जेल में डाल दिया जाता है, क्योंकि इन्होंने भी रूल, रूल को ब्रेक किया था। कौन सा वाला रूल भैया, वो नमक वाला रूल, है ना। तो यहाँ पर गांधी को भी जेल में ले लिया जाता है। अब यहाँ पर क्या होता है बेसिकली, यहाँ पर जो है एक बहुत ज्यादा मास एगिटेशन होता है, ठीक है। अब इतनी सारी जो चीजों को देखते हुए गांधी डर जाते हैं कि यार जैसे ही गांधी को गिरफ्तार किया जाता है ना गांधी को, तो फिर से जो है ये वायलेंट में कन्वर्ट हो जाता है। और गांधी जी इसी के अगेंस्ट थे यार। गांधी बोलते हैं यार तुम एक बात बताओ, तुम वायलेंट क्यों हो जाते हो? मैं बोलता हूं कि तुम्हें अहिंसा के रास्ते पे चलना है, तुम वायलेंट हो जाते हो। नॉन वायलेंस है ना, the path of non violence उसे अपनाना है। तो यहाँ पर फिर से क्या होता है, गांधी जी इसे कॉल ऑफ कर लेते हैं। अच्छा, अब यहाँ पर क्या होता है, इरविन जो होते हैं ना, अब थोड़ा सा गांधी जी को सीरियसली लेते हैं। इरविन बोलते हैं कि यार एक काम करो, चाय पे आ जाओ तुम और फिर थोड़ा बातचीत कर लेंगे। फिर वो डस्टबिन में जो वो ग्यारह डिमांड्स डली होती हैं उन्हें उठाते हैं कि अच्छा ये डिमांड्स थी। उसमें एक जो मुख्य डिमांड थी वो थी कि नमक पे जो कर लगा रखा है, नमक पे जो टैक्स लगा रखा है उसको हटा दिया जाए। दूसरी डिमांड थी कि जितने भी तुमने जो नेशनलिस्ट जो लीडर हैं उन्हें जो डिटेन कर रखा है उन्हें उन्हें, उन्हें जो है आप रिहा कर दो। तो बहुत सारी डिमांड थी इनकी, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो एक मीटिंग होती है, है ना, मीटिंग होती है पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस। तो याद रखना, अब यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज नहीं होना है। देखो नाइनटीन थर्टी, नाइनटीन थर्टी को ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हुआ था और यहाँ पर करीबन पाँच मार्च या फिर आप डेट याद मत रखो, डे याद मत रखो, डेट याद रखो बस, 1931 को जो है ये मूवमेंट जो है क्या हो जाता है, बंद हो जाता है, मतलब एक साल के अंदर ये बंद हो जाता है मूवमेंट। तो 1930 से 1931 के बीच में जो चलता है एक साल। अच्छा, ये फिर से स्टार्ट होगा अभी, तो अभी से मतलब ये दो बार स्टार्ट हुआ, पहली बार स्टार्ट हुआ बंद हो गया, फिर से स्टार्ट हुआ, तो ये दो बार ही हुआ है। तो इस दोनों की डेट को याद रखना है आपको। पहले स्टार्ट हुआ 1930 में, 1931 में बंद हो गया, और अभी स्टार्ट होगा 1932 से फिर 1934 तक चलेगा, तो ऐसे करके स्टार्ट हुआ था, ठीक है। चलिए तो देखो 5 मार्च 1931 में गांधी इरविन की मीटिंग होती है और इसको नाम दिया जाता है गांधी इरविन पैक्ट। पैक्ट का मतलब क्या होता है? तो पैक्ट का मतलब होता है कि अग्रीमेंट, ठीक है। अच्छा, गांधी जी क्या करते हैं भाई, गांधी जी जो यहाँ पर राजी हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पर एक शर्त रखते हैं, होता है ना कि आ, मतलब हम दोनों एक दूसरे पे कंडीशन लगा रहे हैं, दूसरे पे जो है एक अग्रीमेंट हो रहा है, है ना, कि आप क्या करोगे, आप जो है जो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो होने वाला है उसमें भाग लोगे। आप कहोगे सर फर्स्ट, फर्स्ट का क्या हुआ? तो फर्स्ट को जो है कांग्रेस ने बॉयकॉट किया था, तो फर्स्ट में कोई गया ही नहीं था। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जो है गांधी जी पार्टिसिपेट करेंगे, ये अग्री हो जाते हैं, ठीक है मैं आऊँगा लंदन में आऊँगा और यहाँ पर पार्टिसिपेट करूँगा। और आपको पता होना चाहिए जब गांधी लंदन में गए थे ना तो मतलब लोग गांधी के फैन थे और गांधी जी किसी अच्छे होटल में नहीं रुके थे, वहाँ पे एक बस्ती थी चौल जो थी वहाँ पे रुके थे वो। सोच के देखो मतलब कितने डाउन टू अर्थ थे वो गांधी जी, मतलब ये काइंड ऑफ ऐसी नॉलेज के लिए बता रहा हूँ मैं। अच्छा, अब यहाँ पर क्या हुआ, ये कौन, जब गांधी जी राजी हो जाते हो, हाँ यहाँ पर इरविन जो होते हैं वो राजी हो जाते हैं कि ठीक है हमने जो भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स जो है उन्हें, उन्हें जो है हम रिलीज करेंगे और नमक पे जो टैक्स है वो भी हटा देंगे। और दिक्कत क्या होती है, दिक्कत ये होती है यहाँ पे अंग्रेज फिर से जो है यहाँ पर बेवकूफ बना देते हैं। अब गांधी जी क्या करते हैं, गांधी जी जाते हैं कहाँ पर, गांधी जाते हैं लंदन में, और लंदन में जाके जो सब पूरी जो कॉन्फ्रेंस होती है, पूरी जब कॉन्फ्रेंस होती है जो, तो इसका कोई कंक्लूजन नहीं निकलता है, है ना, क्योंकि हम डोमिनेंट स्टेटस लेने वाले नहीं थे यार, क्यों लेते हम, यहाँ पे हम लोग अगेंस्ट थे डोमिनेंट स्टेटस के, और यहाँ पे कोई कंक्लूजन नहीं निकलता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर गांधी जी जो होते हैं मायूस होकर जो है यहाँ पर आ जाते हैं। लेकिन जब गांधी जी इंडिया आते हैं तो यहाँ पर अलग ही एक तस्वीर होती है भाई इंडिया में। इंडिया में जो है बहुत सारे जो लीडर्स होते हैं उन्हें डिटेन कर लिया जाता है फिर से, और करीबन गांधी, और गांधी जब आते हैं इंडिया में, गांधी जी को भी जो है डिटेन, डिटेन कर लिया जाता है, गांधी जी को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है, जैसे गांधी जी इंडिया में एंट्री करते हैं। तो यहाँ पर यह सारा सीन चल रहा था। तो यहाँ पर फिर से क्या हुआ, फिर से जो है गांधी जी ने सोचा कि फिर से हम क्या करेंगे, फिर से जो है हम इस मूवमेंट को चलाएँगे। मतलब गांधी जी उन्नीस सौ, उन्नीस सौ आप बोल सकते हो उन्नीस सौ बत्तीस से चौंतीस तक ये मूवमेंट फिर से चलता है, और चौंतीस तक आते आते ये, ये जो मूवमेंट होता है अपनी पॉपुलैरिटी लूज हो जाता है। अब जैसे लोग थे ना परेशान हो गए थे कि गांधी जी शुरू कर रहे हैं फिर से खत्म कर रहे हैं, शुरू कर रहे हैं फिर से खत्म कर रहे हैं, तो अब लोगों के अंदर जो एक्साइटमेंट था ना वो खत्म हो गया था। तो फाइनली जो 1934 तक आते आते क्या हो, हो जाता है, 1934 तक आते आते जो मूवमेंट होता है बिल्कुल आ, मतलब इसमें लोग जो अपना इंटरेस्ट लूज कर देते हैं, ठीक है ना। चलिए अब बात कर लेते हैं how participants saw the movement. अब पार्टिसिपेंट जो थे, मतलब जो जो लोग थे, अलग अलग तबके का जो इंसान था, उसने कैसे जो है इस मूवमेंट को देखा। तो सबसे पहले फार्मर्स की बात कर लेते हैं, उसके बाद हम बिजनेस क्लास की बात करेंगे, है ना। तो अगर हम फार्मर्स की बात करें तो देखो फार्मर्स की हम बात करें, फार्मर्स में भी दो पार्ट थे। एक तो बड़े बड़े जो लैंडलॉर्ड्स थे, जमींदार जो थे, इनकी हम बात करें तो जैसे हम बात करें अलग अलग जगह पर अलग अलग जो कास्ट के लोग होते हैं ना, जैसे हम बात करें पाटीदार गुजरात के एक बेसिकली एक क्लास थी और एक फार्मर्स हुआ करते थे बड़े बड़े जमींदार, है ना। और हम जाट्स की हम बात करें, उत्तर प्रदेश के जाट्स, इन्होंने जो एक्टिवली पार्टिसिपेट किया, इन्होंने जो है यहाँ पर एक्टिवली पार्टिसिपेट किया, ठीक है। और गरीब जो किसान थे वो क्या थे भाई, गरीब किसान जो थे वो किसके खिलाफ थे? वो तो भाई इनके खिलाफ थे ना, पाटीदार और ये बड़े बड़े जमींदार थे, इनके खिलाफ थे। और क्योंकि जो गरीब किसान है ना वो कांग्रेस को सपोर्ट नहीं करते थे। कांग्रेस को सपोर्ट क्यों नहीं करते थे? उनका कहना यह था कि कांग्रेस जो है ना वो इनका साथ देती है और कांग्रेस जो है ये बड़े बड़े जो किसान है इनको नाराज नहीं करना चाहते। तो इसकी वजह से जो है यहाँ पर जो गरीब लोग हैं, जब जो गरीब किसान है बेसिकली वो जो है इस मूवमेंट में जो है, जो है उनका इतना ज्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेशन देखने को नहीं मिला, क्योंकि वो उन्हें ऐसा लगता था कि कांग्रेस जो है उनके साथ नहीं है, वो इन अमीर किसानों को जो है ज्यादा सपोर्ट करती है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर वही है, for the farmers the fight of Swaraj mean the fight against the high taxes. तो भाई ये जो हाई टैक्सेस पे कर रहे हैं उसके अगेंस्ट अगेंस्ट इनकी लड़ाई थी। अच्छा, अगर हम बिजनेस क्लास की बात करें तो बिजनेस क्लास जो था, एक दूसरा तबका जो था, अब इनकी प्रॉब्लम क्या थी कि दिक्कत ये होती थी कि जैसे कोई भी गुड्स आ रहा है जा रहा है तो उस पर बहुत ज्यादा इंपोर्ट ड्यूटीज वगैरह एक्सपोर्ट ड्यूटीज लगाई जाती थी बहुत ज्यादा। जैसे आप कोई भी माल अपना बाहर भेज रहे हो, और अंग्रेजों ने अलग अलग इंडियन बिजनेसमैन पर अलग अलग रेस्ट्रिक्शन लगा रखे थे, बहुत ज्यादा रेस्ट्रिक्शन लगा रखे थे। तो इनका मतलब क्या था, इनका स्वराज का मतलब क्या था इनके लिए कि इन्हें जो है थोड़ी सी जो सहूलियत जो होती है, एक लिबरलिज्म जो होता है वो मिले बिजनेस में, मतलब जो भी इन पे जितने भी रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं उन्हें फ्री कर दिया जाए, है ना। जो ट्रेड बैरियर जो है वो फ्री, मतलब ट्रेड बैरियर जो है वो हटा दिया जाए, यही इनका मानना था, ठीक है ना। तो यहां पर हम बात करें, देखो यहां पर इन्होंने जो है स्ट्रांगली अपोज किया, ठीक है। स्ट्रांगली अपोज किसको किया कि जो, जो ब्रिटिश पॉलिसीज हैं उन्हें स्ट्रांगली अपोज किया, और इंडियन बिजनेसमैन के लिए जो है अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन भी खोले गए इनके इंटरेस्ट में। जैसे कि हम बात, बात करें एफ आई सी सी आई, है ना, Indian chamber of commerce and industries, है ना, 1927 में। These bodies were led by the Purushottam Das. तो बहुत बड़े बड़े उस टाइम पे बिजनेसमैन थे। पुरुषोत्तम दास की बात, पुरुषोत्तम दास ठाकुर की बात करूं, जीडी बिरला की मैं बात करूं, तो बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे। इन्होंने जो है ये बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो है federal of Indian chamber of commerce, है ना, the, the Indian industrial and commerce congress, तो basically Indian businessman, Indian industrialist के इंटरेस्ट में जो है ये ऑर्गेनाइजेशन खोले गए। तो ये भी कंप्लीट जो है सपोर्ट करते थे, और ये, ये जो ब्रिटिशर्स थे इनके बिल्कुल अगेंस्ट थे, इनकी जो पॉलिसीज थी, ट्रेड पॉलिसीज जो थी, जो कि अगेंस्ट थी हमारे जो इंडियन बिजनेसमैन है उनसे अगेंस्ट थी, तो उसको जो है काफी अपोज करते थे। और अगर मैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की बात करूं तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में काफी सारा फायदा हुआ था इंडियन बिजनेसमैन को, ठीक है। वो अलग कहानी है, वो चैप्टर फाइव में पढ़ेंगे हम, लेकिन हाँ इतना समझ लो, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर एक चीज और देख लो, हाँ वही बात आ गई ना, जो पुअर पीसेंट थे ना वो Uh, उनका इंटरेस्ट था नहीं इसमें, तो वही बात हो गया, the poor peasant were not just interested in the lowering of the revenue demand, the Congress was unwilling to support no rent campaign in most places, so the relation between the poor peasants and the Congress remained uncertain. समझ में आ गया, यानी कि जो यहां पर रेंट चार्ज किया करते थे पाटीदार नेता और ये जो बड़े बड़े जमींदार जो हैं उसके अगेंस्ट थे, है ना। उनका मानना था कि टैक्स तो कम किया ही जाए, प्लस जो है ये रेंट जो चार्ज करते हैं हाई रेंट वो भी कम किया जाए। और कांग्रेस के बहुत सारे जो कांग्रेस नेता जो थे वो इन्हें नाराज नहीं करना चाहते थे, पाटीदार नेता और ये जाट, मतलब ये बड़े बड़े जमींदार को नाराज नहीं करना चाहते थे। तो बाद में क्या होता है, बाद में जो छोटे फार्मर्स होते हैं ये अपना इंटरेस्ट लूज कर देते हैं, ठीक है। चलिए <clears throat> हाँ, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, they wanted the protection, protection against import of foreign goods, मतलब जो भी फॉरेन गुड्स, अ, पे जो है क्या चाहते थे, प्रोटेक्शन चाहते थे, क्योंकि फॉरेन गुड्स आ रहे हैं तो इनका धंधा बेकार होता है, बाहर से जो चीज आ रही है उसे इंपोर्ट बोलते हैं, ठीक है। And rupee, uh, rupee sterling foreign exchange ratio that would discourage the import. अब सुनो यहाँ पर ये, ये रुपी स्टर्लिंग फॉरेन एक्सचेंज क्या होता है, तो पहले क्या होता था, बेसिकली पाउंड चला करते थे ना, स्टर्लिंग पाउंड बोलते हैं इसे, है ना। और इसमें क्या होता था, इसमें जो है इंडियन रुपीस की वैल्यू देखी जाती थी। जैसे आज का होता है ना, एक डॉलर बराबर कितने इंडियन रुपीज, पहले ऐसा होता था कि, कि रुपीज, अ, को कंपेयर किया जाता था और रुपीज की जो वैल्यू थी ना वो डिग्रेड होती जा रही थी कॉन्टिन्यूसली। तो इसमें भी क्या करते थे, इसमें भी इन्हें घाटा हो रहा था। तो ये सारी जो चीजें हैं वो चाहते थे कि जितने भी रेस्ट्रिक्शंस लग रखे हैं, है ना, और जो भी, अ, हमारे इंपोर्टेड गुड्स हैं उससे हम प्रोटेक्शन चाहते हैं, जो भी बाहर की जो सामान आ रहा है उससे हमें प्रोटेक्शन चाहिए। तो ये मानना था किसका, बिजनेसमैन का, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, वुमेन की पार्टिसिपेशन की बात करें तो वुमेन के क्या, अ, सीन था वुमेन का, तो यहाँ पर इन्होंने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था, लेकिन दिक्कत ये थी कि इन्हें, इन्हें राइट, इनके राइट्स नहीं मिले। और वैसे भी महात्मा गांधी बोलते थे कि, अ, कि ठीक है, ये जो, अ, अ, वुमेन कर रही है ना अपने देश के लिए, ये तो उनका मतलब एक, एक काइंड ऑफ एक होता है ना, जैसे पूजा करते हैं हम, सेक्रेड चीज हो गई है। और वैसे वुमेन क्या करना चाहिए, वुमेन को, अ, ये घर का काम संभालना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, जो कि ठीक नहीं था। और कांग्रेस में भी आप देखोगे, कांग्रेस में भी लंबे समय तक कोई भी एक वुमेन लीडर नहीं थी। तो यहाँ पर वुमेन ने एक्टिवली पार्टिसिपेट तो किया, ये, अ, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, एक्टिवली पार्टिसिपेट तो किया, लेकिन इन्हें बहुत टाइम तक जो है राइट्स नहीं मिले। जैसे आपने देखा ना, अ, अ, राइज ऑफ nationalism यूरोप में वुमेन को कोई राइट्स नहीं मिले थे 1946 तक, वोटिंग राइट्स भी 1946 के बाद मिले हैं फ्रांस में, तो ऐसे यहाँ पे था, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं the limits of the, uh, civil disobedience movement. तो बेसिकली यहाँ पर लिमिट्स की बात कर रहा हूं मैं, काइंड ऑफ ये, uh, डिमेरिट्स बोल सकते हो कि जो लिमिट लग गई थी बेसिकली। तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं पार्टिसिपेंट्स ऑफ दलित्स। दलित्स की हम बात कर लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर जो एग्जाम में आ, आ जाता है, तो इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, बाद में नोट्स बनाते रहना। तो देखो, अच्छा कांग्रेस की हम बात करें तो कांग्रेस ने ना काफी टाइम तक, कांग्रेस पार्टी जो थी, क्योंकि पूरी इंडिया को उस टाइम पर रिप्रेजेंट कर रही थी वो कांग्रेस पार्टी, तो कांग्रेस पार्टी ने एक टाइम तक जो है यहां पर काफी ज्यादा इग्नोर किया। किसको इग्नोर किया काफी टाइम तक? दलित्स को। दलित्स को इग्नोर किया, है ना। और क्यों इग्नोर किया? ताकि वो जो सनातनीज हैं उनको ऑफेंड नहीं करना चाहते थे। तो वही लिखा हुआ है देखो, for long Congress had ignored the Dalits for fear of offending the Sanatanis, the conservative high caste Hindus. Sanatanis कौन थे? तो उस टाइम पर जो हाई कास्ट हिंदू हुआ करते थे और जो कि कंजर्वेटिव थे। कंजर्वेटिव, कंजर्वेटिव का मतलब क्या होता है भाई, जो पुरानी सोच वाले थे, है ना। They are just, they were just like, have you watched Mohabbatein movie? So they were just like Amitabh Bachchan of Mohabbatein movie. अगर आप किसी ने देखी है तो पता होगा। तो कंजर्वेटिव मतलब पुरानी सोच वाले, तो उन्हें सनातनीज बोलते थे, एक हाई कास्ट हिंदू थे और कंजर्वेटिव थे, तो इनको जो है नाराज नहीं करना चाहते थे। तो इस वजह से जो है कांग्रेस वालों ने भी इनका सपोर्ट कम किया। लेकिन गांधी जी जो थे वो इस चीज के बहुत अगेंस्ट थे। उन्होंने बोला कि जब तक दलितों को हम, आप जोड़ेंगे नहीं, इन्हें, अ, मेन स्ट्रीम सोसाइटी में आगे नहीं बढ़ाएंगे, तब तक हमें आजादी नहीं मिल पाएगी, ठीक है ना। अब देखो, but Mahatma Gandhi declared that the Swaraj would not come, uh, for the 100 years if untouchability was not eliminated. तो उन्होंने बोला कि स्वराज जो तुम चाहते हो ना, कि जो तुम चाहते हो कि हम आजाद हो जाएं, ये हम जो है, ये हमें, हम अचीव ही नहीं कर पाएंगे, हम ये अचीव नहीं कर पाएंगे जब तक हम अनटचेबिलिटी को खत्म नहीं करते। और जो, अ, गांधी थे ना, इन्हें बेसिकली, अ, इन्हें बहुत प्यार था इनसे, दलितों से बहुत ज्यादा प्यार था, बहुत ज्यादा मोहब्बत थी इन्हें। किसकी बात कर रहा हूं मैं? गांधी जी से।
गांधी जी की। तो गांधी दल, दलित को जो है काफी आगे बढ़ाना चाहते थे, गांधी जी इस चीज की जो है बिल्कुल खिलाफ थे, ठीक है ना। अच्छा, अब हम बात करें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, इनका तो नाम बताने की भाई इन, इनकी तो इंट्रोडक्शन की जरूरत ही नहीं है भाई, the father of our Indian constitution. ये खुद एक दलित थे और इन्होंने दलितों के इंटरेस्ट में ही एक क्या बनाया, डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन बनाई 1930 में। और हुआ क्या था भाई, हुआ ये था कि जब 1930 में जब ये सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जब हुआ था, सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में इन्होंने सपोर्ट किया था किसको, सेपरेट इलेक्टोरेट को, मतलब दलितों में भी सेपरेट इलेक्टोरेट होगा। अब ये सेपरेट इलेक्टोरेट क्या होते हैं, तो सेपरेट इलेक्टोरेट ही होते हैं, मान के चलो ये कोई एरिया है इतना बड़ा है ना, अब मान यहाँ पर यहाँ पर मान के चलो सेपरेट इलेक्टोरेट है, तो यहाँ पर कोई भी दलित अगर खड़ा होगा तो सिर्फ उस दलित को जो है वो दलित ही वोट देगा, मतलब दलित ही कैंडिडेट खड़ा होगा और उसको जो है सिर्फ दलित ही वोट देगा। जब गांधी जी को ये पता चला तो गांधी जी नाराज हो जाते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से, और गांधी जी उस टाइम पर यरवदा जेल में थे, तो वहां पर जो है भूख हड़ताल पर बैठ जाते हैं कि भैया आप ये बहुत गलत है, अगर ये हो गया ना सेपरेट इलेक्टोरेट, रिजर्वेशन के सपोर्ट में थे गांधी जी, रिजर्वेशन के सपोर्ट में थे, आरक्षण के सपोर्ट में थे कि हाँ तुम सीट्स को रिजर्व कर सकते हो, लेकिन ये सेपरेट इलेक्टोरेट के जो है यहां पर पक्ष में नहीं थे। इन्हें इन्हें लगा कि अगर अगर ऐसा हो गया ना तो हम और ज्यादा जो है गुलाम बन जाएंगे अंग्रेजों के, क्योंकि ऑलरेडी रिलीजन वाइज ला चुके थे वो, हिंदू मुस्लिम करवा चुके थे वो ऑलरेडी सेपरेट इलेक्टोरेट्स लाके। अब ये बोलते हैं कि दलितों के भी अंदर ये हो रहा है तो ये गलत है, तो सेपरेट इलेक्टोरेट्स के जो है पक्ष में नहीं थे, ठीक है ना। सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। मान के चलो यहाँ पर कोई दलित हैं जितने भी, अब यहाँ पर कोई भी ये प्रोविंस जो है इसमें सेपरेट इलेक्टोरेट डिक्लेयर करती है, तो इसका मतलब क्या है कि इस जगह जो है कौन सा पार्ट कैंडिडेट खड़ा होगा, दलित, और उसको वोट कौन देगा, सिर्फ दलित ही देंगे। ये होता है सेपरेट इलेक्टोरेट। तो ये और सब बेवकूफ है क्या, है ना, तो ऐसे तो भाई लड़ाई दंगे होंगे ना, मनमुटाव आएंगे, ऑब्वियसली बात है, तो यहां पर कैसे आजादी मिलेगी, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें जो होती हैं। अब इसी के उपलक्ष्य में क्या होता है, इसी के उपलक्ष्य में एक पैक्ट साइन होता है, पूना पैक्ट। पैक्ट का मतलब मैंने बता दिया ऑलरेडी, एग्रीमेंट 1932 में किसके बीच में होता है, गांधी जी और भीमराव अंबेडकर के बीच में। तो इसमें अग्री होते हैं यहाँ पर फाइनली जो इनकी भूख हड़ताल होती है खत्म हो जाती है, हंगर स्ट्राइक पे बैठ जाते हैं, ये खत्म हो जाती है, और यहाँ पे अग्री करते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है भैया सेपरेट इलेक्टोरेट को हटाते हैं, लेकिन हाँ हमें कुछ जो सीट्स हैं वो रिजर्व चाहिए दलितों के लिए, है ना, ताकि इन्हें आगे बढ़ाया जा सके। तो इस पर जो है गांधी जी अग्री कर जाते हैं। तो इसी वजह से यही कारण है कि 1932 से, देखिए 1932 से 42 तक जो है कुछ होगा ही नहीं, है ना। गांधी जी क्या करेंगे, 10 साल जो है दलितों के लिए ये काम करेंगे, ठीक है, दलितों के लिए काम करेंगे गांधी जी। तो यहां पर 10 साल तक कुछ भी नहीं होगा, ठीक है ना। तो यहां पर क्यों नहीं होगा, क्योंकि गांधी को ऐसा लगा कि हमारा जो जो एक पिछड़ा हुआ वर्ग है, जो हमारी जो दलित हैं ये काफी पीछे हैं, इन्हें जो है समाज में आगे बढ़ाना पड़ेगा, इन्हें सोसाइटी में मेन स्ट्रीम सोसाइटी से कनेक्ट करवाना पड़ेगा, तभी जाके जो हमें इंडिपेंडेंस मिल पाएगी। अच्छा, बात कर ले मुस्लिम्स की, तो मुस्लिम्स का सीन थोड़ा अलग था। मुस्लिम्स का भी वही सीन था कि क्या सीन था, तो मुस्लिम का ऐसा मानना था कि जो ये कांग्रेस पार्टी है ना, ये काइंड ऑफ आप बोल सकते हो हिंदू, एक हिंदू पार्टी के रूप में ज्यादा आ रही है। तो यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर जो मुस्लिम्स थे ये काफी अगेंस्ट थे। आ, क्यों अगेंस्ट थे, इन्हें लगता था कि कांग्रेस पार्टी जो है काइंड ऑफ एक आ, हिंदू पार्टी बन चुकी है, क्योंकि उस टाइम पर जो हिंदू महासभा का गठन हो चुका था, तो कांग्रेस पार्टी को उससे भी जोड़ के देखा जाने लगा था। और यहाँ पर काइंड ऑफ यहाँ पर जो एक होता है ना इनसिक्योरिटी वाली जो फीलिंग आती है, उस टाइम जो मुस्लिम लीग थी उसके चेयरमैन कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना जो थे, जिन्ना जी, मोहम्मद अली जिन्ना। इन्हें ऐसा लगता था कि भाई कहीं ना कहीं हमारे जो माइनॉरिटी है, यानी कि जो मुस्लिम्स हैं, इनके राइट्स अफेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने क्या बोला, इन्होंने एग्रीमेंट किया कि देखो हमें क्या, हम जो सेपरेट इलेक्टोरेट है इसको हम हटा देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें रिजर्व सीट चाहिए। मतलब जहाँ पर मुस्लिम पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है उस एरिया में जो है हमें क्या चाहिए, रिजर्व सीट चाहिए, मतलब प्रोपोर्शन के अकॉर्डिंग, मतलब जहाँ पर जिसकी पॉपुलेशन ज्यादा है उसके अकॉर्डिंग जो है वहाँ पर हमें रिजर्व सीट चाहिए। कि जिस एरिया में जैसे बंगाल हो गया है ना, इधर सिंध वाला एरिया हो गया, तो यहाँ पर मुस्लिम्स की पॉपुलेशन ज्यादा थी, तो यहाँ पर इन्हें सारी सीट जो है रिजर्व चाहिए थी। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर दिक्कत हो जाती है। यहाँ पर दिक्कत क्या होती है, एम आर जयकर जो होते हैं और जो हिंदू महासभा के लीडर होते हैं और मोहम्मद अली जिन्ना जो होती है, इनके बीच में बहस हो जाती है और इस चीज को जो है बिल्कुल भी वो मतलब हटा दिया जाता है कि हम जो है ये चीज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप देखोगे एक पूरी तरह से जो दरार आ जाती है और आप देखोगे मुस्लिम का कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं रहा इस मूवमेंट में, है ना। और यहाँ पे आप देखोगे यही आगे चल के जो है पाकिस्तान और इंडिया का जो है जो एक बंटवारा जो हुआ था, है ना, जिसमें पाकिस्तान नया देश उभर के निकलता है, उसका कारण बनेगा, ठीक है। तो वो बीज जो है यहाँ पे बो दिया गया था, उसका जो प्लांटेशन है ना वो यहाँ पे हो गया था, ठीक है। चलिए, इसका जो एक होता है ना कि एक, एक हम सीड्स को शोन करते हैं, तो वो यहाँ से स्टार्ट हो गया था उसका, इंडिया और पाकिस्तान का, ठीक है। चलिए, तो हाँ, अब यहाँ पर एक लास्ट टॉपिक बचा है, सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग, है ना। सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस का मतलब क्या होता है कि हम सब एक हैं, और जब हम सब एक हैं तो हमें एक करने के लिए भी बहुत सारी चीजें होती हैं, वो वो होनी चाहिए, मतलब हम सब एक हैं। जैसे हम बात करें हमारे देश का अलग राष्ट्रगान है, है ना। तो जब राष्ट्रगान होता है तो जब जो जब भी राष्ट्रगान वगैरह होता है तो हम लोग आप बोल सकते हो सीधे खड़े हो जाते हैं कि मोटिवेशन जो अंदर से होता है ना, राष्ट्रवाद की भावना जो होती है, nationalism जो होता है वो आ जाता है। नेशनल एंथम जब भी होता है तो आपने देखा होगा जैसे मूवीज वगैरह में जाते हो, नेशनल एंथम होता है, सब खड़े हो जाते हैं और बिल्कुल स्ट्रेट, है ना, तो ये सब होता है। और हम बात करें जैसे हमारे देश का नेशनल फ्लैग भी है, है ना, नेशनल फ्लैग की हम बात करेंगे अभी, तो ये सब सारी चीजें, ये सब क्या कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस, मतलब हम सब एक शेयर्ड कल्चर के हैं काइंड ऑफ, है ना, हमारा सब जो कल्चर है एक है, हम कुछ ना कुछ चीजें शेयर कर रहे हैं, साझा कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी जो चीजें हैं बेसिकली हम उसकी बात कर लेंगे। तो यहाँ पर बात हो रही है किसकी भाई, nationalism की ग्रोथ की। और nationalism जैसे मैंने बताया कि nationalism अंदर से आता है, कोई बाहर से आपको फोर्स नहीं कर सकता nationalism के लिए। तो आप देखोगे कि यहाँ पर भारत माता जैसे होता है ना, बाहर एलिगरी बनी थी, जैसे जर्मनी की जर्मेनिया थी, फ्रांस की मार्शल जो फ्रांस की मैरियाना थी, ठीक है। और जैसे इंडिया की जो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जो थे, इन्होंने पहली जो इमेज बनाई थी <clears throat> भारत माता की, ठीक है, in 1870 he wrote the Vande Mataram as a hymn to the motherland, मतलब अपनी मदरलैंड के लिए, मतलब अपने अपने बोलते हैं ना भारत माता की जय, क्यों बोलते हैं, तो यहीं से स्टार्टिंग हुई थी। तो हम भारत माता को एज पूरे इंडिया की माता मानते हैं, भारत माता, तो हमारी इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही है वो, एक एलिगरी है काइंड ऑफ। भारत माता रियल में एग्जिस्ट नहीं करती, काइंड ऑफ it's a allegory, ठीक है। तो यहाँ पर 1817 में ये अपने एक वो वंदे मातरम लिखते हैं, नेशनल सॉन्ग जो है हमारा, है ना, वंदे मातरम, ठीक है। और हम बात करें फोक सॉन्ग्स, तो फोक सॉन्ग जो फोक स्टोरीज जो है इसको हमने आ, काफी ज्यादा सराहना दी, क्योंकि इन फोक सॉन्ग से हम अपने देश के बारे में बताते थे लोगों को, है ना। एक होता है ना कलेक्टिव आइडेंटिटी जो डेवलप होती है कि हमारे देश में कितने महान लोग रहते हैं, हमारे देश की कितनी रिच हिस्ट्री है। तो इन मद्रास, हाँ, तो यहाँ पे एक एग्जांपल दिया गया, Natesa Sastri published a massive four volume collection of Tamil folk tales, है ना। तो तमिल फोक टेल्स की जो है उन्होंने काफी सारे कलेक्शन बनाए, है ना, ये सदर्न इंडिया के बारे में। और री इंटरप्रिटेशन ऑफ हिस्ट्री, अच्छा इसका मतलब क्या हुआ, तो देखो इंडिया में जब अंग्रेज आए तो बेसिकली इन्होंने हमारी हिस्ट्री को ना बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट किया था और हमें ऐसा दिखाया था कि हम असभ्य हैं, हम अनसिविलाइज्ड हैं। लेकिन हमारी हिस्ट्री अगर आप पढ़ के देखोगे तो हमारी हिस्ट्री बहुत रिच है। तो कई सारे हिस्टोरियंस आए, इन्होंने हमारी इंडियन हिस्ट्री का जो है बहुत ज्यादा इंटरप्रिटेशन दिया कि we used to be the Vishwaguru of the world, ठीक है। तो यहाँ पर हम विश्वगुरु हुआ करते थे। तो ऐसी कई सारी चीजें आई जिससे हमने क्या किया, काइंड ऑफ एक कलेक्टिव बिलोंगनेस की जो फीलिंग्स है उसको डेवलप किया, ठीक है ना। तो जैसे आप देखोगे नेशनल फ्लैग की हम बात करें तो देखो सबसे पहले जब नाइनटीन जीरो फाइव में स्वराज आंदोलन हुआ था, स्वराज मूवमेंट जो हुआ था, है ना, तो उसमें ऐसा कुछ फ्लैग था, तो फ्लैग का एवोल्यूशन भी हुआ है, है ना। गांधी के टाइम पर उन्होंने चरखा लगा दिया था नाइनटीन ट्वेंटी वन में, गांधी ने फ्लैग बनाया था, है ना। फाइनली आज का जो आप फ्लैग जो देखते हो वो ये है, अशोका चक्र है बीच में, ये जो तीन कलर्स जो है, ठीक है, ट्राई कलर बोला जाता है। तो फाइनली इसके साथ क्या हुआ भाई, इसके साथ जो हमारे खूबसूरत सा खूबसूरत सा जो चैप्टर है जो उसका एंड हो गया है और फाइनली हमें नाइनटीन फोर्टी सेवन में जो आजादी मिल जाती है और हमारा देश आजाद हो जाता है। तो इसमें जो है दिखाया गया कि बेसिकली बहुत सारे जो लीडर्स हैं इनका रोल है, ना सिर्फ गांधी जी का, बहुत सारे लीडर्स का रोल है, ठीक है ना। तो आई होप आपको ये जो चैप्टर है बहुत अच्छे से जो है समझ में आ गया होगा। तो अगर लाइक अगर पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना और कोई भी छोटी मोटी गलती हो तो रिव्यूज दे देना अपने, ठीक है ना, सुधार करेंगे, ठीक है ना। चलिए तो एंड करते हैं इस लेक्चर को। अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।